हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपके मैम मिला क्रांति और आज मैं आप सभी के लिए लेकर के आई हूं स्थिर विद्युत विभव तथा धारिता का फोर्थ लेक्चर, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं संधारित्र तथा धारिता के बारे में। तो गाइस जल्दी से फटाफट सारे बच्चे ज्वाइन हो जाओ। कौन-कौन बच्चे क्लास में आ चुके हैं फटाफट से कमेंट्स करना स्टार्ट कर दो। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबा दो और बेल आइकॉन हिट कर दो। और अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो बिल्कुल वीडियो को लाइक करना तो बनता है और दोस्तों को फटाफट से सारे ग्रुप में शेयर कर दो। स्कूल ग्रुप हो, Telegram ग्रुप हो, सारे ग्रुप में शेयर कर दो ताकि ज्यादा से ज्यादा बच्चे जो है इस क्लास को देख पाए। ठीक है, सो भाई हम आज जो पढ़ने वाले हैं उस पर हम बात कर लेते हैं। इससे पहले मैं थोड़ा बहुत याद दिला देती हूँ कि इसके पहले वाले लेक्चर में मैंने आप लोगों को क्या पढ़ाया है। तो गाइज हम लोगों ने स्थिर विद्युत विभव तथा धारिता का तीन लेक्चर कवर कर लिया है, जिसमें हम लोगों ने पूरा स्थिर विद्युत विभव जो है वो कंप्लीट कर लिया है। लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने विद्युत स्थितिज ऊर्जा के बारे में पढ़ा था, बाह्य क्षेत्र में विद्युत स्थितिज ऊर्जा के बारे में पढ़ा था और बाह्य क्षेत्र में द्विध्रुव के कारण स्थितिज ऊर्जा के बारे में बात किया था। आज के इस लेक्चर में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि संधारित्र क्या होता है, संधारित्र की धारिता क्या होती है, संधारित्र का सिद्धांत क्या होता है और उसके अलावा संधारित्र के अंदर उसकी धारिता को, उसकी धारिता को बढ़ाने के लिए बिना उसकी आकृति में परिवर्तन किए हम कैसे परावैद्युत माध्यम की सहायता से, परावैद्युत पदार्थ की सहायता से उसकी धारिता को बढ़ाते हैं और वहां पर जो परावैद्युत पदार्थ हम इस्तेमाल करते हैं उस वस्तु का परावैद्युतांक क्या होता है, परावैद्युत पदार्थ क्या होता है, माध्यम क्या होता है, ये सारी पूरी बातें मैं आज आप लोगों को बताने वाली हूँ। ठीक है गाइस, सभी बच्चे आ गए हैं क्लास में, रेडी हो? फटाफट से क्विकली स्टार्ट करें, जल्दी से कमेंट्स करते रहना है, बिल्कुल जल्दी से मुझे कमेंट्स करके बताना है क्विकली स्टार्ट करना है कि नहीं। ओके ग्रेट, बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं, very good guys, very good. चलो फटाफट स्टार्ट करते हैं। हाँ हाँ भाई, तो भाई ये तो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता दिया, एक बार फिर से देख लो। सबसे पहले हम लोग समानांतर प्लेट संधारित्र कवर करेंगे, ठीक है। समानांतर प्लेट संधारित्र को समझने के बाद हम लोग धारिता के बारे में, संधारित्र के सिद्धांत के बारे में समझेंगे, परावैद्युत माध्यम, परावैद्युतांक के बारे में समझेंगे। और ये टॉपिक आप लोगों का बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि जब हम लोग किसी संधारित्र के दो प्लेट के बीच में परावैद्युत माध्यम को रखते हैं या फिर परावैद्युत पदार्थ को रखते हैं, तब अगर हम लोगों को उसकी धारिता कैलकुलेट करनी हो तो हम लोग कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसके लिए डेरिवेशन मैं आज आप लोगों को आज की क्लास में करवाऊंगी, तो बिल्कुल ध्यान से देखना है क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड ये चैप्टर, ये टॉपिक अपने आप में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। संधारित्र और धारिता आप सभी को पता है कि इससे रिलेटेड आप लोगों को नीट के एग्जाम में दो क्वेश्चन तो कम से कम मिल ही जाएंगे, तो बिल्कुल ध्यान से सुनना है आप लोगों को। क्वेश्चन भी हम करेंगे, पर पहले अगर आप लोग जब तक के थ्योरी को डीप कॉन्सेप्ट कवर नहीं करोगे, क्लियर नहीं करोगे अगर, ठीक है, अगर आप लोग अपने दिमाग में जो थ्योरी पढ़ रहे हो उसको अंदर की गहराई से बिल्कुल नहीं समझोगे तब तक कि आप लोगों को न्यूमेरिकल्स नहीं बनने वाले हैं। अगर आप लोग चाहते हो कि स्थिर विद्युत विभव तथा धारिता चैप्टर से जो संधारित्र से रिलेटेड दो क्वेश्चंस आने वाले हैं उसको आप अटेम्प्ट कर ही दो, ठीक है, उसमें कोई भी गड़बड़ ना हो, तो इसके लिए आपको करना क्या है, आपको शुरू से लेकर के आखिरी तक के क्लास को बहुत ज्यादा ध्यान से सुनना है और जो मैं आप लोगों को बताऊंगी उसको अपने शब्दों में कॉपी में नोट करते जाना है। और हाँ, जितनी बार भी आप ये चैप्टर पढ़ लियो मैटर नहीं करता, आप पहली बार पढ़ रहे हो, दूसरी बार पढ़ रहे हो, तीसरी बार पढ़ रहे हो, जितनी बार पढ़ रहे हो आपको क्या करना है, हर बार पेन कॉपी उठाना है और हर चीज का नोट करते जाना है, हर चीज का नोट्स बनाना है। जो सुन रहे हो उसको भी जितना लिख पाते हो शॉर्टकट में अपने शब्दों में लिखो, ताकि कम से कम उस नोट को देखो ना तो आपको कम से कम आपके दिमाग में यहाँ पर पीछे तरफ जो है ना एक पिक्चर आ जानी चाहिए कि हाँ मैम ने हमें क्या-क्या बताया था। चलो तो फाइनली हम स्टार्ट करते हैं समानांतर प्लेट संधारित्र से। तो सबसे पहले मैं आप लोगों के लिए फोटो पिक्चर लेकर के आई हूँ। ये है हमारे संधारित्र की फोटोज और ये जो संधारित्र है बहुत सारे जगहों में इस्तेमाल होते हैं, कहीं हर तरह के उपकरणों में इस्तेमाल होते हैं। और हमारे जो अ, ज-, मतलब जैसे कि हम लोग बहुत सारे यंत्र इस्तेमाल करते हैं, बहुत सारे डिवाइसेस इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक उपकरण हो चाहे हमारे इलेक्ट्रिकल उपकरण हो, जितने भी विद्युत से रिलेटेड उपकरण हैं सारे जगहों में अधिक से अधिक क्या करा जाता है, संधारित्र का इस्तेमाल किया जाता है। वैसे आप लोग यहाँ पर जो संधारित्र की फोटोज देख रहे हो तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हो कि यहाँ पे एक जो है सिलेंड्रिकल शेप में बना हुआ है, ये चपटा है, ये गोल है, ये चौकोर है, ये बिल्कुल इस तरीके का। तो बिल्कुल हाँ, संधारित्र अलग-अलग शेप में बनाया जाता है। तो पहले तो हम लोग, अ, इसकी थ्योरी को समझ लेते हैं, बिल्कुल आप लोगों को दिखाने के लिए लाई थी। सबसे पहले तो आप लोगों को कमेंट्स कमेंट करके बताना है कि आप लोगों ने कहां-कहां पर सुना है कि, कि ये संधारित्र इस्तेमाल किया जा सकता है। क्या आप लोगों ने कभी सुना है? जरूर आप लोगों ने सुना होगा, पंखे के बारे में सुना होगा कि पंखे का कैपेसिटर खराब हो गया, इसको क्या बोलते हैं अंग्रेजी में, कैपेसिटर बोलते हैं। तो पंखे का कैपेसिटर खराब हो गया जिसकी वजह से वो नहीं चल रहा है, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे उपकरण होते हैं, जैसे कि आप लोगों के पास कोई भी विद्युत परिपथ हो वहां पर सभी जगहों में क्या किया जाता है, अ, इस संधारित्र का इस्तेमाल किया जाता है। अब आप लोग बताइए कि आप लोगों के ख्याल से, आप लोगों की जितनी जानकारी है उसके ख्याल से कि संधारित्र का इस्तेमाल करते क्यों हैं? क्योंकि अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा था, स्थिर विद्युत आवेश के बारे में पढ़ा, हम लोगों ने स्थिर विद्युत विभव के बारे में पढ़ा। तो जाहिर सी बात है कि विद्युत, आ, विद्युत आवेश, विद्युत क्षेत्र, विद्युत व-, विभव और विद्युत, अ, उसी से रिलेटेड ये होगा क्या आप लोगों का संधारित्र, ठीक है, क्या होगा, उसी से रिलेटेड होगा आपका संधारित्र। तो मैं आप लोगों से क्वेश्चन पूछ रही हूं कि आप लोगों के ख्याल से क्या लगता है आप लोगों को कि इस कैपेसिटर या फिर इस संधारित्र का इस्तेमाल क्यों करते होंगे, क्यों हर उपकरण में इसका इस्तेमाल किया जाता है?
तो मैं आप लोगों को बताती हूँ कि हम लोग जो है यहाँ पर संधारित्र का जो इस्तेमाल करते हैं वो हम लोग क्या करते हैं, ऊर्जा को संचित करने के लिए करते हैं। जैसे कि मैंने जस्ट लास्ट लेक्चर में आप लोगों को स्थितिज ऊर्जा के बारे में पढ़ाया था, तो उस स्थितिज ऊर्जा को जो है वो स्थितिज ऊर्जा जो है स्थिर विद्युत विभव के कारण उत्पन्न तो हो गई थी, ठीक है। अब जाहिर सी बात है भाई, ऊर्जा है, एनर्जी है, तो वहां उसको क्या करोगे, कहीं पर सुरक्षित करके आप रखोगे। क्या करोगे, सुरक्षित करके रखोगे। तो उसके लिए हम लोगों ने एक उपकरण बनाया जिसका नाम है संधारित्र, और इस संधारित्र का उपयोग हम लोग क्या करते हैं, जो स्थितिज ऊर्जा हम लोगों ने पिछले लेक्चर में पढ़ी थी उस ऊर्जा को हम लोग क्या करते हैं, संचित करके रखने के लिए करते हैं, ताकि समय आने पर हम लोग क्या करें, इसका इस्तेमाल कर सके। जैसे क्या करते हैं, मम्मी पापा लोग कमाते हैं तो पैसे बचा बचा करके रखते हैं, सेविंग कर करके रखते हैं, ताकि समय आने पर क्या करें हम लोग उसका यूटिलाइज कर सके, उसका उपयोग कर सके। तो उसी तरीके से यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, विद्युत आवेशों को संचित करके रखते हैं, स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित करके रखते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, फटाफट से आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों का संधारित्र का जो है अंदर का डायग्राम है, चित्र है, ठीक है। रियल में कैसा दिखता है, एक्चुअल में बाहर से वो तो मैंने आप लोगों को बता दिया, बट अंदर से कैसा दिखता है, ठीक है। तो अंदर से एक्चुअली में क्या होते हैं, इसमें ना दो चालक होते हैं। क्या होते हैं इसमें, दो चालक होते हैं। ये यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो, ये वाला एक चालक प्लेट है, ये वाला दूसरा चालक प्लेट है, ठीक है। इस तरीके से जब हम लोगों को क्या करना होता है, स्थितिज ऊर्जा को जो है संचित करके रखना होता है, तो हम लोग दो चालक प्लेट के, दो चालक प्लेट के बीच में हम लोग क्या करते हैं, जो स्थितिज ऊर्जा होती है हमारी, उस स्थितिज ऊर्जा को हम क्या करते हैं, संचित करके रखते हैं। वैसे आप लोगों ने इस तरीके के दो प्लेट्स के बारे में जब आप लोगों को मैंने स्थिर विद्युत विभव के बारे में बताया था, राइट, जब स्थिर विद्युत विभव के बारे में बताया था और या फिर मैंने आप लोगों को स्थितिज ऊर्जा के बारे में जब पढ़ाया था, तो इस तरीके से मैंने दो चालक प्लेट लिया था जिसके बीच में मैं हमेशा आप लोगों को विभव, विभव और क्या कैलकुलेट करके सिखाई थी, मैं आपको स्थितिज ऊर्जा का कैलकुलेशन सिखाई थी, ठीक है। बट उस समय हमें नहीं पता था कि इन दो चालक प्लेट को एक साथ से इस तरीके से अगर हम लोग समानांतर जोड़ देंगे या फिर उन दो चालक प्लेट्स को इस तरीके से हम लोग रोल करके लपेट के अगर जोड़ देंगे, उनके बीच का जो गैप होगा उसका इस्तेमाल हम लोग क्या कर सकते हैं, ऊर्जा को संचित करके रखने के लिए कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल हम लोग क्या करते हैं, ऊर्जा को संचित करके रखने के लिए करते हैं। तो कैसे संचित होता है, ठीक है, देखो ये जो चालक प्लेट होती है, ठीक है, ये चालक प्लेट में मतलब ये गुण होता है कि ये क्या करता है, ये जो है आवेशित होता है, आवेशित होकर के क्या करता है, अपने सतह पर क्या करता है, आवेशों का वितरण कर देता है। तो यहाँ पर धनात्मक आवेश और यहाँ पर ऋणात्मक, मतलब कि सबसे पहले जब हम लोगों को कैपेसिटर बनाना है, संधारित्र बनाना है, तो उसके लिए हम लोगों ने क्या किया, दो चालक प्लेट ली, ठीक है। इन दो चालक प्लेट में सबसे पहले हम लोगों को हम लोगों ने क्या किया, इस पहले चालक प्लेट को क्या किया, धन आवेशित किया, और यहाँ पर क्योंकि इसको धन से हम लोगों ने इस बैटरी से कनेक्ट किया है, तो ये वाला प्लेट क्या हो गया हमारा, लेफ्ट साइड वाला धन आवेशित, राइट साइड वाला हमारा क्या हो गया, क्योंकि हम लोगों ने राइट टर्म मतलब ऋण आवेशित टर्मिनल से, ऋण आवेशित तरफ से हम लोगों ने इसको जो है यहाँ पे कनेक्ट किया है, ठीक है। क्या किया है हम लोगों ने, इसको कनेक्ट किया है, तो ये वाला प्लेट हमारा क्या हो गया, ऋण आवेशित प्लेट हो गया।
अब दो चालक प्लेट हमारे क्या हो गए, यहाँ पे आवेशित हो गए, ठीक है। तो आवेशों को ग्रहण करने की जो क्षमता होती है वो क्या कहलाती है, चालक की धारिता। क्या बोला मैंने, आवेशों को ग्रहण करने की जो क्षमता होती है वो चालक की धारिता कहलाती है। संधारित्र बनाने के लिए सबसे पहले हम लोगों को चालक प्लेट चाहिए था। इस चालक प्लेट में हम लोगों ने क्या किया, आवेशों को आवेशों को वहां पर डाल दिया, ठीक है। तो वो कितने आवेश ग्रहण कर पा रहे हैं, जैसे मान लो कि मैं तुमको खाना पका के खिलाई, मम्मा तुमको बनाती है ना खाना पका के खिला के, तो तुम अपना पेट में जो है कितना खाना डाल सकते हो, राइट, तुम अपने प्लेट में कितना खाना डाल सकते हो, वो क्या है, तुम्हारी क्षमता है। तो वैसे ही यहाँ पर प्लेट के प्लेट की क्षमता है कि वो आवेशों को कितना ग्रहण पर कर पाए, तो वो उसकी क्या कहलाई, धारिता कहलाई, ठीक है। तो इस तरीके से चालक की धारिता हुई जब हम लोग सिंगल प्लेट की बात कर रहे हैं। और इस तरीके से अगर हम लोग क्या किए, दोनों प्लेट को इस तरीके से हम लोग क्या करें, आमने सामने हम लोगों ने समानांतर में एक दूसरे को इस तरीके से जमा दिया, ठीक है। तो अब इन, इन इसका पूरा मतलब यहाँ पर इन दोनों प्लेट के बीच में, इन दोनों प्लेट के बीच में कितना आवेश यहाँ पर ये दोनों प्लेट मिलकर के ग्रहण कर पा रहे हैं, उसकी वजह से ये स्थिर विद्युत विभव और स्थितिज ऊर्जा उत्पन्न कर पा रहे हैं। क्या उत्पन्न पा रहे हैं, स्थितिज ऊर्जा उत्पन्न कर पा रहे हैं, और उस स्थितिज ऊर्जा को यहाँ पे संचित करके रख पा रहे हैं। तो ऊर्जा को संचित करने की जो क्षमता है वो क्या कहलाई, ऊर्जा को संचित करने की क्षमता धारिता कहलाई। और ऊर्जा को संचित करने के लिए जिस उपकरण का हम लोगों ने इस्तेमाल किया, जिस यंत्र का हम लोगों ने इस्तेमाल किया, वो क्या कहलाया आप लोगों का, संधारित्र कहलाया। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को अभी तक के समझ में आ गया होगा कि संधारित्र किसको बोलते हैं, धारिता किसको बोलते हैं, ठीक है। ये मैंने आप लोगों को धारिता के बारे में भी आप लोगों को मैंने बताया, ठीक है, कि यहाँ पर दो प्लेट के बीच में, दो चालक के प्लेट के बीच में हम लोग किस तरीके से धारिता को जो है सेव करके रख रहे हैं, ठीक है। इतना क्लियर है। जल्दी से फटाफट से आप लोगों को सारे डायग्राम बनाने हैं, नोट करने हैं। जो मैंने आप लोगों को कहा है वो थ्योरी भी आप लोगों को नोट करनी है, ठीक है। ओके ग्रेट। तो भाई यहाँ पर आप लोग ज-, सबसे पहले तो फटाफट से डायग्राम बना लो, देन आप लोगों को मैंने जो अभी थ्योरेटिकली समझाया है, ठीक है, जो थ्योरेटिकली मैंने आप लोगों को समझाया है उसको मैं आप लोगों को, अ, डेरिवेशन के माध्यम से भी समझाऊंगी, ठीक है, डेरिवेशन के माध्यम से भी समझाऊंगी। देखो फटाफट से डायग्राम बन गया, ओके ग्रेट। तो देखो यहाँ पे हो क्या रहा है, सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया, बैटरी से इसको जो है धन आवेशित, इसको ऋण आवेशित किया। अब जब हम लोगों ने इसको धन आवेशित और ऋण आवेशित किया तो होगा क्या, यहाँ पर आवेशित होने की वजह से हमारे पास क्या उत्पन्न होता है, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है, और इस विद्युत क्षेत्र की वजह से हम लोगों को क्या मिलता है, विद्युत विभव मिलता है। ये हम लोगों ने अभी तक के स्थिर विद्युत विभव में पढ़ लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोगों को ये जो विभव कितना मिलेगा, वो कितना मिलेगा, ठीक है। तो ये विभव, जैसे कि हम लोगों ने सूत्र पढ़ा था, विद्युत क्षेत्र का सूत्र पढ़ा था, और हम लोगों ने क्या पढ़ा था, विद्युत विभव का सूत्र पढ़ा था। तो वहां पे हमारे पास सूत्र क्या मिल रहा था, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट क्यू बटे आर स्क्वायर। यहाँ पे क्या मिल रहा था, एक बाई एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट Q बटे आर, ठीक है। तो दोनों ही चीजें किस पर निर्भर कर रही है, आवेश पर निर्भर कर रही है। मतलब कि यहाँ पर इन प्लेटों पर जो मुझे इस प्लेट का विभव V1 और इस प्लेट का विभव जो V2 मिलेगा वो किसकी वजह से मिलेगा, इस आवेश के ग्रहण होने की वजह से मिलेगा, जो यहाँ पे चालक जो है ग्रहण कर पा रहे हैं। इसका मतलब क्या होगा, इसका मतलब क्या होगा कि यहाँ पर जो आवेश है, ठीक है, यहाँ पर जो आवेश है वो जो है किसके समानुपाती होंगे, इसके समानुपाती होंगे स्थिर विद्युत विभव जो इन प्लेट्स में उत्पन्न हो रहा है, इन चालक प्लेट्स में जो स्थिर विद्युत विभव उत्पन्न हो रहा है उसके समानुपाती होंगे। जैसे कि यहाँ पर जो पहला चालक प्लेट है, ठीक है, इसका उत्पन्न हुआ विभव कितना V1, दूसरे चालक प्लेट है उसका कितना विभव हुआ उत्पन्न V2। अब होगा क्या, अब जाहिर सी बात है कि आवेश इसके अंदर है, एक से दूसरे में जाएंगे, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर धनात्मक आवेश, यहाँ पर ऋणात्मक आवेश। तो हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया है कि जो विभव है वो क्या होते हैं, उच्च विभव से निम्न विभव की ओर गति करते हैं, ठीक है, उच्च विभव से निम्न विभव की तरफ जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, विभवांतर भी है, तो इसका मतलब यहाँ पर ये जो V विभवांतर है वो विभवांतर क्या है, V1 माइनस V2। क्या है, विभवांतर जो है वो क्या है, V1 माइनस V2, ठीक है। अब हम लोगों ने ये तो देख लिया कि जैसे जैसे हम लोगों ने क्या किया, इसको आवेशित किया, तो यहाँ पे क्या उत्पन्न हुआ, आवेशित करने की वजह से यहाँ पे विद्युत क्षेत्र रेखाएं उत्पन्न हुई, विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हुए, जिसकी वजह से हम लोगों को क्या प्राप्त हुआ, स्थिर विद्युत विभव प्राप्त हुआ। और यहाँ पर ये जो स्थिर विद्युत विभव है वो क्या है, इस आवेश के समानुपाती है, जितना आवेश हम चालक प्लेट को दे रहे हैं उसके समानुपाती है। अगर दोनों चालक प्लेट की बात करें, जब हम उन लोगों को उनको क्या करते हैं, इस तरीके से एक दूसरे के आमने सामने रख देते हैं, तब उस समय क्या होगा, यहाँ पर जब एक दूसरे के आमने सामने रख देते हैं तो यहाँ पर जो विभव है वो क्या होगा, विभवांतर के बराबर होगा, पहले प्लेट का विभव और दूसरे प्लेट के विभव, ठीक है, पहले प्लेट के विभव और दूसरे प्लेट के विभव दोनों के जो अंतर है वो आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर V जो है वो विभवांतर हो जाएगा। और जब हम क्या करेंगे, यहाँ पर अगर हम लोग क्या करेंगे, समानुपाती चिन्ह को हटाएंगे तो यहाँ पर हम लोगों को क्या मिलेगा, एक नया नियतांक मिलेगा, ठीक है, जिसको हम लोग क्या करते हैं, C से प्रदर्शित करते हैं। ये जो नियतांक है, ये जो नियतांक है यहाँ पर, यही क्या कहलाती है, संधारित्र की धारिता कहलाती है। क्या कहलाती है, संधारित्र की धारिता कहलाती है। और यहाँ पर ये जो विभव है ये क्या है बेटा, ये जो है हमारा विभवांतर। तो लिख लो भाई V1 माइनस V2 विभवांतर, ये हो गया क्या हमारा Q, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पर संधारित्र की धारिता ही जान रहे थे, संधारित्र के बारे में तो हम लोगों ने जान लिया। संधारित्र है क्या, संधारित्र एक यंत्र है जिसमें ऊर्जा को संचित करने की क्षमता होती है, वो ऊर्जा को संचित करके रखती है और उसकी क्षमता का कैलकुलेशन हम लोग जो करते हैं वो हम इस धारिता से करते हैं, जिसको हम लोग क्या करते हैं, सी अक्षर से प्रदर्शित करते हैं। जब हम लोगों ने यहाँ पे समानुपाती का चिन्ह हटाया तो ये हम लोगों को मिल गया, ठीक है। अब अगर हम लोगों को यहाँ पे संधारित्र की धारिता लिखनी है तो क्या लिख सकते हैं हम लोग यहाँ पे, संधारित्र की धारिता बराबर क्या हो जाएगी, C बराबर Q बटे V1 माइनस we to, ठीक है। मतलब कि जितना आवेश हम लोगों ने दिया है, ठीक है, तो उस आवेश का परिमाण बटे क्या हो जाएगा, दोनों चालक के, दोनों चालक के बीच का विभवांतर, यही हमारी क्या हो जाएगी, संधारित्र की धारिता हो जाएगी। तो बिल्कुल भाई नोट डाउन कर लो, ये तो अभी हम लोगों ने क्या निकाला, संधारित्र की धारिता निकाली है। जल्दी से फटाफट से डायग्राम भी बना लो, ठीक है, डायग्राम भी बना लो और डायग्राम बना लो। इसके बाद आप लोग ये देखना कि यहाँ पर जाहिर सी बात है कि इसके बीच में मतलब कि कुछ स्पेस होगा, ठीक है, कुछ जगह होगी। तो अभी तो फिलहाल इस स्पेस में, इस बीच की जगह में क्या भरी हुई है, हवा भरी हुई है, वायु भरी हुई है, ठीक है, वायु भरी हुई है। आगे जब हम लोग पढ़ेंगे कि इसके बीच में हम लोग कुछ रखते हैं उसको क्या कहते हैं, वो जब मैं पढ़ाऊंगी तब मैं आप लोगों को बताऊंगी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे हम बात करेंगे किसकी, संधारित्र के सिद्धांत के बारे में बात करेंगे, ठीक है। किसके बारे में बात करेंगे, संधारित्र के सिद्धांत के बारे में। तो संधारित्र जो होता है वह एक प्रकार का युक्ति है, एक प्रकार का यंत्र है जहां जिसका उपयोग हम लोग क्या करते हैं, विद्युत स्थितिज ऊर्जा को जो है संचित करके रखने के लिए हम करते हैं। क्या करते हैं हम लोग, विद्युत स्थितिज ऊर्जा को संचित करके रखने के लिए करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर मान लो कि इस हमको यहाँ पर क्या करनी है, ऊर्जा को हमको यहाँ पे संचित करके रखनी है, स्थितिज ऊर्जा को, ठीक है। तो ये हम कितनी ऊर्जा संचित कर सकते हैं उसकी जो क्षमता का हमको पता चलता है वो किससे पता चलता है हम लोगों को, इसकी धारिता से पता चलता है, ठीक है। अब अगर मान लो कि हम लोगों ने एक बार कोई कैपेसिटर अगर बना लिया, वो तो बना लिया, ठीक है, एक बार कोई कैपेसिटर अगर हम लोग बना लिया तो बना लिया, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, अब उसकी आकृति में कोई परिवर्तन नहीं कर सकते। ये मान लो कि क्या है, संधारित्र की आकृति है। किसकी आकृति है, संधारित्र की आकृति है, ठीक है। तो संधारित्र का सिद्धांत जब हम लोग पढ़ते हैं तो उस सिद्धांत में हमको समझना क्या होता है कि इस संधारित्र मतलब कि कैपेसिटर की आकृति में परिवर्तन किए बिना ही हम लोग इसकी धारिता जो है इसको कैसे बढ़ा और घटा सकते हैं, ये हम लोगों को समझना है, ठीक है। यहाँ पे जो मैं इस तरीके का चिन्ह बनाऊंगी ये बढ़ाने के लिए है और ये जो है वो घटाने के लिए है। जनरली मेरी क्लास में मैं ये जो है नोटेशन यूज करूंगी, इस्तेमाल करूंगी, तो बिल्कुल आप लोगों को ध्यान में रखना है। मैं क्या बता रही हूँ यहाँ पे, ये हमारा क्या है यहाँ पे संधारित्र, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, कैपेसिटर बोलते हैं। और इस कैपेसिटर की आकृति में परिवर्तन किए बिना हम इस संधारित्र की धारिता को कैसे बढ़ा सकते हैं और कैसे घटा सकते हैं, इसके लिए हम लोगों को क्या करना होता है, संधारित्र के सिद्धांत को समझना होता है, ठीक है। संधारित्र के सिद्धांत को समझ समझ तो हम लोग लेंगे, उसके बाद हम लोगों को करना क्या होगा कि हम लोगों को इस संधारित्र का जो है फार्मूला डेराइव करना होगा। जाहिर सी बात है, जैसे कि हम लोगों ने सबसे पहले विद्युत आवेश के बारे में जाना, फिर विद्युत क्षेत्र, फिर स्थिर विद्युत विभव, अब हम क्या कर रहे हैं, धारिता के बारे में जान रहे हैं। तो इस धारिता से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। सबसे पहले मेरे को ये बताओ, यहां तक के सारे बच्चों को क्लियर है कि नहीं, यस या नो, फटाफट से कमेंट्स करके बताते जाओ। सभी बच्चों को क्लियर है, यस और नो?
क्लियर है सभी को? ओके ग्रेट। तो अभी अभी हम लोगों ने क्या देखा कि हम लोगों ने आ, मतलब कि जो हम लोगों का संधारित्र का सिद्धांत है, ठीक है, उसके अनुसार हम लोगों ने यहाँ पर जो संधारित्र की धारिता है उसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, Q बटे V one minus V two, मतलब कि दोनों प्लेट के बीच का विभवांतर, ठीक है। तो अगर हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे, अगर हम लोग दोनों प्लेट के विभवान दोनों प्लेट के बीच के विभवांतर को अगर हम लोग क्या कर देंगे, इसको अगर हम लोग कम कर देंगे, ठीक है, तो होगा क्या कि हम लोग जब इसको कम करेंगे, ठीक है, हम लोग जब इसको कम करेंगे तो क्योंकि यहाँ पर हम लोगों का जो है आवेश समानुपाती होता है विभव के। अब हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पे विभव को कम कर दिया, ठीक है, तो इस विभव को वापस से हम लोगों को बढ़ाने के लिए करना क्या पड़ेगा, हम लोगों को इस आवेश को बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। और जब हम लोग क्या करेंगे, इस आवेश को बढ़ाएंगे तो हम लोगों का होगा क्या, यहाँ पर हम लोगों का इस जो धारिता का कैलकुलेशन है वो हम लोगों को ज्यादा प्राप्त होगा। इसका मतलब ये हो गया कि अगर हम लोगों को किसी संधारित्र की धारिता बढ़ानी है तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं। और बिल्कुल ये धारिता जो हम लोग पढ़ रहे हैं इसका जो मात्रक होता है वो हमारा होता है किसमें, कूलाम पर वोल्ट, जैसे कि आप लोगों का यहाँ पर दिया हुआ है, या फिर किसमें होता है आप लोगों का, फैरड में, ठीक है। फैरड जो है साइंटिस्ट का नाम है जिन्होंने धारिता की थ्योरी दी थी, तो बिल्कुल इसका मात्रक जो है वो फैरड में जो है लिखा जाता है। और जनरल जनरली जो हम लोग रेंज इस्तेमाल करते हैं, मतलब धारिता हम लोग किस रेंज का इस्तेमाल करते हैं, जनरली हम लोग माइक्रोफैरेड, माइक्रो का मतलब क्या होता है, माइक्रो का मतलब होता है दस की घात माइनस छह, ठीक है, मतलब कि यहाँ पर कोई भी राशि हो उसके गुणे में, जैसे मान लो कि दो माइक्रोफैरेड है तो क्या हो जाएगा यहाँ पे दो गुणा दस की घात माइनस छह, या फिर पीकोफैरेड। तो इस रेंज की हम लोग क्या करते हैं, नैनो पीकोफैरेड या नैनो फैरेड, पीकोफैरेड का मतलब होता है दस की घात माइनस बारह। इस रेंज के हम लोग संधारित्रों का क्या करते हैं, इस्तेमाल हम लोग रियल लाइफ में करते हैं, ठीक है। सभी को क्लियर है? जल्दी से फटाफट से नोट कर लो, ठीक। अब यहाँ पर थ्योरी भी आप लोग बिल्कुल लिख सकते हो, फटाफट से लिख लो आप लोग। थ्योरी क्या लिखा हुआ है, संधारित्र वह युक्ति है जिसमें चालक के आकार में वृद्धि किए बिना उसकी धारिता को बढ़ाया जा सकता है, जो कि अभी अभी मैंने आप लोगों को बताया। दूसरा, संधारित्र में विद्युत ऊर्जा को संचित करने का एक साधन है, एक तरीका है जिसका हम लोग क्या करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अब जैसे कि संधारित्र की धारिता अगर हम लोगों को निकालनी है, ठीक है, तो अभी अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा, एक समानांतर प्लेट संधारित्र पढ़ा। वो समानांतर प्लेट संधारित्र कैसा था, इस तरीके से था। समानांतर प्लेट संधारित्र जो था हमारा इस तरीके से, इनको हम लोगों ने क्या किया था, इन दोनों चालक प्लेट को हम लोगों ने क्यू आवेश दे करके, धन आवेश दे करके, एक तरफ से धन आवेशित किया था, एक तरफ क्यू आवेश दे करके हम लोगों ने क्या किया था, प्लेट को ऋण आवेशित किया था, ठीक है, ऋण आवेशित किया था। अब अगर हम लोगों को करना क्या है, अब अगर हम लोगों को यहाँ पर देखना है कि इस समानांतर प्लेट संधारित्र में, मतलब कि इस समानांतर प्लेट संधारित्र में हमारा कौन सा सिद्धांत लग रहा है, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहली बात मैंने आप लोगों को आ, मतलब कि यहाँ पर मैं बार बार बता रही हूँ, एक चालक प्लेट की बात कर रही हूँ। तो एक प्लेट जो है इस तरीके से मैंने आप लोगों को ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, जिसको हम लोग सतह बोलते हैं। यहाँ पर जब आवेश का वितरण हो रहा था तो हम लोगों ने क्या पढ़ा था, आवेश का जब वितरण पढ़ा था तो वहां पे हम लोगों ने आ, पृष्ठीय आवेश घनत्व के बारे में पढ़ा था, Q बटे ए आप लोगों को मिला था जब सतत आवेश वितरण आप लोगों ने पढ़ा था। उसके बाद हम लोगों ने क्या किया था, इस प्लेट के लिए हम लोगों ने गॉस के नियम के एप्लीकेशंस पढ़े थे। गॉस के नियम के एप्लीकेशंस में हम लोगों को क्या मिला था, हम लोगों को विद्युत क्षेत्र का मान मिला था। विद्युत क्षेत्र का मान क्या मिला था हम लोगों को, सिग्मा बटे टू एप्सिलॉन नॉट. क्या मिला था हम लोगों को, सिग्मा बटे टू एप्सिलॉन नॉट. ये हम लोगों को किसी चालक प्लेट के लिए, किसी चालक सतह के लिए, एक अनंत समतल चादर के लिए हम लोगों ने क्या करा था, विद्युत क्षेत्र का मान निकाला था। तो हमारे पास क्या है, यहाँ पर दो सतहें हैं, दो प्लेट्स है, जिसको हम लोगों ने क्या किया है, एक दूसरे के सामने जो है समानांतर रूप से जो है यहाँ पर रखा है, ठीक है, रखा है समानांतर रूप से, ठीक है। सो यहाँ पर अगर मान लो कि समानांतर रूप से हम लोगों ने रखा है तो यहाँ पर इसका विद्युत क्षेत्र क्या होगा, E1, और इसका विद्युत क्षेत्र क्या हो जाएगा, E2 हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर हर एक प्लेट का जो आ, मतलब यहाँ पर क्या है, विद्युत क्षेत्र है, वो क्या हो जाएगा, टू एप्सिलॉन नॉट, और ये भी क्या हो जाएगा, सिग्मा बटे टू एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, हो जाएगा ये, बिल्कुल हो जाएगा। इस चीज को आप लोगों को समझना है, इस चीज के इस्तेमाल से ही हम लोग क्या करेंगे, इस चीज के इस्तेमाल से हम लोग संधारित्र के सिद्धांत और संधारित्र की धारिता दोनों चीज को कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। तो ये तो मैंने समझाने के लिए आप लोगों को बताया। चलो एक बार फटाफट से इसको फिर से हम लोग बना लेते हैं। संधारित्र के सिद्धांत में हम लोग इसको क्या कर लेते हैं, समझ लेते हैं, ठीक है। चलो फटाफट से समझ लेते हैं। यहाँ पे फटाफट से एक समानांतर प्लेट संधारित्र बना लो, एक समानांतर प्लेट संधारित्र बना लो इस तरीके से, और इसको क्या कर लिया हम लोगों ने, धन आवेशित कर लिया इस तरीके से, क्यू आवेश देकर के इधर को क्या कर लिया हम लोगों ने, ऋण आवेशित कर लिया इस तरीके से। मैंने क्या बताया आप लोगों को, यहाँ पर इसका जो है, यहाँ पर बीच में कोई बिंदु होगी, पी बिंदु, ठीक है। अगर इस पी बिंदु से हम लोग ऑब्जर्व करेंगे तो मैंने आप लोगों को क्या सिखाया था कि जब धन आवेश होता है तो धन आवेश से किधर जाती है विद्युत बल रेखाएं जो है निम्न ऋण आवेश की तरफ जाती है, विद्युत क्षेत्र रेखाएं जो होती है तो धन से निकल करके क्या होंगी, विद्युत क्षेत्र रेखाएं इस तरीके से ऋण की तरफ जाएगी। तो इस ई वन का जो विद्युत क्षेत्र है, तो इस ई वन की जो दिशा होगी वो किधर होगी, इधर होगी, ठीक है। और ऋण आवेश में क्या होता है ये मैंने आप लोगों को बताया था, इस तरीके से धन आवेश और ऋण आवेश का सभी को याद है कि नहीं, बताया था कि नहीं, धन आवेश से निकलती है बाहर की तरफ और ऋण आवेश में क्या होती है, ऋण आवेश में जो है अंदर की तरफ आती है। तो यहाँ पर इस E2 के लिए, क्योंकि ये ऋण आवेशित सतह है, तो इसके लिए आप लोगों के विद्युत क्षेत्र की दिशा क्या होगी, इस ऋण आवेश के तरफ अंदर की ओर आती हुई होगी, होगी कि नहीं? जल्दी से बताओ विद्युत क्षेत्र की दिशा, ठीक है। अब हम लोगों को यहाँ पे पृष्ठीय आवेश घनत्व भी पता है Q बटे ए, ठीक है, क्या पता है हम लोगों को Q बटे ए। अगर हम लोगों को क्या करना है यहाँ पर इस P बिंदु पर, इस P बिंदु पर हम लोगों को इस संधारित्र के अंदर हम लोगों को क्या चाहिए अभी फिलहाल के लिए विद्युत क्षेत्र चाहिए, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं आवेश देते हैं तो उस आवेश की वजह से हम लोगों को विद्युत क्षेत्र मिलता है और उस विद्युत क्षेत्र की वजह से हम लोगों को विभव मिलता है। और जो हम लोगों ने धारिता अभी कैलकुलेट करना सीखा है वो धारिता कैलकुलेट करने के लिए हम लोगों को क्या चाहिए, इस प्लेट के बीच का विभवांतर चाहिए। तो ये विभवांतर अगर हम लोग को चाहिए तो उसके लिए हम लोग क्या ज्ञात करेंगे, सबसे पहले विद्युत क्षेत्र ज्ञात करेंगे। विद्युत क्षेत्र हम लोगों को कहाँ से मिलेगा, ये पृष्ठीय आवेश घनत्व की सहायता से मिलेगा, जो ये सूत्र हम लोगों ने देखा था, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लेते हैं फटाफट, हमारा E1 बराबर क्या हो गया, सिग्मा बटे एप्सिलॉन, सिग्मा बटे two epsilon naught. E2 बराबर क्या हो गया, सिग्मा बटे टू एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। अब मान लो कि हम लोगों को बीच का चाहिए, ठीक है, बीच का चाहिए, तो यहाँ पर देख रहे हो दोनों ही विद्युत क्षेत्र क्या है, एक समान दिशा में है। तो अगर हम लोगों को यहाँ पे कुल विद्युत क्षेत्र चाहिए तो कुल विद्युत क्षेत्र के लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, ये दोनों ही विद्युत क्षेत्र को हम लोग जोड़ सकते हैं। अगर ये क्या होती, दोनों विद्युत क्षेत्र जो है वो विपरीत दिशा में होते तो यहाँ पे क्या हो जाता, E one minus E two हो जाता। अगर विपरीत दिशा में होता तो क्या होता, E one minus E two हो जाता। पर यहाँ पे क्या है, एक समान दिशा में है, इसीलिए हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पे E one plus E two किया। तो होगा क्या, फटाफट से जोड़ दो, ये क्या हो जाएगा आपका E बराबर सिग्मा बटे दो एप्सिलॉन नॉट प्लस E बराबर सिग्मा बटे दो एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। जोड़ करके ये क्या हो जाएगा, जोड़ करके क्या हो जाएगा, ये सिग्मा बटे एप्सिलॉन नॉट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सिग्मा बटे एप्सिलॉन नॉट हो जाएगा, ठीक है। अब अगर हम लोग क्या कर सकते हैं, इस अगर हम लोग पृष्ठीय आवेश घनत्व का यहाँ पे मान रख देंगे तो हमारा ये क्या हो जाएगा, एप्सिलॉन नॉट ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा, क्यू बटे एप्सिलॉन नॉट ए। ये हम लोगों का क्या आ गया, दोनों समानांतर प्लेट संधारित्र के बीच में हम लोगों का विद्युत क्षेत्र आ गया। क्या आ गया, दोनों समानांतर प्लेट संधारित्र के बीच में हमारा विद्युत क्षेत्र आ गया, ठीक है। अब ये जो विद्युत क्षेत्र हमारा आया है, ठीक है, अगर यहाँ पर क्या मौजूद हो, अगर यहाँ पर परावैद्युतांक मौजूद हो, ठीक है, तो हम लोग इसको क्या लिख सकते हैं, एप्सिलॉन नॉट के ए, ठीक है। अगर हमारा परावैद्युतांक यहाँ पर मौजूद हो तो हम लोग क्या लिख सकते हैं, एप्सिलॉन नॉट के ए। स्थिर विद्युत बल में भी हम लोगों ने पढ़ा था, विद्युत क्षेत्र में भी पढ़ा था, विद्युत विभव में भी पढ़ा था, और आज हम लोगों को उसको अच्छे से समझेंगे कि परावैद्युतांक पदार्थ क्या होता है और परावैद्युत पदार्थ क्या होता है और उस परावैद्युत पदार्थ का परावैद्युतांक क्या होता है, ये के। अभी तो फिलहाल ऐसे लिख लो, समझ लो, ठीक है, और उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे। तो ये हम लोगों ने क्या निकाल लिया, विद्युत क्षेत्र निकाल लिया। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि जब हम लोग क्यू आवेश देते हैं जिसकी वजह से विद्युत क्षेत्र उत्पन्न होता है और इस विद्युत क्षेत्र की वजह से हम लोगों को क्या प्राप्त होता है, विद्युत विभव प्राप्त होता है, ठीक है। क्या प्राप्त होता है, विद्युत विभव प्राप्त होता है। और विद्युत क्षेत्र और विद्युत विभव में हम लोगों ने ऑलरेडी जो है एक रिलेशन पढ़ रखा है, ठीक है। वो रिलेशन क्या पढ़ रखा है हम लोगों ने, ठीक है, ये रिलेशन हम लोगों ने पढ़ रखा है कि आ, मतलब कि जो हमारा विद्युत क्षेत्र होता है तो वो कि, किस रेंज में, किस लंबाई में है, ठीक है, उसका जो ये रिलेशन ये हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया है। ई बराबर क्या, V by L, V क्या है यहाँ पर, विभव है और स्थिर विद्युत विभव है, ठीक है, और ये ई क्या है, विद्युत क्षेत्र है, और एल क्या है, मतलब कि जिस बिंदु आवेशों के बीच में क्या हो रहा है, विद्युत विभव उत्पन्न हो रहा है, वो लंबाई है, ठीक है, एल। तो यहाँ पर ये जो है ये लंबाई, ये जो है एल है, ठीक है, वैसे इसको ये L है, ठीक है, इसको हम लोग जो है L ना मान करके इसको हम लोग क्या लिखेंगे, D लिखेंगे, क्योंकि जनरली हर पुस्तकों में संधारित्र के बारे में जब भी बताया जाता है तो वहां पर दोनों प्लेटों के जो बीच की दूरी होती है उसको हमेशा जो है वो किससे प्रदर्शित किया जाता है, D से प्रदर्शित किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो L लिखते थे हम लोग या दूरी R भी लेते थे, ठीक है, मैं R, L या D हमेशा हम लोग क्या करते हैं, इन चीजों को हम लोग दूरियों को डिनोट करने के लिए लिखते हैं। तो यहाँ पे हम लोग संधारित्र के हिसाब से लिख लेते हैं, क्या लिखेंगे, V बाई डी लिखेंगे, क्या लिखेंगे, V बाई डी लिखेंगे। तो ये एक इक्वेशन अभी अभी हम लोगों को मिला, ठीक है, इस इक्वेशन में हम लोग क्या करेंगे, इसका जो है मान रख देंगे यहाँ पर विद्युत क्षेत्र के जगह में, क्या करेंगे, मान रख देंगे विद्युत क्षेत्र के जगह में। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, फिर मान रख देते हैं, यहाँ पर हम लोग रख देते हैं, क्या था हमारा, E बराबर Q बटे एप्सिलॉन नॉट के ए, ठीक है, यहाँ पे हम रख देते हैं V बाई डी बराबर Q epsilon naught K A, ठीक है, रख दो भाई मान। अब यहाँ पे क्या होगा, अगर हम मान रख दिए तो अभी इसके पहले हम लोगों ने पे क्या पढ़ा है, Q बराबर हम लोगों ने सी वी पढ़ा है, या फिर Q बराबर है, ये जो V है वो क्या है, विभवांतर है, तो V माइनस वी टू भी हम लोगों ने पढ़ा है, ठीक है। तो फिलहाल हम लोगों ने यहाँ पर V रखा है, तो Q बराबर सी वी से अगर हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, हाँ C बराबर Q बटे V, या फिर हम लोग क्या लिख सकते हैं इसको, Q बटे V बराबर C, मतलब कि अगर मैं क्या करूंगी, इस V को नीचे पक्षांतर कर दूंगी तो मेरे को क्या मिल जाएगी, धारिता मिल जाएगी, ठीक है, धारिता मिल जाएगी। तो यहां पर अगर मैं क्या करूं, ये वाले हिस्से को इधर पक्षांतर कर दूं और ये वाले हिस्से को इधर पक्षांतर कर दूं, ठीक है, तो क्या मिल जाएगा मेरे को, क्या मिल जाएगा मेरे को, यहाँ पे लिख रही हूं मैं, ठीक है, यहाँ पे लिख रही हूँ, क्या मिल जाएगा, Q बटे V बराबर, Q बटे V बराबर क्या मिल जाएगा, एप्सिलॉन नॉट के ए बाई क्या मिल जाएगा मेरे को, D मिल जाएगा। और Q बटे V हमारे पास क्या है, संधारित्र की धारिता है, तो यहां से हम लोगों को क्या मिल गया, संधारित्र की धारिता का जो है वो सूत्र हमको मिल गया। क्या मिल गया हम लोगों को यहाँ से, संधारित्र की धारिता का सूत्र मिल गया, C बराबर एप्स के एप्सिलॉन नॉट ए बटे डी। ये क्या है आप लोगों की संधारित्र की धारिता है। कब के केस में? जब दो समानांतर प्लेट संधारित्र के बीच में अगर परावैद्युतांक मौजूद है तब के केस में। अगर परावैद्युतांक मौजूद नहीं है, जैसे कि अभी तक फिलहाल हम लोगों ने जो चित्र देखा वहां पे हमारा क्या भरा हुआ था, एयर भरा हुआ था, वायु भरा हुआ था, तो उस केस में आप लोगों का क्या हो जाएगा, जो संधारित्र की धारिता का सूत्र है वो हो जाएगा epsilon naught A by D. तो इसके बहुत सारे न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आते हैं, बिल्कुल आप लोगों को ध्यान से देखना है। अगर आप लोगों ने इतना नोट कर लिया है तो बिल्कुल ये डायग्राम आप लोग देख सकते हो। ये समानांतर प्लेट संधारित्र है, क्या है ये? ये आप लोगों का समानांतर प्लेट संधारित्र, समानांतर प्लेट संधारित्र, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोगों ने समानांतर प्लेट संधारित्र जो हम लोगों ने लिया इस तरीके से आमने सामने लिया हुआ है, ठीक। इसके अलावा ये जो संधारित्र जो मैंने रोल करके बताया है आप लोगों को, ये ये प्लेट्स भी यहाँ पर क्या है, एक दूसरे के समानांतर ही हैं, पर यहाँ पर जो ऑरेंज कलर की ये आप लोगों को दिख रही है ना, ये इंसुलेटर भरा हुआ है, ठीक है। ये इंसुलेटर जो है क्या होता है, विद्युत रोधी पदार्थ होता है। क्या होता है, विद्युत रोधी पदार्थ, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, परावैद्युत पदार्थ बोलते हैं। परावैद्युत पदार्थ के बारे में भी मैं आप लोगों को बताऊंगी। जब यहाँ पर विद्युत रोधी पदार्थ मौजूद होते हैं वहां पे हम लोग क्या करते हैं, परावैद्युतांक का जो है यहाँ पर कैपिटल के का इस्तेमाल करते हैं, जो यहाँ पे हम लोगों ने सूत्र में निकाला, ठीक है। तो रियल लाइफ में कैसा दिखता है, उसके अंदर का जो फंक्शन होता है वो कैसा होता है, संधारित्र में विद्युत क्षेत्र, हम लोग संधारित्र के दोनों समानांतर प्लेट के बीच में हम लोग विद्युत क्षेत्र कैसे निकालते हैं, उस विद्युत क्षेत्र की सहायता से विद्युत विभव कैसे निकालते हैं, ये आप लोगों को सभी चीजें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। और यहाँ पर जैसे हम लोगों को क्या मिला था, यहाँ पे ये भी था हम लोगों का क्या, सी बराबर क्यू बटे V one minus V two. C बराबर क्या था हमारे पास, Q बटे V one minus V two. तो ये सूत्र का भी इस्तेमाल होता है आप लोगों का, सारा समराइज करके लिख देती हूँ। C बटे क्यू वी, इसका भी इस्तेमाल होता है, Q बराबर सी वी, इन सारे इसका भी इस्तेमाल होता है। तो सारे सूत्र मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे समराइज करके लिख दिए हैं। आप लोगों ने अभी तक के जितने भी फॉर्मूले पढ़े हैं इन सबको नोट कर लो। इसके अलावा हम लोगों ने किसका इस्तेमाल किया था, विद्युत क्षेत्र के लिए हम लोगों ने इस्तेमाल किया था क्या, सिग्मा बटे टू एप्सिलॉन नॉट. किसी एक प्लेट का किसी एक प्लेट का विद्युत क्षेत्र है, ये क्या है, किसी एक प्लेट का विद्युत क्षेत्र है। और यहाँ पे जो पृष्ठीय आवेश घनत्व है उसके लिए हम लोगों ने क्या इस्तेमाल किया था, क्यू बटे ए। तो मैंने जितना भी अभी तक का हमारा जो भी फॉर्मूला हम लोगों ने इस्तेमाल किया था वो सारा फॉर्मूला मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे क्या किया, समराइज करके लिख दिया है। क्या किया है, समराइज करके लिख दिया है, ठीक है। जो डेरिवेशन अभी हम लोगों ने किया है, ठीक है, जो डेरिवेशन हम लोगों ने किया है वो हम लोग यहाँ पर V one minus V two जो हम लोगों ने निकाला ना यहाँ पर, उसको कई बार आप लोग देखने के लिए आप लोगों को मिलेगा कि यहाँ पर जो हम लोगों को विद्युत क्षेत्र मिलता है, ठीक है, ये जो विद्युत क्षेत्र हम लोगों को मिलता है तो उसको हम लोग क्या करते हैं, इस वाले फॉर्मूले में हम लोग रख देते हैं। कैसे रख देते हैं ये भी मैं आप लोगों को बता देती हूँ, ठीक है। जैसे कि ये समानांतर प्लेट संधारित्र है, हम लोगों के पास क्या है, C बराबर Q बटे V A minus V B, ठीक है, V A minus V B। और अभी अभी हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र के बारे में निकाला, विद्युत क्षेत्र के बारे में क्या निकाला, V बटे L, ठीक है। तो यहाँ से ये क्या हो गया आप लोगों का, वी ए या फिर वी ए या फिर वी वन या वी वन वी टू लिखो, कुछ भी लिखो, ठीक है। मतलब यह है कि एक प्लेट और दूसरा प्लेट दोनों का बीच का विभवांतर, ठीक है। और ये क्या हो गया, V A minus V B, ये हो जाएगा क्या, ई इंटू डी, ठीक है, ई इंटू डी। तो इसको भी ध्यान में रखना है, इस रूप में आप लोगों को ध्यान में रखना है, क्योंकि इस रूप का इस्तेमाल भी हम लोग करते हैं धारिता कैलकुलेट करने के लिए। अभी हम लोगों को आगे हमारा जो आज का लास्ट टॉपिक हमको पढ़ना है तो वहां पर हम लोग इस रूप में लिखेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से भी निकाल सकते हो, ठीक है, इस तरीके से निकाल सकते हो। अब यहाँ पे हम लोगों को क्या मिला था, V A minus V B बराबर हम लोगों को क्या मिला था, यहाँ पे ई का जो फॉर्मूला मिला था, ई बटे क्या मिला था, ई बटे एप्सिलॉन ए इंटू डी, है ना, यही मिला था, है कि नहीं। तो फिर अगर मैं यहां पर क्या करूं, यहां पर अगर मैं Q बटे V A minus V B लिखूं तो उसका मान मेरे को क्या आ जाएगा, epsilon naught A by D आ जाएगा, ठीक है। ये भी क्या हो गया, ये भी एक समीकरण हो गया, ठीक है। अब ये वाले समीकरण में क्या कर सकती हूँ मैं, ये वाले मान को रख सकती हूँ, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये epsilon naught A by D, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप क्या कर सकते हो, समानांतर प्लेट संधारित्र की धारिता जो है वो ज्ञात कर सकते हो। कुछ नहीं है, वही चीजें हैं, घुमा फिरा के करी गई है। वहां पे मैंने क्या कर दिया था, V बाई डी रख दिया था और उसके जगह में मैंने यहाँ पर धारिता का मान रख दिया था। वहां पे मैंने क्या किया, यहाँ पे विभवांतर बराबर, यहाँ पे क्या किया मैंने, विभवांतर बराबर विद्युत क्षेत्र गुणा जो समानांतर प्लेट संधारित्र के दोनों प्लेट के बीच की जो दूरी है, ठीक है, इस दूरी का गुणा करके फिर इस तरीके से किया मैंने। दोनों तरीके से आप कर सकते हो, एक ही मतलब है, ठीक है, जिस तरीके से भी आप करना चाहो, ठीक है। चलो ओके, तो ये तो हो गया आप लोगों का क्या, समानांतर प्लेट संधारित्र, ठीक है। जो समानांतर प्लेट संधारित्र हम लोगों ने पढ़ा, ठीक है, तो हम लोगों ने आमने सामने एक समतल प्लेट इस तरीके से ली, वो उसके बारे में हम लोगों ने पढ़ी। पर जब हम लोगों ने शुरुआत में कुछ डायग्राम्स देखे थे, शुरुआत में हम लोगों ने क्या देखे थे, कुछ डायग्राम्स देखे थे, तो यहाँ पर आप लोग इन डायग्राम्स में देख सकते हो कि अलग अलग प्रकार के शेप में है यहाँ पर, ठीक है, अलग अलग प्रकार के शेप में है, सिलिंड्रिकल भी है, चिपटा हुआ भी है, गोलाकार भी है, ठीक है। तो इन शेप्स में जाहिर सी बात है कि हम लोगों ने एक कॉमन शेप लेकर के, ऐसे लेकर के हम लोगों ने क्या किया, अभी जो है अध्ययन कर लिया, स्टडी कर लिया, बट रियल लाइफ में इनके शेप जो है वो अलग अलग हो सकते हैं। तो इनका इंटरनल फेस कैसा दिखेगा, इंटरनल डायग्राम जो है वो आप लोगों का कैसा दिखेगा, ये देखो, ये क्या है आप लोगों का, ये जो है सर्कुलर वृत्तीय रूप में अगर है आप लोगों का, क्या है, वृत्ताकार रूप में अगर है तो वो संधारित्र है ये, ठीक है। और ये वाला आप लोगों का संधारित्र का कैसा शेप है, सिलिंड्रिकल रूप में अगर है, कैसा सिलेंडर के जैसा अगर शेप है संधारित्र का, तो उसके लिए क्या होगी, देखो वृत्ताकार में क्या होगी, एक जो बाहर की सतह होगी, ये आप लोगों की यहाँ पे क्या दिख रही है, ऋण आवेशित दिख रही है, अंदर की ये सतह आप लोगों को क्या दिख रही है, धन आवेशित दिख रही है, और एक धन आवेशित और एक ऋण आवेशित सतह के बीच में जो एक दूसरे के समानांतर हो उसके बीच में हम लोग क्या कर सकते हैं, स्थितिज ऊर्जा को संचित करके रख सकते हैं, ठीक है। उसी तरीके से सिलिंड्रिकल शेप में भी क्या है, जैसे कि अगर आप पेपर को क्या करो, रोल करो, पेपर को रोल करो, उसको रोल करके उसके बीच में और रोल हुआ पेपर इस तरीके से घुसा दो, होता है ना कभी कभी हम लोग शीट को मोड़ते हैं, आप लोग ड्राइंग शीट वगैरह मोड़ते होगे, कभी आप लोग कुछ इस्तेमाल करते हो स्कूल्स के लिए, तो वहां पे इस तरीके से एक के अंदर एक मोड़ के रख देते हो, ठीक है। तो ये वाला यहाँ पे प्लेट कैसे धन आवेशित, ये क्या है ऋण आवेशित, और सारी जो थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है जैसे मैंने अभी तक आप लोगों को बताया है एज इट इज आप लोगों की जो थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट है वैसी की वैसी ही रहेगी, ठीक है। अब हम बात करते हैं के परावैद्युतांक के बारे में, जो मैंने आप लोगों को परावैद्युतांक के बारे में बताया ना, उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है, ओके। तो भाई आप लोगों को यहाँ पे परावैद्युतांक का क्या दिख रहा है, परावैद्युत पदार्थ का डायग्राम दिख रहा है। वन बाई वन मैं समझाती हूँ, सबसे पहले थोड़ा सा पिक्चर को ऑब्जर्व कर लो, ठीक है, पिक्चर को क्या कर लो, थोड़ा सा ऑब्जर्व कर लो। तो आपका ऑब्जर्वेशन क्या कहता है कि यहाँ पर एक धन आवेशित प्लेट है और यहाँ पे क्या है, एक ऋण आवेशित प्लेट है, जिसका इस्तेमाल हम लोग क्या कर रहे हैं, एक धन और ऋण प्लेट का इस्तेमाल हम लोग कर रहे हैं संधारित्र के निर्माण करने के लिए। और संधारित्र के निर्माण में इससे पहले तो हम लोग जो भी पढ़े थे वहां पे क्या भरी होती थी, यहाँ पे वायु भरी होती थी। अगर वायु नहीं भरी होती थी, वायु की जगह कुछ और होता था, तो उसको हम लोग क्या मानते थे, के मानते थे, परावैद्युतांक बोलते थे। इसको क्या बोलते थे, परावैद्युतांक बोलते थे। मतलब इसके बीच में क्या होता था, कुछ इंसुलेटर मतलब कि विद्युत रोधी पदार्थ जो है वो भरा होता था। इस विद्युत रोधी पदार्थ को अब हम लोग समझेंगे यहाँ पर, ठीक है। ये जो विद्युत रोधी पदार्थ होता है ना, ये क्या करता है, ये विद्युत गुण को तो प्रदर्शित करता है, परंतु अपने में से विद्युत धारा को प्रवाहित नहीं होने देता, ठीक है। क्या करता है ये, विद्युत रोधी होता है, ठीक है, अपने में से विद्युत धारा को प्रवाहित नहीं होने देता है, परंतु विद्युत प्रभाव को जो है प्रदर्शित करता है। मतलब इसमें विद्युत प्रभाव तो होगा पर अपने में से धारा बहने नहीं देगा, ठीक है, अपने में से धारा जो है वो बहने नहीं देगा। विद्युत प्रभाव का मतलब क्या है, मतलब कि इसके अंदर आप लोगों को आवेश तो दिखेंगे, धन आवेश और ऋण आवेश बिल्कुल आप लोगों को दिख रहे हैं, पर फिर भी ये क्या करेंगे, विद्युत रोधी स्वभाव के होने के कारण अपने में से विद्युत धारा को प्रवाहित नहीं होने देंगे, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे बीच में इसको डाल क्यों रहे हैं, क्यों डाल रहे हैं भाई, जल्दी से कमेंट करके बताओ।
फटाफट से क्यों डाल रहे हैं? देखो, जब सबसे पहले मैंने आप लोगों को संधारित्र के सिद्धांत के बारे में बताया था तो वहां पे मैंने आप लोगों को बताया था कि संधारित्र जो है एक प्रकार की ऐसी युक्ति है जहां पर हम लोग उसकी आकृति में परिवर्तन किए बिना क्या कर सकते हैं, जो संधारित्र की धारिता होती हो उसको जो हम लोग बढ़ा या घटा सकते हैं अपनी जरूरत के हिसाब से। तो इसको बढ़ाने या घटाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे परावैद्युत पदार्थ का भी इस्तेमाल करते हैं। क्या करते हैं, यहाँ पे परावैद्युत पदार्थ का भी इस्तेमाल करते हैं। अब देखो, संधारित्र की आकृति को हम लोगों को मतलब परिवर्तित क्यों नहीं करना है, क्योंकि जैसे कि मान लो कि तुम कोई विद्युत परिपथ, जैसे कि मान लो कि तुम टेलीविजन बना रहे हो, ठीक है, अब टेलीविजन का शेप तुमको उतना ही रखना है। अब जैसे तुम मोबाइल का विद्युत परिपथ बना रहे हो तो क्या करना है, तुमको मोबाइल का शेप उतना ही रखना है, है ना। तो उसका जो तुम परिपथ बनाओगे तो तुमको परिपथ का साइज बड़ा नहीं करना है, तुमको उसी साइज में क्या करना है, सारी चीजों को अगर मैनेज करना है। तो उसके लिए हम लोगों ने क्या किया, उसकी आकृति में चेंज किए बिना ही हम लोगों ने क्या किया, ऐसा संधारित्र बनाया जिससे हम लोग उसकी धारिता जहां पर हम लोगों को ज्यादा चाहिए वहां पे हम लोग ज्यादा बना कर ले, और जहां पे हम लोगों को कम धारिता चाहिए वहां पे हम लोग क्या कर ले, कम धारिता प्राप्त कर ले, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, बीच में यहाँ पे विद्युत रोधी पदार्थ जो है यहाँ पर अंदर में डालते हैं, इसको परावैद्युत पदार्थ बोलते हैं, जो कि विद्युत प्रभाव को, विद्युत स्वभाव मतलब तो होता है इसका, मतलब कि ये विद्युत प्रभाव तो प्रदर्शित करता है पर अपने में से विद्युत धारा को प्रवाहित नहीं होने देता, ये ही परावैद्युत पदार्थ कहलाता है, ठीक है। अब ये जो परावैद्युत पदार्थ है यहाँ पर जो भरा हुआ है, ठीक है, ये परावैद्युत जो पदार्थ अंदर जब भराता है तो जब ये विद्युत क्षेत्र में आता है ना, जाहिर सी बात है कि अंदर में क्या होता है, विद्युत क्षेत्र होता है, तभी तो विद्युत बल रेखाएं होती है जिसकी वजह से विद्युत विभवांतर उत्पन्न होते हैं। तो जब ये विद्युत रोधी पदार्थ, जब ये परावैद्युत पदार्थ जो है इस तरीके से अंदर में आते हैं, ठीक है, तो अंदर में आने की वजह से यहाँ पर कुछ घटनाएं जो है वो घटित होती है, ठीक है। तो ये जो घटना यहाँ पे घटित होती है इसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, ध्रुवण कहते हैं, या तो फिर हम लोग यहाँ पर जो है इसको भंजन भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको, भंजन भी कहते हैं या तो फिर ध्रुवण भी कहते हैं। ध्रुवण का मतलब क्या होता है, जैसे कि आप लोगों ने द्विध्रुव के बारे में पढ़ा, विद्युत द्विध्रुव, ध्रुव का मतलब क्या होता है, ध्रुव का मतलब होता है कि अगर हमारे पास कोई एक ऐसा सिस्टम है जिसमें एक तरफ का सिरा जो है वो धन आवेशित, एक दूसरे तरफ का सिरा जो है वो क्या है, ऋण आवेशित है, तो वो क्या कहलाता है, ध्रुव। मतलब कि धन आवेशित सिरा एक ध्रुव, ऋण आवेशित सिरा दूसरा ध्रुव, दोनों ध्रुवों को जब एक साथ हम लोग मिला रहे थे तो वो हम लोग का क्या बन रहा था, द्विध्रुव बन रहा था। यहाँ पर जो हमारा अंदर में जो परावैद्युत पदार्थ भरा हुआ है, क्योंकि ये विद्युत प्रभाव को प्रदर्शित करता है, तो यहाँ पर भी क्या होंगे, इसके धन आवेशित और ऋण आवेशित जो है वो अलग अलग सेपरेट हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, जब ये विद्युत क्षेत्र के प्रभाव में आएंगे, क्या होंगे, जब ये विद्युत क्षेत्र के प्रभाव में आएंगे तो होगा क्या, ये धन आवेशित जो है, इसके धन आवेश और इसके ऋण आवेश जो है वो क्या हो जाएंगे, अलग अलग जो है वो विद्युत प्रभाव में आने के कारण, विद्युत क्षेत्र में आने के कारण अपना विद्युत प्रभाव दिखाएंगे। और प्रभाव दिखाने के कारण क्या हो जाएंगे, अलग अलग सेपरेट हो जाएंगे, मतलब कि ध्रुवित हो जाएंगे। ध्रुवित होने का मतलब क्या हुआ कि एक सिरे में सारे के सारे क्या आ गए, ऋण आवेश आ गए, जो हम लोगों का धनात्मक प्लेट था, तो धनात्मक प्लेट के वजह से आकर्षण के कारण यहाँ पर सारे ऋण आवेशित जो है इस तरीके से इकट्ठे हो गए, और यहाँ पे ऋणात्मक प्लेट से आकर्षण के कारण सारे के सारे क्या हो गए, धन आवेश इलेक्ट जो है इकट्ठे हो गए। हुआ क्या यहाँ पे, आवेशों का जो है सेपरेशन हो गया, मतलब कि भंजन हो गया। दो आवेश जो है धन और ऋण, दोनों आवेश जो है एक पदार्थ में जो बहुत सारे मौजूद थे, इस तरीके से वो जो है सेपरेट होकर के इस तरीके से हो गए। तो ये जो घटना कहलाती है वो क्या कहलाती है, ध्रुवण की घटना कहलाती है। ध्रुवण की जो घटना होती है वो भी दो तरीके के पदार्थों में होती है, उसके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगी, ठीक है। अगर कोई भी दिक्कत है, कोई भी डाउट है तो बिल्कुल आप लोग कमेंट्स करके मुझे पूछ सकते हैं, ठीक है। ध्यान से सुन रहे हो कि नहीं गाइस, सभी बच्चे क्लास देख रहे हो ना ध्यान से? ध्रुवण समझ में आ गया, बहुत इंपॉर्टेंट है। परावैद्युत समझ में आ गया, परावैद्युत पदार्थ समझ में आ गया। अब इस परावैद्युत पदार्थ में मतलब कि इस, इस परावैद्युत पदार्थ में मतलब कि ये कितना हम लोगों को धारिता को बढ़ाने या घटाने में जो हेल्प करेगा, है ना, मतलब उसके लिए हम लोग एक नियतांक का इस्तेमाल करते हैं जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, परावैद्युतांक बोलते हैं। इस परावैद्युत पदार्थ का एक नियतांक होता है जिसको हम लोग क्या नाम देते हैं, परावैद्युतांक। क्या बोलते हैं हम लोग, परावैद्युतांक। इस परावैद्युतांक को हम लोग क्या करते हैं, के अक्षर से प्रदर्शित करते हैं, के अक्षर से प्रदर्शित करते हैं। तो मैंने आप लोगों को परावैद्युत पदार्थ, विद्युत रोधी पदार्थ ही परावैद्युत पदार्थ है। यहाँ पे विद्युत रोधी पदार्थ बहुत टाइप के होते हैं जिसमें इस तरीके के घटनाएं भी नहीं होती है। कुछ ऐसे स्पेसिफिक पदार्थ होते हैं जैसे कांच होता है और बहुत सारे कुछ कुछ एग्जाम्पल्स है जिनका इस्तेमाल हम लोग क्या करते हैं, परावैद्युत पदार्थ के रूप में करते हैं, जहाँ पे ध्रुवण की घटना देखी जाती है। इस ध्रुवण की घटना में होता क्या है, भंजन होता है, सेपरेशन होता है धन आवेश और ऋण आवेशों का, ठीक है। क्या होता है, धन आवेश और ऋण आवेशों का। तो अभी अभी अब जब हम लोगों ने सूत्र लिखा, ठीक है, अभी जब हम लोगों ने सूत्र लिखा तो हम लोग क्या करते हैं, सी बराबर एप्सिलॉन नॉट ए बटे डी, ठीक है। मतलब कि दो समानांतर प्लेट संधारित्र के बीच में जब क्या भरी होती है, वायु भरी होती है, तो हम लोग वहां पे क्या कर रहे थे, इस तरीके से सूत्र लिख रहे थे। इसके पहले जैसे कि हम लोगों ने विद्युत विभव, विद्युत क्षेत्र और स्थिर विद्युत बल का जब सूत्र लिखा था तो वहां पर भी हम लोगों ने इसी तरीके से लिखा था, ठीक है। तो यहाँ पे जो एप्सिलॉन नॉट होता है ये क्या होती है, निर्वात की विद्युतशीलता होती है, निर्वात या वायु की, किसकी विद्युतशीलता होती है, निर्वात या वायु की विद्युतशीलता, विद्युतशीलता, ठीक है। जब हम यहाँ पे क्या करते हैं, जब हम लोग यहाँ पे परावैद्युत पदार्थ भर देते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे कौन एंट्री लेता है, फिर यहाँ पे एंट्री लेता है क्या, परावैद्युतांक एंट्री लेता है, K epsilon naught A by D, ठीक है। तो यहाँ पे के क्या है आपका, के जो है वो परावैद्युतांक है, ठीक है, परावैद्युतांक है। और यहाँ पर हम लोगों को एक मिल रहा है ये एप्सिलॉन नॉट के और एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। ये जो के और एप्सिलॉन नॉट है, ठीक है, इसको जो है हम लोग किससे प्रदर्शित करते हैं, एप्सिलॉन से प्रदर्शित करती है। ये जो एप्सिलॉन है वो क्या है, माध्यम की विद्युतशीलता, ठीक है, क्या है ये, माध्यम की विद्युतशीलता, इसका मतलब क्या हुआ कि जब दो समानांतर प्लेट संधारित्र के बीच में जब माध्यम होगा, ठीक है, मतलब कि दो चीजों के बीच में जब भी माध्यम होगा तब ये माध्यम की विद्युतशीलता जो है रोल में आएगी। और तब हम लोग क्या करते हैं, ये जो के होता है हमारा परावैद्युतांक, ये क्या होता है, माध्यम की विद्युतशीलता और निर्वात की विद्युतशीलता का क्या होता है, अनुपात होता है। ये परावैद्युतांक, ये के का मान भी हम लोगों को क्या, परावैद्युतांक का मान हम लोगों को प्रश्न में दिया होता है। जैसे कि संधारित्र के केस में परावैद्युतांक के बराबर जो है हो सकता है एक हो, दो हो, तीन हो, चार हो, पांच हो, इसी तरीके के कुछ मान आप लोगों को देखने के लिए मिलेंगे। जस्ट उदाहरण के लिए मैंने आप लोगों को बताया, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप लोग परावैद्युतांक को परिभाषित करना चाहो तो आप लोग परिभाषा लिख सकते हो कि माध्यम की विद्युतशीलता और निर्वात की विद्युतशीलता का जो अनुपात है वही आप लोगों का क्या कहलाता है, परावैद्युतांक कहलाता है, जो कि परावैद्युत पदार्थ का परावैद्युतांक होता है, ठीक है, परावैद्युत पदार्थ का परावैद्युतांक होता है। और यहाँ पर ये जो रिले, अब इसके बाद हम लोग ये देख लेते हैं कि हम लोगों को ये जो रिलेशन मिला था ना, एप्स, एप्सिलॉन बराबर के एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। तो इसको अगर मैं थोड़ा इलेबोरेट करके लिखूं तो ये क्या है, माध्यम की विद्युतशीलता, ठीक है, और ये क्या है, ये जो है आप लोगों की वायु की विद्युतशीलता है, ठीक है, एप्सिलॉन नॉट लिख देती हूँ, वायु की विद्युतशीलता। और जो हम लोगों ने इस, आ, मतलब विद्युत क्षेत्र का जो फॉर्मूला पढ़ा था तो वहां पे हम लोगों ने क्या पढ़ा था, सिग्मा बटे एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, सिग्मा बटे टू एप्सिलॉन नॉट, ऐसा हम लोगों ने सूत्र पढ़ा था। जब परावैद्युतांक उपस्थित हो तो वहां पे क्या हो जाता था, परावैद्युतांक के केस में सिग्मा बटे के एप्सिलॉन नॉट टू के एप्सिलॉन नॉट, ठीक है, तो मतलब के एप्सिलॉन नॉट का मल्टीप्लीकेशन मिलता था, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो कि ये जो विद्युत क्षेत्र है वो क्या है आप लोगों का, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है निर्वात की विद्युतशीलता से। किसकी, निर्वात की विद्युतशीलता से इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। तो इसके हिसाब से अगर हम लोगों को यहाँ पर विद्युत क्षेत्र का भी फॉर्मूला लिखना पड़ा, क्योंकि आप लोगों ने विद्युत क्षेत्र का फॉर्मूला देखा था, यहाँ पे ये आप लोगों का कैसा है, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, परावैद्युतांक का भी यहाँ पे इन्वर्स है, नीचे में लिख रहे हैं हम लोग, यहाँ लिख रहे हैं, नीचे में लिख रहे हैं। तो इस तरीके से अगर हम लोग, ये तो हम लोगों ने विद्युतशीलता के रूप में लिखा है, किसके फॉर्म में लिखा है, विद्युतशीलता के फॉर्म में लिखा है। ध्यान से सुनना, जनरली बच्चों को यहाँ पे समझ में नहीं आता है तो प्लीज ध्यान से सुनना, ठीक है। यहाँ पे क्या है, ये आपका विद्युत क्षेत्र यहाँ है और ये आप लोगों का कहाँ है, यहाँ है। तो आप लोग देख रहे हो व्युत्क्रम है, ये कैसा है, व्युत्क्रम है। तो जैसे कि हम लोगों ने ये रिलेशन लिखा था किसके लिए, माध्यम की विद्युतशीलता के लिए और वायु की विद्युतशीलता के लिए, तो उसी प्रकार से हम लोग क्या करेंगे, अगर हम लोग विद्युत क्षेत्र का रिलेशन लिखेंगे परावैद्युतांक के साथ तो क्या हो जाएगा, ये जस्ट हमारा उल्टा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ये वायु, वायु का विद्युत क्षेत्र अगर मान लो कि ऐसा जगह जहां पर हम लोग विद्युत क्षेत्र देख रहे हैं और उसमें माध्यम के रूप में क्या है, वायु है, ठीक है, वो, और अगर हम लोग इस नियतांक के साथ, परावैद्युतांक के साथ अगर इसका रिलेशन निकालें, मीडियम की विद्युतशीलता, माध्यम की विद्युतशीलता, ठीक है, तो ये रिलेशन हम लोगों को ऐसी मिलेगी जो रिलेशन हम लोगों ने यहाँ देखा वो, ठीक है, से ठीक इसी तरीके से जो हम लोगों ने संधारित्र देखा, तो संधारित्र के लिए हम लोगों ने क्या देखा, एप्सिलॉन नॉट ए। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हो कि संधारित्र के केस में जो है उल्टा है, विद्युत क्षेत्र से उल्टा है संधारित्र के केस में, डायरेक्टली है यहाँ पे, है ना, डायरेक्टली मतलब कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है यहाँ पे। तो अगर हम लोग जो है परावैद्युतांक के केस में लिखे तो ये क्या हो रहा है, एप्सिलॉन नॉट ए, ठीक है, सॉरी ये डी है, नीचे में डी आएगा, नीचे में डी, अरे नीचे में डी आएगा, इसको आप करेक्ट कर लेना, हम्म अब ठीक है यार, कोई नहीं, कभी कभी हो जाता है। सो, यहाँ पर अगर मैं ये वाला जो रिलेशन है अगर उसको मैं किसके लिए लिखूं, संधारित्र के लिए लिखूं, तो संधारित्र के लिए ये जो रिलेशन आएगा वो होगा क्या, संधारित्र की मतलब ये जो मतलब संधारित्र की जो धारिता, माध्यम के लिए जो धारिता है वो, और ये हो जाएगा आप लोगों का क्या, के गुना वायु के लिए जो धारिता है वो। इसका मतलब क्या हुआ, जो हम लोगों ने माध्यम का सूत्र लिखा यहाँ पे क्या लिखा, K epsilon naught A by D, ठीक, और यहाँ पे जो है क्या है, के मल्टीप्लाई बाई वायु की जो विद्युतशीलता है वो, ठीक है। वैसे ये याद रखने में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है, बट मैंने समझने के लिए आप लोगों को बता दिया ताकि अगर आप बुक में सेल्फ स्टडी करोगे तो वहां पे काम आए, और न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे तो ये रिलेशन आप लोगों को कॉमन सेंस से समझने होंगे, तो वहां पे आप लोगों को बहुत ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, क्योंकि अगर आप थ्योरी को ध्यान से पढ़ोगे तो ये सब आप लोगों को क्या होगा, ईजिली जो है समझ में आ जाना चाहिए, ठीक है, ईजिली समझ में आ जाना चाहिए। ओके, तो ये हम लोगों ने परावैद्युत पदार्थ, परावैद्युतांक के बारे में पूरी तरह से समझ लिया है, ठीक है। अब हम लोग ध्रुवण के बारे में भी और पूरी तरीके से समझ लेते हैं, क्योंकि मैंने आप लोगों को ध्रुवण के बारे में केवल और केवल क्या दिया था, इंट्रोडक्शन दिया था। अब मैं आप लोगों को इसके बारे में डिटेल बता देती हूँ, ठीक है। तो जो मतलब ध्रुवण हो रहा था, ठीक है, तो वो भी दो तरह के पदार्थों में होगा, एक ध्रुवित पदार्थ में, एक अध्रुवित पदार्थ में, ठीक है। परावैद्युत पदार्थ जो होते हैं दो तरह के होते हैं, एक ध्रुवित परावैद्युत पदार्थ होते हैं, ध्रुवित पदार्थ, और दूसरा क्या होगा, अध्रुवित, ठीक है, दूसरा क्या होगा, अध्रुवित पदार्थ, ठीक है। तो इन दो प्रकार के पदार्थों में क्या होगा, ध्रुवण की घटना होगी। क्या होगी, ध्रुवण की घटना होगी। तो जब ध्रुवीय पदार्थ में, ठीक है, ध्रुवीय पदार्थ में क्या होगा आप लोगों का, ध्रुवीय परावैद्युत पदार्थ का, ठीक है, ध्रुवीय परावैद्युत पदार्थ का ध्रुवण कैसे होता है इसको हम लोग समझेंगे, क्या अंतर है इसमें। और अगर अध्रुवीय परावैद्युत पदार्थ है, क्या है, अध्रुवीय परावैद्युत पदार्थ, अगर इसका ध्रुवण आप लोगों को देखना है तो वो कैसे करोगे, ठीक है। अगर इसका ध्रुवण आप लोगों को देखना है तो वो कैसे करोगे, तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि ध्रुवीय परावैद्युत पदार्थ दिखता कैसे है, ठीक है। तो ध्रुवीय परावैद्युत पदार्थ बिल्कुल इस तरीके से दिखेगा कि इसमें जो है ध्रुव तो होंगे, पर जो है ये जो ध्रुव है, ठीक है, इनके जो ध्रुव है धन और ऋण, ठीक है, इनके जो ध्रुव है धन और ऋण, ठीक है, ये जो है इधर उधर बिखरे हुए होंगे। कैसे हुएंगे, रैंडम होंगे, इधर उधर बिखरे हुए होंगे, मतलब इनकी कोई एक पर्टिकुलर दिशा नहीं होगी, एक दिशा में नहीं होंगे, जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, इनका जो मतलब कि ओ, मतलब कि ये जो ओवरऑल जो है ये सारा कुछ क्या होंगे, एक दूसरे को कैंसल आउट कर देंगे, ठीक है। पर जब हम लोग क्या करते हैं, इस ध्रुवीय परावैद्युत पदार्थ को, ठीक है, इस ध्रुवीय परावैद्युत पदार्थ को जब हम लोग क्या करते हैं, किसी विद्युत क्षेत्र में लेकर के जाते हैं, क्या करते हैं, जब हम किसी विद्युत क्षेत्र में लेकर के जाते हैं, जैसे कि हम लोग समानांतर प्लेट संधारित्र के बीच में क्या कर रहे थे, समानांतर प्लेट संधारित्र के बीच में हम लोग क्या कर रहे थे, परावैद्युत पदार्थ भर रहे थे इस तरीके से। तो इस तरीके से जब परावैद्युत पदार्थ हम भरे तो ये कहाँ गया, विद्युत क्षेत्र के बीच में गया, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, अगर विद्युत क्षेत्र के बीच में अगर लेकर के जाएंगे तो यहाँ पे ध्रुवण की घटना होगी, और जब यहाँ पे ध्रुवण की घटना घटित होगी तो होगा क्या कि यहाँ पर जो धन आवेश और ऋण आवेश जो ध्रुवित रूप में है, धन आवेश और ऋण आवेश जो कैसे हैं, ध्रुवित रूप में है, वो क्या हो जाएंगे, विद्युत क्षेत्र की दिशा में जो है अलाइंड हो जाएंगे, मतलब कि विद्युत क्षेत्र की दिशा में इस तरीके से हो जाएंगे, ठीक है, इस तरीके से व्यवस्थित हो जाएंगे जब हम लोग क्या करेंगे, विद्युत क्षेत्र में लेकर के जाएंगे। समझ में आया ध्रुवीय पदार्थ का ध्रुवण कैसे होता है? विद्युत क्षेत्र में लेकर के जाने के बाद ये जो है अलाइंड हो जाता है। पहले तो ध्रुवण ध्रुव थे, उसमें धन और ऋण आवेश थे, पर अलाइंड नहीं थे, है ना। अभी क्या हो गए, ये जो है ध्रुव जो है वो अलाइंड हो गए, ठीक है। अब अध्रुवीय पदार्थ में क्या होगा, अध्रुवीय पदार्थ जो है वो बिल्कुल इस तरीके से क्या होगा, उदासीन होगा। ये जो मैं अंदर डॉट बना के बता रही हूँ ये क्या है, उदासीन पदार्थ है, मतलब कि इसके धन और ऋण जो है ये बिल्कुल भी आवेशित नहीं है। पर जब हम लोग क्या करेंगे, इन उदासीन पदार्थों को क्या करेंगे, किसी विद्युत क्षेत्र के बीच में लेकर के जाएंगे। कहाँ लेकर के जाएंगे, किसी विद्युत क्षेत्र के बीच में लेकर के जाएंगे। तो जब ये विद्युत क्षेत्र के प्रभाव क्षेत्र में आएंगे तो यहाँ पर भी क्या होगा, यहाँ पर धन आवेश और ऋण आवेश का क्या होगा, सेपरेशन होगा, मतलब कि भंजन होगा। और भंजन के कारण ये जो है इस तरीके से इसके धन आवेश और ऋण आवेश क्या होंगे, इस तरीके से अलाइन होंगे। तो पहले तो वो इस तरीके से अलाइन हो जाएंगे, बाद में क्या होंगे, बाद में जो है ये मतलब कि मान लो कि ये कोई मतलब कि कोई पदार्थ है, ठीक है, ये क्या है, कोई पदार्थ है, इस तरीके से है, ठीक है। तो ये पदार्थ कैसे हो जाएंगे, ये पदार्थ ऐसे हो जाएंगे कि एक तरफ सारे ऋण आवेश और एक तरफ क्या हो जाएंगे, सारे के सारे धन आवेश जो है इस तरीके से हो जाएंगे। ऐसा ही हो रहा था जब हम लोग क्या कर रहे थे, इसको समानांतर प्लेट संधारित्र के बीच में रख रहे थे। जब हमारा ये समानांतर प्लेट संधारित्र क्या था, इस तरीके से क्या था, आवेशित था। ऐसा ही हो रहा था। सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पे डायग्राम में देखा था, ये देखो हो गया। चाहे ध्रुवीय पदार्थ हो चाहे अध्रुवीय पदार्थ हो, ध्रुवण के पश्चात होगा तो ऐसा ही होगा, होगा तो कैसा होगा, ऐसा ही होगा। चलो ठीक है भाई, कुछ एग्जाम्पल्स हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर जो है आ, मतलब कि आप लोगों के लिए एग्जाम्पल्स लेकर के आई हूँ। थोड़ा सा बताना चाहूँगी कि ध्रुवण को जो है अंग्रेजी में पोलराइजेशन बोलते हैं। जो अध्रुवित पदार्थ होता है उनको अनपोलराइज्ड बोलते हैं, जो ध्रुवित पदार्थ होता है उनको क्या बोलते हैं, पोलराइज्ड बोलते हैं। अब पोलराइजेशन के पश्चात मतलब कि ध्रुवण के पश्चात होता क्या है, ध्रुवण के पश्चात इनके जो आवेश है उनका क्या हो जाता है, सेपरेशन हो जाता है। तो आप लोग देख पा रहे हो कि जब अध्रुवित थे मतलब कि जब अनपोलराइज्ड थे तो इस तरीके से थे, अब जब पोलराइज्ड हो गए तो क्या हुआ, धन आवेश से आकर्षण के कारण यहाँ पर क्या हो गए, सारे ऋण आवेश जो है धन आवेश चालक प्लेट की तरफ आकर्षित होकर एक साइड इकट्ठे हो गए, सेपरेट हो गए। क्या हो गया इनका, सेपरेशन हो गया। इस तरीके से क्या हो गया, सेपरेशन हो गया। यहाँ पर भी देखो ये आप लोगों का आ, मतलब हाइड्रोजन आ, मतलब पानी का आइटम, आ, पानी का एटम दिया हुआ है एच टू ओ, ठीक है। अगर यहाँ पर क्या हुआ, देखो यहाँ पे क्या समझाया हुआ है, ये आपका जो धन आवेशित है ना, ये मान लो कि आपकी धन आवेशित प्लेट है, इधर क्या है आप लोगों की ऋण आवेशित प्लेट है। तो जो हमारा परावैद्युत पदार्थ है उसका जो धनात्मक ध्रुव है वो ऋण आवेशित प्लेट की तरफ और परावैद्युत पदार्थ का ऋणात्मक ध्रुव जो है वो धन आवेशित प्लेट की तरफ क्या हो जाएगा, सेपरेट हो जाएगा। मैंने पूरा आप लोगों को ध्रुवण जो है वो कंप्लीट समझा दिया है। अब हम लोग आज के लेक्चर का लास्ट टॉपिक करने वाले हैं। तो गाइस बिल्कुल आप लोगों को क्लास में बने रहना है। 10 मिनट्स मोर, 10 टू 15 मिनट्स में हम लोग अपना ये टॉपिक जो है वो कवर कर लेंगे, तो बिल्कुल कहीं जाने की जरूरत नहीं है भाई, एग्जाम्स पास में आ गए हैं, हाँ इतना आ, मतलब बिल्कुल टाइम नहीं है आप लोगों के पास। आपको करना क्या है, एकदम ध्यान से सुनना है। क्या करना है आप लोगों को, क्लास को एकदम ध्यान से सुनना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चंस आने ही है। टॉपिक का नाम क्या है, समानांतर प्लेट संधारित्र की धारिता। जब हम लोग क्या करें, आ, जब हम लोग क्या करें, इस टॉपिक को ही पहले समझा देती हूँ, पहले तो नाम को समझा देती हूँ। हमारे पास क्या है, एक समानांतर प्लेट संधारित्र है। इस समानांतर प्लेट संधारित्र के बीच में क्या करते हैं, जब हम आंशिक रूप से परावैद्युत पदार्थ भरते हैं, क्या करते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है ना, आंशिक रूप से हम लोग क्या करते हैं, माध्यम रखते हैं। ये माध्यम जो है वो क्या है, हमारा परावैद्युत पदार्थ ही है, ठीक। अब आंशिक रूप से हम लोगों ने परावैद्युत पदार्थ भर दिया। शेष माध्यम में हम लोगों का क्या है, शेष माध्यम में हम लोगों का एयर है, वायु है। ये क्या है, हम लोगों का परावैद्युत पदार्थ है। अब हमको करना क्या है, हम लोगों को इस कंडीशन में, इस केस में हम लोगों को इस संधारित्र की धारिता कैलकुलेट करनी है। बिल्कुल आता है, अगर आप बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हो तो डेरिवेशन आएगा, अगर आप exams, NEET exams, competitive exams की तैयारी कर रहे हो तो वहां पे आप लोगों को डेरिवेशन पूछा जाएगा। क्या पूछा जाएगा, डेरिवेशन पूछा जाएगा। तो जल्दी से फटाफट से हेडिंग डालो, टॉपिक नोट कर लो क्विकली, फटाफट से।
चलो, तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे हैं, ये हमारा क्या है, यहाँ पे धन आवेशित प्लेट है, ठीक है, ये क्या है हमारा ऋण आवेशित प्लेट, ये धन आवेशित प्लेट, ठीक। और हम लोग क्या करते थे, जो बीच की दूरी लेते थे वो क्या लेते थे, दूरी हम लोग डी लेते थे। पर क्योंकि अब हम लोगों ने यहाँ पे परावैद्युत पदार्थ भर दिया है तो इस परावैद्युत पदार्थ की भी कुछ ना कुछ मोटाई होगी, ठीक है। तो इस परावैद्युत पदार्थ की मोटाई को यहाँ पे मैं क्या ले रही हूँ, टी ले रही हूँ, ठीक है। तो हमको यहाँ पे बोला क्या है कि जो आंशिक माध्यम है, तो ये माध्यम क्या हो गया, ये माध्यम जो है इसकी मोटाई टी हो गई। और जहां पर माध्यम वायु है, शेष माध्यम, क्या शेष माध्यम, तो इस शेष माध्यम में क्या, तो इस शेष माध्यम की जो मोटाई होगी, है ना, इस शेष माध्यम की मोटाई होगी वो क्या होगी, हमारी जो कुल बीच की जो दूरी थी दोनों समानांतर प्लेट संधारित्र के बीच की दूरी वो क्या थी, डी थी, ठीक है। अब हम लोगों का जो शेष माध्यम है जहां पर वायु भरा हुआ है, ठीक है, इसकी मोटाई क्या हो जाएगी, है ना, वो हमारी हो जाएगी क्या, डी माइनस टी। इतना सभी को क्लियर है कि नहीं, डी माइनस टी कैसे हुआ, क्यों भाई सभी को क्लियर है? हाँ सभी को क्लियर है, ओके। अब हम लोगों ने क्या पढ़ा था, इसके अलावा हम लोगों ने ये देखा था कि इस प्लेट का जो विद्युत क्षेत्र होता है वो क्या होता है, आ, सिग्मा बटे टू एप्सिलॉन नॉट. और अच्छा विद्युत क्षेत्र जो होता है वो क्या होता है, सिग्मा बटे टू एप्सिलॉन नॉट. क्योंकि यहाँ पर हमारा परावैद्युतांक पदार्थ उपस्थित है तो ये क्या हो जाएगा, टू के एप्सिलॉन नॉट. क्या हो जाएगा, टू के एप्सिलॉन नॉट. और यहाँ पे जो हम लोगों का सेकंड वाला ऋण आवेशित जो प्लेट है इसका क्या हो जाएगा, सिग्मा बटे टू के एप्सिलॉन नॉट, ये भी हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर हम लोगों का क्या होगा, इस सतह का और इस सतह का पृष्ठीय आवेश घनत्व भी होगा। तो यहाँ पे हमारा जो पृष्ठीय आवेश घनत्व होगा क्या होगा, धन सिग्मा। यहाँ पे जो हमारा पृष्ठीय आवेश घनत्व होगा वो क्या होगा, ऋण सिग्मा। और हम लोगों ने क्या पढ़ा है, सिग्मा बराबर धन सिग्मा बराबर हम लोगों ने, मतलब हम लोगों ने क्या पढ़ा, सिग्मा बराबर, सिग्मा बराबर हम लोगों ने क्या पढ़ा, Q upon A, Q upon A. तो यहाँ पर अगर हम लोगों का धनात्मक प्लेट है, ठीक है, तो धनात्मक प्लेट का जो पृष्ठीय आवेश घनत्व होगा वो क्या होगा, धन क्यू बटे ए। क्या होगा, धन क्यू बटे ए। और ऋणात्मक प्लेट है तो वहां पे क्या हो जाएगा, ऋण क्यू बटे ए। तो ये तो किसका मान हो जाएगा, सिग्मा का मान हो जाएगा। किसका मान हो जाएगा, सिग्मा का मान हो जाएगा, ठीक, ओके। तो इसके पहले याद करो, जब हम लोगों ने इसके पहले क्या किया था, इसके पहले जब हम लोगों ने संधारित्र की धारिता कैलकुलेट करी थी, तो धारिता कैलकुलेट करने के लिए हम लोगों ने एक सूत्र का इस्तेमाल किया था। याद करो वो कौन सा सूत्र था, E बराबर V by D, यही सूत्र था, E बराबर V by D, ठीक है। और ये जो V था वो क्या था, समानांतर प्लेट का विभवांतर V A minus V B बराबर क्या था, E इंटू डी, यही था। इसी सूत्र का इस्तेमाल करके हम लोग क्या किए थे, जब वायु था माध्यम उस केस में हम लोगों ने जो है संधारित्र की धारिता कैलकुलेट करी थी। अब हमारे पास यहाँ पर आंशिक माध्यम है, ठीक है, अब हमारे पास आंशिक माध्यम है, ठीक है, तो ये तो एक होगा क्या दूरी टी होगा, दूसरी जो दूरी होगी क्या होगी, टी होगी। अब हम लोगों को क्या कैलकुलेट करना है, फिर से हम लोग संधारित्र की धारिता कैलकुलेट करेंगे। इतनी चीजें जो है फटाफट से नोट कर लो, देन मैं आगे आप लोगों को बताती हूँ। फटाफट से गाइस, फटाफट से नोट कर लो। चलो बस इसका ही इस्तेमाल करना है, जो ये मैंने आप लोगों को बताया इस चीज का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। चलो तो यहाँ पे लिख लेते हैं, क्या लिख लेते हैं, जो संधारित्र के प्लेट के बीच का विभवांतर, क्या संधारित्र के, संधारित्र के प्लेटों के बीच, प्लेटों के बीच विभवांतर, विभवांतर V A minus V B, इस बार क्या होगा, बराबर दो अलग अलग तरह की मोटाइयां हैं, एक बार जो है हमारे पास माध्यम की मोटाई है और दूसरी बार क्या है हमारे पास वायु की मोटाई है, ठीक है। क्या है हमारे पास, एक बार माध्यम की मोटाई है और दूसरी बार क्या है, वायु की मोटाई है, ठीक। तो जब हमारे पास वायु की मोटाई है तो वहां पर हम लोग विद्युत क्षेत्र का कौन सा सूत्र इस्तेमाल करेंगे, अम, विद्युत क्षेत्र का हम लोग सूत्र इस्तेमाल करेंगे। ये जो है हम लोगों ने पढ़ा था कि संधारित्र, हाँ एक बार मैं फिर से आप लोगों को यहाँ पे बता देती हूँ कि ये तो दोनों प्लेट का था। अब दोनों प्लेट के बीच में, दोनों प्लेट के बीच में यहाँ पर आप लोगों को पहले सूत्र बता देती हूँ कि जब वायु है माध्यम, ठीक है, जब वायु है माध्यम तो उस केस में हमारा विद्युत क्षेत्र क्या हो जाएगा, क्यू बटे एप्सिलॉन ए हो जाएगा जब वायु है, ठीक है। अब जब क्या है, परावैद्युतांक माध्यम है, ठीक है, जब क्या है माध्यम है, तो माध्यम के केस में हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पर क्यू बटे के एप्सिलॉन नॉट ए हो जाएगा, ठीक है, क्यू बटे के एप्सिलॉन नॉट ए, क्योंकि यहाँ पर हम लोगों का प्लेट के बीच में हम लोग क्या पढ़े थे, सिग्मा बटे एप्सिलॉन नॉट या फिर Q upon epsilon naught A पढ़े थे, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हमारा मिस हो गया था, इसको भी ध्यान कर लो, इसका इस्तेमाल हम लोगों को करना है। वापस से आ जाते हैं, हम किसकी बात कर रहे थे, हम लोगों को संधारित्र की धारिता कैलकुलेट करनी है, तो उसके लिए हम लोगों को क्या चाहिए, संधारित्र के प्लेटों के बीच का विभवांतर V A minus V B बराबर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर जो बीच का विद्युत क्षेत्र है उसको हम लोग क्या करेंगे, बीच की दूरियों से गुणा करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, दो प्रकार की दूरी है। कैसी दूरी है हमारे पास, दो प्रकार की दूरी है। बिल्कुल हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पर, क्या लिखेंगे, एक तो जो है पहले हम लोग लिख लेते हैं बिना माध्यम वायु वाली, ठीक है, वायु वाला, ठीक है, E इंटू डी वायु वाला, ठीक है, ये जस्ट समझाने के लिए लिख रही हूँ, ऐसा एग्जाम में नहीं लिखना है। प्लस क्या हो जाएगा, E इंटू डी माध्यम वाला। ये मैंने जस्ट आप लोगों को समझाने के लिए लिखा है, बार बार बोल रही हूँ, ध्यान से सुनना, ठीक है, कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे समझाने के लिए लिख दिया है, ठीक है। इसको कैसे लिख सकते हो आप लोग, V A minus V B बराबर आप लोगों का क्या हो जाएगा, वायु वाले में Q बटे एप्सिलॉन नॉट ए, और यहाँ पे वायु वाले की जो दूरी थी वो क्या थी, D माइनस टी। इतना समझ में आया कि नहीं? अगर ये अगर क्लियर होगा तो आगे आप लोगों को एकदम डेरिवेशन इजी है। ये लाइन अगर क्लियर हो जाएगी तो आगे का डेरिवेशन इजी है। समझ में आया? जल्दी से कमेंट्स करके बताओ मुझे, क्लियर है? ये क्या है, वायु वाला, वायु वाली दूरी यही थी ना। अब हम क्या लिखेंगे, माध्यम वाली दूरी लिखेंगे। तो माध्यम वाले में सबसे पहले Q बटे के एप्सिलॉन नॉट ए, ठीक है। अब इसकी दूरी कितनी थी, मोटाई जो थी वो कितनी थी, टी थी, हम लोगों ने टी मोटाई लिया था, ठीक है। अब इसको आगे सॉल्व करो, डेरिवेशन को सॉल्व कर लेते हैं तो क्या हो जाएगा। चलो यहाँ पे मैं यहाँ पे ही नीचे ही सॉल्व कर देती हूँ, ठीक है, नीचे सॉल्व कर देती हूँ। क्या होगा, सबसे पहले तो Q बटे एप्सिलॉन नॉट ए जो है वो हमारा क्या निकल जाएगा, कॉमन निकल जाएगा, ठीक है। क्या निकल जाएगा, कॉमन निकल जाएगा। यहाँ अंदर ब्रैकेट में हमारे पास बचेगा d माइनस टी प्लस एक बटे के, ठीक है, ये हमारे पास बच जाएगा। अब क्या हो जाएगा, अब नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, ये क्या है, विभवांतर V A minus V B, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगा, Q upon epsilon naught A, अच्छा यहाँ पे T मिस हो गया, ठीक है, T लिख लो, T मिस हो गया, T बाई के होगा, है ना। यहाँ पे क्या करेंगे हम, D ऐसा ही रहेगा, माइनस टी हम लोग कॉमन निकाल लेंगे, ठीक है, माइनस टी कॉमन निकालेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन माइनस वन बाई के, ठीक है, वन माइनस वन बाई के, कुछ नहीं किया है हम लोगों ने, माइनस कॉमन निकाला है। ये क्या है हमारा, V A minus V B, क्या है हमारा, V A minus V B, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे, अब यहाँ पे ये जो हमारा आया है, ठीक है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको फिर से Q बटे V A minus V B बराबर क्या लिख सकते हैं हम लोग, क्या लिख सकते हैं, है ना। इसको इधर पक्षांतर कर दिया मैंने, इसको इधर पक्षांतर कर दिया, ठीक है। पक्षांतर करके जैसे पिछली बार किया था, ये हो जाएगा क्या, एप्सिलॉन नॉट ए बटे में आ जाएगा क्या, d माइनस टी एक माइनस एक बटे के, ठीक है। अब ये क्या है, ये हमारा जो है वो किसके बराबर है, धारिता के ही बराबर है। तो धारिता बराबर क्या हो जाएगी यहाँ पे, आंशिक माध्यम के लिए धारिता बराबर एप्सिलॉन नॉट ए बटे में क्या हो जाएगा, डी माइनस टी एक माइनस एक बटे के। ये क्या है, अगर आंशिक माध्यम है और बाकी माध्यम में क्या है, शेष माध्यम में वायु उपस्थित है, तो इस केस में आप लोगों की संधारित्र की धारिता का सूत्र हो जाएगा। ठीक है, सभी को क्लियर है? मैं बिल्कुल साइड हो जा रही हूँ, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फटाफट से। अगर ये वाली लाइन अगर आप लोगों को क्लियर हो गई होगी तो बिल्कुल आप लोगों को पूरा डेरिवेशन जो है एकदम क्लियर समझ में आ जाएगा, कुछ भी नहीं रखा है। अब मैं बिल्कुल आप लोगों को क्या करती हूँ, बस आ, मतलब बिल्कुल समराइज कर देती हूँ, समराइज कर देती हूँ। जैसे कि सबसे पहले हम लोगों ने धारिता का सूत्र निकाला क्या, आप सबसे पहले देखो, सबसे पहले आज हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा, Q बराबर CV, ठीक है, यहाँ से हम लोगों को C बराबर क्या मिला, Q बटे V या फिर Q बटे V A minus V B, ठीक है। तो धारिता का हम लोगों ने क्या क्या सूत्र निकाला, जब वायु का केस था तो एप्सिलॉन नॉट ए बटे डी मिला, जब परावैद्युतांक माध्यम रखा तब वहां पर क्या मिला, अगर पूरे में परावैद्युतांक माध्यम भरा हुआ है तो ये क्या हो जाएगा, K epsilon naught A by D, ठीक है, पूरे में अगर भरा हुआ है। अगर आंशिक रूप से भरा हुआ है, आंशिक रूप से भरा हुआ है तो वहां पे क्या हो जाएगा, एप्सिलॉन नॉट ए बटे डी माइनस टी एक माइनस एक बटे के, ठीक है। तो ये आंशिक वाला भी क्वेश्चन आता है और ये वाला भी क्वेश्चन आता है, तो बिल्कुल आप लोगों को न्यूमेरिकल्स के लिए तैयार रहना है। जितने भी धारिता के सूत्र आज हम लोगों ने डराइव करे सारे मैंने आप लोगों को समराइज करके लिख दिए हैं, ठीक है। संधारित्रों का संयोजन, ठीक है, संधारित्रों का संयोजन। अब अभी तक हमने जब संधारित्र की बात पढ़ी है ना, संधारित्र के बारे में जब हम लोगों ने पढ़ा तो वहां पर केवल और केवल हम लोगों ने संधारित्र क्या होता है, क्यों होता है, क्यों उसका इस्तेमाल करते हैं, क्यों बनाते हैं हम, तो इस तरीके से हम लोगों ने एक संधारित्र को दो समानांतर प्लेट जो है, इस तरीके से दो समानांतर प्लेट्स के लिए हम लोगों ने पढ़ा, ठीक है। अब हम लोगों ने जब संधारित्र का सिद्धांत पढ़ा था, याद करो संधारित्र का सिद्धांत, तो वहां पर हम लोगों ने ये बात भी समझा था कि संधारित्र की आकृति में परिवर्तन किए बिना हम लोग क्या कर सकते हैं, संधारित्र की जो धारिता है, जो C epsilon naught A by D, इसका मान हम लोग क्या कर सकते हैं, बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं। यही क्या कहला रहा था, संधारित्र का सिद्धांत कहला रहा था। तो बिल्कुल यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, जब हम लोगों को इसकी धारिता को बढ़ाना या घटाना होगा तो उसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, संधारित्रों का संयोजन कर सकते हैं। और संधारित्र का संयोजन हम दो प्रकार से करेंगे। कितने प्रकार से करेंगे बेटा, दो प्रकार से, ठीक है। नोट्स वगैरह सब अच्छे से बनाना, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, सुपर इंपॉर्टेंट हॉट टॉपिक है यार, हॉट टॉपिक, ये एग्जाम में आना ही आना है। संधारित्र के संयोजन से रिलेटेड आपके थ्योरी एग्जाम में भी आएंगे, और अगर आप कंपटीशन एग्जाम नीट का तैयारी कर रहे हो तो I am sure वहां पे आप लोगों को क्या न्यूमेरिकल जो है वो पूछेगा ही पूछेगा, ठीक है, ओके। चलो तो भाई संयोजन में मैंने आप लोगों को बताया दो तरह से हम लोग क्या करेंगे, संधारित्र का संयोजन करेंगे। तो एक जो संयोजन होता है उसको हम लोग कहते हैं श्रेणी, यानी कि श्रृंखला, सीरीज में श्रेणी संयोजन, श्रेणी क्रम कहते हैं इसको, ठीक है। और दूसरा जो होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, समानांतर या फिर समांतर, समांतर क्रम संयोजन, ठीक है। क्या है ये? समांतर क्रम संयोजन। इसको श्रेणी, श्रृंखला, सीरीज अंग्रेजी में इसको बोलते हैं सीरीज कनेक्शन, इसको बोलते हैं क्या, पैरेलल कनेक्शन। वैसे आप लोगों ने कक्षा दसवीं, कक्षा दसवीं में जब आप लोगों ने विद्युत वाला चैप्टर पढ़ा होगा, वहां पर आप लोगों ने संयोजन पढ़ा था, वहां पर आप लोग प्रतिरोधों का संयोजन पढ़े थे, श्रेणी क्रम संयोजन, समानांतर क्रम संयोजन आप लोगों के वापस से आएगा, ट्वेल्थ में भी आएगा जब आप लोग विद्युत धारा वाला चैप्टर पढ़ोगे। फिलहाल जो सेकंड चैप्टर है यहाँ पर श्रेणी क्रम और समानांतर क्रम संयोजन आप पढ़ रहे हो। तो श्रेणी क्रम का मतलब क्या होता है और समानांतर क्रम का मतलब क्या होता है ये मैं आप लोगों को समझाने जा रही हूँ, तो बिल्कुल आप लोगों को ध्यान से सुनना है, ठीक है। ये देखो, ये क्या लिया हमने, एक तार लिया, ये जो व्हाइट कलर है ये मैंने आप लोगों के लिए यहाँ पे क्या लिया है, बिल्कुल तार लिया है, व्हाइट कलर का तार। और हम लोग यहाँ पे क्या कर लेते हैं, यहाँ पे हम लोग सोर्स ले लेते हैं, बैटरी ले लेते हैं। ये जो ग्रीन कलर से मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रही हूँ वो क्या है, एक बैटरी है। जय देखो, पहले मैं समझा रही हूँ कि श्रेणी क्रम क्या होता है और समानांतर क्रम क्या होता है, फिर हम लोग संधारित्र को क्या करेंगे, श्रेणी क्रम और समानांतर क्रम में जोड़ेंगे। तो बिल्कुल ध्यान से देखते जाओ। ये हमारा क्या है, बल्ब है, ये हमारा क्या है, बल्ब है, ठीक है। अब यहाँ पे ये जो हमारा बल्ब है इसको हम लोगों ने क्या कर लिया है, श्रेणी क्रम में जोड़ लिया है। तो श्रेणी क्रम होता क्या है, इसको आप लोग यहाँ पर बल्ब को अगर ध्यान से देखोगे तो आप लोगों को समझ में आएगा, ठीक है। आपके पास क्या है, दो बल्ब है। इस दो बल्ब को जलाने के लिए आप लोगों ने क्या लगाई हुई है, यहाँ पे बैटरी लगाई हुई है, ठीक है। बल्ब को जब एक के बाद एक क्रम से, एक के बाद एक अगर क्रम से आप इस तरीके से जोड़ोगे तो वो क्या कहलाता है, श्रेणी क्रम कहलाता है। क्या कहलाता है, श्रेणी क्रम कहलाता है। यहाँ पर कैसे जुड़ा हुआ है, एक के बाद एक। जैसे कि आप लोग ऐसे लाइन से हाथ पकड़ के अगर लाइन से, मतलब कि आपका एक फ्रेंड जो है, मतलब कि यहाँ पर मान लो कि अंजलि है, अंजलि ने किसका हाथ पकड़ा हुआ है, ममता का हाथ पकड़ा हुआ है। ममता ने क्या पक-, ममता ने क्या किया है, ममता ने जो है नंदिनी का हाथ पकड़ा हुआ है। तो इस तरीके से प्लस, मतलब कि left right left right hands जो हैं आपके। अब जाहिर सी बात है कि मान लो कि मैं अंजलि हूँ, अंजलि के बाद कौन खड़ी है, ममता खड़ी है। तो ममता क्या करेगी, मेरा जो राइट हैंड है, मैं अंजलि हूँ, ममता जो है अपने लेफ्ट हैंड से मेरा राइट हैंड पकड़ेगी, ठीक है। तो इसी तरीके से हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, हमारे पास जो ये एक संधारित्र था, इस संधारित्र को अगर हम लोग इस तरीके से एक के बाद एक क्रम में जोड़ेंगे तो वो जो है वो सीरीज श्रृंखला श्रेणी क्रम कहलाता है। और समानांतर क्रम की जब हम लोग बात करें तो यहाँ पर भी एक वायर ले लिया मैंने, यहाँ पर भी क्या किया, एक वायर ले लिया मैंने, ठीक है।
और यहाँ पर भी मैंने क्या कर दी, यहाँ पर एक बैटरी कनेक्ट कर दी। यहाँ पर भी भाई हम लोगों को इसको क्या करना होगा, संधारित्र को चार्ज करना होगा, तो उसके लिए हम लोगों ने यहाँ पे बैटरी कनेक्ट कर दिया मान लो, ठीक है। अब ये जो है मैं पहले आप लोगों को श्रेणी क्रम क्या होता है, समानांतर क्रम क्या होता है, ये मैं पहले समझा रही हूँ। यहाँ पे मैंने एक बल्ब लगा दिया, क्या कर दिया, यहाँ पे एक बल्ब लगा दिया, ये क्रम समझा रही हूँ, ठीक है। क्या समझा रही हूँ अभी, श्रेणी क्रम और समानांतर क्रम संयोजन समझा रही हूँ। इसके बाद मैं आप लोगों को धारिता का श्रेणी क्रम और समानांतर क्रम कैसे होता है, संधारित्र का कैसे होता है, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगी। अब यहाँ क्या है, अब यहाँ क्या है, ये देखो, मतलब कि जैसे कि ये क्या हो गया, आगे पीछे आगे पीछे, जैसे कि अंजलि मान लो, अंजलि मैं हूँ, ओके, अंजलि मैं हूँ और मेरे सामने ममता खड़ी है, ठीक है। तो मैं मान लो कि ऐसे अगर पकड़ूंगी, मतलब उसका भी फेस सामने की तरफ होगा, ठीक है। तो मेरा राइट हैंड ममता के राइट हैंड में, मेरा लेफ्ट हैंड ममता के लेफ्ट हैंड में, तो राइट राइट में लेफ्ट लेफ्ट में, राइट राइट में लेफ्ट लेफ्ट में, ऐसे अगर कनेक्ट हुआ तो वो क्या कनेक्शन कहलाएगा, समानांतर क्रम कनेक्शन कहलाएगा, ठीक है। तो जस्ट मैंने आप लोगों को ये संयोजन क्या होता है, संयोजन क्रम क्या होता है, ये मैंने आप लोगों को समझाया। अब हम बात करेंगे जो एक संधारित्र हम लोगों ने पढ़ा है, इस संधारित्र में अगर इसी तरीके से हम लोगों ने और बहुत सारे संधारित्र लिए, C one, C two, C three, इनको जब हम लोग श्रेणी क्रम संयोजन और समानांतर क्रम संयोजन में जोड़ेंगे तो कैसा होगा, ये हम लोग अभी देखेंगे। सभी को समझ में आ रहा है, क्लियर है सभी को? देखो अभी आप लोग संधारित्र के लिए पढ़ रहे हो, आगे चल के आप लोग प्रतिरोध के लिए पढ़ोगे, प्रतिरोध पढ़ने के बाद और आगे आप लोग प्रेरकत्व के लिए भी पढ़ सकते हो, ठीक है। तो प्लीज आप लोगों को बिल्कुल इन क्रमों को ध्यान में रखना है। चलो ठीक है, ओके। तो भाई अब हम बात कर रहे हैं किसके, संधारित्र के संयोजन की, जिसमें हम श्रेणी संयोजन क्या होता है, समानांतर क्रम संयोजन क्या होता है, ये ऑलरेडी सीख चुके हैं। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, मान लो कम से कम यहाँ पर क्या करते हैं हम लोग तीन संधारित्र ले लेते हैं। क्या कर लेते हैं, तीन संधारित्र ले लेते हैं। तो ये देखो मैंने ये तीन संधारित्र लिया हुआ है, ये तीन सम-, समानांतर प्लेट संधारित्र हैं, ये प्लस और ये माइनस। जल्दी से फटाफट से कॉपी में आप लोगों को सारे डायग्राम बनाने हैं। अगर पांचवी बार भी आप मेरे से पढ़ रहे हो या फिर इस टॉपिक को आप पहले से पढ़ चुके हो तो भी आप लोगों को करना है, पहली बार पढ़ रहे हो तो भी आप लोगों को करना है। तो भाई हर बार आप लोगों को डायग्राम बनाने हैं, ठीक है। सो ये यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये आप लोगों का C1, ये C2 और ये क्या हो गया आप लोगों का C3। अब इसको हम लोगों को क्या करना है, श्रेणी में जोड़ना है। तो श्रेणी में मैंने आप लोगों को जैसे जोड़ने बताया था, एक के बाद एक, ऐसे हम लोगों ने क्या कर दिया, इस तरीके से जोड़ दिया, ठीक है। ये क्या हो गया आप लोगों का श्रेणी क्रम संयोजन। अब यहाँ पर आप लोग देख रहे हो समानांतर प्लेट संधारित्र है, जो तीन संधारित्र को हम लोगों ने इस श्रेणी और समानांतर में जोड़ा है, ठीक। तो यहाँ पर जो आवेश है ये क्या है, प्लस क्यू, ये क्या है, माइनस क्यू, यहाँ पे फिर से प्लस क्यू और माइनस क्यू, ये क्या हो गया प्लस क्यू और ये क्या हो गया माइनस क्यू, क्योंकि हम लोगों ने क्या किया यहाँ पर आवेश आवेशित किया इसको। इसको आवेशित करने के लिए जाहिर सी बात है कि कोई ना कोई बैटरी आप लगा सकते हो, इस तरीके से बैटरी लगा करके भी दिखा सकते हो यहाँ पर, ठीक है, इस तरीके से ये आपकी बैटरी है और बिना बैटरी लगाए भी दिखा सकते हो। ठीक है, फिलहाल मैं बिना बैटरी लगाए दिखा रही हूँ आपको, जो है केवल और केवल संधारित्र के संयोजन को, क्योंकि अभी समझना है, पूरे विद्युत परिपथ को नहीं समझना है। जब आप लोग विद्युत परिपथ जब न्यूमेरिकल करोगे तो वहां पे आपको समझ में आ जाएगा। जल्दी से फटाफट डायग्राम ड्रॉ कर लिए क्विकली एकदम। अब मेरे को इसके विभव विभवांतर के बारे में कौन बताएगा, जल्दी से फटाफट गाइस कमेंट्स करो, कौन बताएगा मेरे को। यहाँ पर जो हमारा सी वन संधारित्र है, मैं उसमें विभव क्या हो सकता है, सी टू में, सी थ्री में क्या हो सकता है, विभव विभवांतर के बारे में क्या होगा, जल्दी से बताओ। देखो यहाँ पे हम लोगों का जो संयोजन है, हम लोगों ने श्रेणी क्रम सीरीज में जोड़ा है। ठीक है, तो मान लो कि इनके सापेक्ष जो कुल विभव है, जो मैं बैटरी से सप्लाई कर रही हूँ, ये कुल विभव जो है मान लो कि क्या है, वी है। तो सबसे पहले आप लोग मेरे को ये बताओ कि इस मतलब C one, C two, C three इनके सापेक्ष विभव अलग-अलग होंगे या एक समान होंगे। आवेश हम लोगों ने सब में क्या लिया है, एक समान लिया है। ठीक है, तो देखो ध्यान दो यहाँ पे, ध्यान दो यहाँ पे आवेश क्या रहेंगे, सारे संधारित्र में एक समान रहेगा, और जो विभव है वो क्या रहेंगे, हर संधारित्र में जो विभव है वो अलग-अलग रहेंगे, इसका मतलब विभवांतर भी अलग-अलग होगा। ठीक है, तो यहाँ पे मैं ये जो है विभवांतर वी ए ले रही हूँ, ये वी बी ले रही हूँ। ठीक है, ये वी ए नहीं, वी वन वी टू ले लेते हैं, ज्यादा ईजी रहेगा। ठीक है, ये वी वन ले लिया, ये मैंने वी टू ले लिया, ये वी वन, ये वी टू हो गया, ये वी थ्री. अब यहाँ पे मैंने वी टू समान क्यों लिया है, क्योंकि ये समझ जाना कि यहाँ पर ये दोनों जो है सीरीज में यहाँ पर श्रेणी में जुड़े हुए हैं, इनका विभव जो है वो समान होगा, और इस सी वन का जो विभवांतर है वो क्या होगा आप लोगों का, V one minus V two. ठीक है, क्या होगा ये सी वन का विभवांतर, मतलब इसका जो होगा वो क्या है, V one minus V two है। ठीक, इसी तरीके से यहाँ पे क्या लिया मैंने, क्योंकि देखो यहाँ पर क्या है, श्रेणी क्रम संयोजन है, यहाँ पर आप लोगों का जो विभव है वो क्या होगा, समान होगा, इसलिए मैंने वी टू लिया। ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर वी थ्री होगा और यहाँ पे क्या होगा, वी फोर होगा। ठीक है, सो यहाँ पर इसके सापेक्ष जो विभवांतर है सेकंड वाले संधारित्र में, ये क्या हो जाएगा आप लोगों का, V two minus V three, और थर्ड वाले का जो थर्ड वाला जो संधारित्र है इसका जो विभवांतर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, V three minus V four. और अगर मैं इस पूरे की बात करूं, मतलब तीनों को मिला करके, तो यहाँ पर विभवांतर हो जाएगा क्या, V one minus V four. पूरे का विभवांतर क्या हो जाएगा, V one minus V four. ठीक है, देखो अब यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया, श्रेणी में जोड़ दिया, ठीक, जोड़ लिया श्रेणी में। इस तरीके से हमारा क्या हो गया, श्रेणी क्रम संयोजन हो गया। डायग्राम हम लोगों ने सीख लिया है। ठीक है, अब कॉम्बिनेशन तो हम लोगों ने सीख लिया, हमको करना क्या है, अब हम लोगों को इन, इनके श्रेणी क्रम संयोजन की धारिता कैलकुलेट करनी है। तो धारिता भी कैलकुलेट कर लेंगे कि यहाँ पर जो कुल धारिता है वो कितनी होगी। वैसे मैं आप लोगों को यहाँ पर बता देती हूँ कि इसकी कुल धारिता जो आएगी, निकल के आएगी, वो कितनी आएगी। बिल्कुल यहाँ पे बॉक्स बना करके लिख लो, C one plus C two plus C three. ये हम लोग करेंगे, अभी कैलकुलेट करेंगे। पहले, पहले हम लोग समानांतर क्रम संयोजन को भी समझ लेते हैं, दोनों में कंपैरिजन कर लेते हैं, तुलना कर लेते हैं। तुलना करने से हमेशा क्या होता है, चीजें हमको क्लियर, क्लियर होती है और लंबे समय तक याद रहती है। ठीक है, ये हो गया हमारा श्रेणी क्रम संयोजन, यहाँ पे हमारा क्या हो गया ये, एक मिनट, एक मिनट बेटा, एक मिनट, ये आप लोग रुक जाओ अभी, ये रुक जाओ अभी, इतना नोट कर लो, ठीक है। यहाँ पे हम लोगों ने क्या किया है, डायग्राम पहले बना लो, मैं फॉर्मूला आप लोगों को लिखा दूंगी, ठीक है, फॉर्मूला मैं आप लोगों को लिखा दूंगी, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था वहां पे, उल्टा हो गया था, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों का जब श्रेणी क्रम संयोजन होगा तो यहाँ पे आप लोगों का जो फॉर्मूला निकल के आएगा वो एक बटे सी बराबर एक बटे सी वन प्लस एक बटे सी टू प्लस एक बटे सी थ्री, ये निकल के आएगा। तो वो आप मिटा दो, वो क्रॉस कर दो, आप कैंसिल कर दो और ये नोट कर लो, ठीक है। ये आप लोगों का श्रेणी क्रम संयोजन का इस तरीके से आप लोगों का तुल्य धारिता के लिए, यहाँ पे ये जो सी है वो क्या है, इन तीनों संधारित्रों की तुल्य धारिता है, तो इसका जो है आप लोगों को ये सूत्र निकल के आएगा, डराइव करेंगे। क्लियर है सभी को, समझ में आ गया? ओके ग्रेट। अब हम बात करते हैं समानांतर क्रम संयोजन की, ठीक है। तो समानांतर क्रम संयोजन के लिए मैंने आप लोगों को डायग्राम बनाना सिखाया है। यहाँ पर मैं आप लोगों को बिल्कुल आ, मतलब क्लियरली पूरा पूरा डिटेल में डायग्राम बना के समझा रही हूँ, ठीक है। देखो सबसे पहले इसकी धारिता सी वन, सी टू और ये क्या हो गया सी थ्री, ठीक है, ओके। अब इनको हम लोग क्या करेंगे, आवेशित करेंगे। तो जब आवेशित करेंगे, ठीक है, ये समानांतर प्लेट संधारित्र है, यहाँ पर जो आपका आवेश होगा पहले वाले संधारित्र का प्लस क्यू वन, इधर माइनस क्यू वन, और यहाँ पे याद रखना है, यहाँ पे हमारे विभव विभव थे वो अलग अलग थे और आवेश जो है श्रेणी क्रम में तीनों तीनों संधारित्र में आवेश समान थे। जब हम लोग क्या करते हैं, समानांतर क्रम संयोजन करते हैं, तो यहाँ पे विभव समान होता है इन तीनों के सापेक्ष जो विभव है, क्योंकि जब हम लोग इसको आवेशित करेंगे, जब इसको ऊर्जा संचित करने के लिए इसको चार्ज करेंगे, तो यहाँ पे जो हम लोग विभव लगाएंगे तो तीनों के सापेक्ष जब भी समानांतर क्रम में कोई चीज जुड़ती है तो वहां पे विभव समान होता है और आवेश अलग अलग होता है। इसलिए जब हम लोग क्या करेंगे, आवेशित करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पे Q2 प्लस Q2 और यहाँ पे माइनस क्यू टू आवेश हो जाएगा दूसरे वाले संधारित्र में, और तीसरे वाले संधारित्र में क्या ले लेते हैं, प्लस क्यू थ्री और ये माइनस क्यू थ्री, और इसको चलो धन आवेशित कर दो एक साइड, एक साइड ऋण आवेशित कर दिए। अब इनको अगर हम लोग क्या करें, इनको अगर हम आ, किससे जोड़े, ये जोड़ दिया मैंने यहाँ पे इसको जो है समानांतर क्रम में, ठीक है, ये क्या किया मैंने, समानांतर क्रम में जोड़ दिया, ठीक है, समानांतर क्रम में जोड़ दिया तो सारे वाले के पहले हिस्से एक तरफ, सारे वाले के दूसरे हिस्से क्या है दूसरी तरफ, ये V A minus V B, ठीक है, सॉरी ये बी है, ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, ठीक है, दो साइड है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, टर्मिनल बोलते हैं, ठीक है, ए और बी टर्मिनल, ठीक है, टर्मिनल सीरा, सीरा, सीरा को क्या बोलते हैं हम लोग अंग्रेजी में, टर्मिनल बोलते हैं। जनरली मैं टर्मिनल वर्ड यूज करूंगी तो आप लोगों को ध्यान रखना है। ये आप लोगों का क्या हो गया, समानांतर क्रम संयोजन हो गया।
अब इसमें हम लोगों को समझना क्या है, समझना ये है कि मान लो कि ये आपका वी ए और वी बी है, तो यहाँ पर V बराबर V A minus V B जो है सारे संधारित्र के सापेक्ष विभवांतर होगा। क्या होगा यहाँ पे इसका सारे सापेक्ष जो है विभवांतर V बराबर V A minus V होगा, क्योंकि यहाँ पे एक सिरा A टर्मिनल, दूसरा सिरा B टर्मिनल, यहाँ पे आपका विभव क्या है वी ए है, यहाँ पे क्या है वी बी है, इन दोनों के बीच का मतलब कि इन सारे संधारित्र के बीच का जो विभवांतर है वो क्या हो गया V A minus V B. तो ये मैंने आप लोगों को पूरा पूरा क्या पढ़ा दिया, श्रेणी क्रम संयोजन और समानांतर क्रम संयोजन मैंने आप लोगों को पूरा बता दिया, ठीक है। अब हम लोगों को यहाँ पर समानांतर क्रम संयोजन में भी क्या करना है, सापेक्ष जो तुल्य धारिता है, इन तीनों की जो तुल्य धारिता है वो हम लोगों को निकालनी होगी। तो तुल्य धारिता जब हम लोग निकालेंगे तो अभी कैलकुलेशन करके मैं बताऊंगी, पर फॉर्मूला आप लिख लो, बिल्कुल इस तरीके से डायग्राम बना लो अपनी कॉपी में, है ना, आजू बाजू में बना लो, कंपैरिजन करते बनेगा। ये हमेशा के लिए आप लोग अपना नोट्स जो है बिल्कुल सुरक्षित रखना, अच्छे से नोट कर लेना। जल्दी से हम लोग क्विकली आगे बढ़ेंगे, फटाफट से नोट कर लो। श्रेणी क्रम समानांतर क्रम का हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर श्रेणी क्रम और समानांतर क्रम का हम लोग यहाँ पर डेरिवेशन करेंगे। क्या करेंगे बेटा, डेरिवेशन। तो जल्दी से फटाफट नोट कर लो भाई, नोट कर लिए, स्टार्ट करें डेरिवेशन। चलो तो भाई सबसे पहले हम यहाँ पर श्रेणी क्रम संयोजन का यहाँ पर हम लोग डेरिवेशन देखेंगे। फटाफट से डायग्राम क्विकली, इतना डिटेल डायग्राम अब बनाने की जरूरत नहीं है, समझाने के लिए मैंने आप लोगों को संयोजन में बता दिया। ये C1 है, ये C2 है, ये क्या है C3 है, तीनों के सापेक्ष जो आवेश है वो क्या है, तीनों का आवेश जो है वो Q है, क्योंकि यहाँ पर जो आवेश जो जा रहा है वो Q आवेश जा रहा है। इनके बीच का विभवांतर V1 माइनस V2, यहाँ पर क्या है V2 माइनस V3, ठीक है, और यहाँ पर क्या है V3 माइनस V4, और यहाँ पर जो कुल विभवांतर है, कुल विभवांतर ये क्या है आप लोगों का V बराबर V माइनस V4, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे कि हम लोगों ने संधारित्र बराबर संधारित्र के लिए क्या पढ़ा था, Q बराबर CV, यहाँ से हम लोगों को क्या मिलेगा C बराबर Q बाई V, क्या मिलेगा C बराबर Q बाई V, ठीक है। अब हम लोगों को तीनों संधारित्र के लिए यहाँ पर लिखना है, तीनों संधारित्र के लिए क्या क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा आपका क्या C1 बराबर, ठीक है, Q आवेश तो समान है, Q बटे क्या हो जाएगा V1 माइनस V2, होगा कि नहीं होगा भाई, देख रहे हो ध्यान से, C1 बराबर Q बटे V1 माइनस V2। ठीक इसी तरीके से क्या होगा C2 बराबर Q बटे क्या हो जाएगा Q बटे V2 माइनस V3, है कि नहीं, और यहाँ पे ये क्या हो जाएगा C3 बराबर Q बटे V three minus V four. तो ये क्या निकालिया हम लोगों ने, तीनों संधारित्र के लिए जो धारिता है Q बराबर सी वी, जहां से C बराबर Q बटे V, तो ये इस रूप में मैंने जो है यहाँ पर सूत्र निकाल लिया। अब हमको करना क्या है, श्रेणी क्रम संयोजन है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मान लो कि मेरे को मान लो मान लो कि मेरे को क्या चाहिए, मेरे को यहाँ पर मतलब इन सब की कुल धारिता चाहिए, ठीक है, इसकी जो तुल्य धारिता अगर मेरे को चाहिए तो उसके लिए करना क्या होगा, मेरे को करना क्या होगा, देखते हैं क्या करना होगा हम लोग को। ध्यान से देखो यहाँ पर क्या करना होगा। अगर हमको क्या चाहिए, तुल्य धारिता चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्या है, आवेश जो है, आवेश जो है वो क्या है, एक समान है, ठीक है, धारिता अलग अलग है। ये आपकी क्या हो गई, तीनों की धारिता हो गई। और यहाँ पर हम लोग जो विभवांतर करेंगे इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, इसका हम लोग योग कर सकते हैं, मतलब कि जो हमारा यहाँ पे कुल विभव है, कुल विभव, विभव मतलब कि विभव यहाँ पे लिख सकते हैं, ये जो कुल विभव है वो क्या हो सकता है, V1 one minus V four बराबर आप लोगों का V1 one minus V two plus V two minus V three plus V three minus V four, ठीक है। तो ये हम लोगों का क्या निकल जाएगा, कुल विभवांतर, कुल विभवांतर यहाँ से हम लोगों का निकल जाएगा, निकल सकता है, ठीक है। हम लोगों ने यहाँ पर क्या धारिता के रूप में रख दिया है, ठीक है। यहाँ से हम लोगों को V1 one minus V two बराबर Q बटे C one, V two minus V three बराबर Q बटे सी टू, और यहाँ पे क्या हो जाएगा V three minus V four बराबर Q बटे सी थ्री, है ना। ये हम लोगों को मिल गया। और यहाँ पर से हम लोगों को क्या मिल जाएगा, ये यहाँ से कुल विभव बराबर V बराबर क्या मिल जाएगा, Q बटे C, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, ये जो है विभव, मतलब हम लोगों को यहाँ पर कुल विभवांतर तीनों संधारित्र के सापेक्ष चाहिए, तो हम लोगों ने क्या किया, जोड़ दिया। तो ये वाला जो इक्वेशन है यहाँ पर मैं सारी वैल्यूज रख रही हूँ, ठीक है। पहले चलो एक काम करते हैं, दोबारा लिख लेते हैं, V one minus V two plus V two minus V three plus V three minus V four, ठीक है। अब क्या करूंगी, इनका जो पूरा मान है वो सारा मान यहाँ पे रख दूंगी। तो ये क्या हो जाएगा यहाँ पर Q बटे C बराबर Q बटे C one plus Q बटे C two plus Q बटे सी थ्री। एकदम आसान, एकदम आसान। क्यों भाई, है कि नहीं एकदम आसान? हाँ, जल्दी से कमेंट्स करके बताओ, फटाफट कमेंट्स करके बताओ, एकदम आसान है। अब मेरे को बताओ यहाँ पे क्या हो रहा है भाई, क्या कॉमन निकलेगा, जल्दी फटाफट सारे बच्चे, मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, फटाफट से Q कॉमन निकल जाएगा यहाँ पर, Q कॉमन निकल जाएगा और क्या हो जाएगा यहाँ पे, Q कॉमन निकल के ये जो है वो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या बचेगा, एक बटे सी बराबर एक बटे सी वन प्लस एक बटे सी टू प्लस एक बटे सी थ्री। ये क्या निकल गया भाई हमारा? श्रेणी क्रम संयोजन में संधारित्र की तुल्य धारिता के लिए सूत्र निकल गया। ये हमारा क्या है यहाँ पर? तुल्य धारिता है। तुल्य धारिता को हम लोग इक्विवेलेंट भी बोलते हैं, इसलिए सी तुल्य बराबर हम लोग जो है सी इक्विवेलेंट भी लिखते हैं, ठीक है। सी तुल्य बराबर क्या लिखते हैं? सी इक्विवेलेंट भी लिखते हैं इस तरीके से। ओके ग्रेट, बहुत बढ़िया। श्रेणी क्रम संयोजन का हमारा यहाँ पर जो डेरिवेशन है वो कंप्लीट हो गया। फटाफट से थोड़ा थ्योरी देख लेते हैं। श्रेणी संयोजन में सभी संधारित्र के प्लेटों पर आवेश क्या होते हैं? समान होते हैं तथा विभवांतर क्या होते हैं? विभवांतर हमारे क्या थे? अलग अलग थे। विभवांतर कैसे थे? अलग अलग थे। आवेश कैसे थे? समान थे। श्रेणी संयोजन में जुड़े संधारित्र की प्लेटों के मध्य विभवांतर उनकी धारिता के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इसका मतलब क्या हो गया? V1 माइनस वी फोर जो है, सारे प्लेटों के बीच का जो विभवांतर है वो क्या है? उसकी धारिता के धारिता के व्युत्क्रमानुपाती का मतलब क्या हो गया? ये यहाँ पर टोटल Q है, धारित तुल्य धारिता कितनी हो गई? C यहाँ पे तुल्य धारिता हो गई, ठीक है। C जो है यहाँ पे क्या हो जाएगी? तुल्य धारिता हो गई। यहाँ पर जो प्लेटों के बीच का जो विभवांतर है V1 माइनस वी फोर वो क्या है? समानुपाती है इस तुल्य धारिता के, जो हम लोगों का श्रेणी क्रम संयोजन में निकल के आ रहा है, ठीक है। ये कहाँ से मिला हम लोगों को? ये यहाँ से मिल रहा है। देखो है कि नहीं, विभवांतर जो है यहाँ पर धारिता के आ, जो है व्युत्क्रमानुपाती है। यहाँ पर जब हम लोग तुल्य धारिता निकालेंगे तो वहां पर भी ऐसा ही होगा। ओके, फटाफट से नोट कर लिया भाई, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो वरना फटाफट। ओके ओके, सो समानांतर क्रम संयोजन की अब हम बात करते हैं। डायग्राम तो मैंने आप लोगों को बता ही दिया है, फटाफट बना लो। ये जो है आपका क्या हो गया? समानांतर क्रम संयोजन हो गया, ठीक है। ये आपका ए टर्मिनल हो गया, सिरा ए, ये सिरा क्या हो गया? बी हो गया, ठीक। यहाँ पर ये हमारी क्या है? ये हमारी धारिता है, ये है हमारा सी वन, ये सी टू और ये क्या है हमारा सी थ्री। क्लियर दिख रहा है कि नहीं? फिर से लिख दूं क्या? लिख देती हूँ। ये यहाँ पे इसको थोड़ा सा ऐसा लिख देते हैं, सी वन, सी टू और ये क्या हो गया? सी थ्री हो गया, ठीक। अब आवेश के वितरण के बारे में बताओ जल्दी फटाफट। मैंने बताया ना, यहाँ पर क्या होगा? Q1 आवेश होगा, यहाँ पर Q2, यहाँ पर Q3। तो तीनों संधारित्र में अलग अलग आवेश होंगे, पर यहाँ पर जो विभवांतर होगा V बराबर वो क्या होगा? V A minus V B, विभवांतर V A V A minus V B होगा, ठीक है। अब हम लोगों को मान लो कि इसके लिए संधारित्र की धारिता का तुल्य धारिता का अगर सूत्र निकालना है, देखो भाई क्या समान है, विभव तो समान है, अलग क्या है यहाँ पर, आवेश अलग है। Q1, Q2, Q3, मतलब कि यहाँ पर कुल आवेश हम लोग कितना दे रहे होंगे, यहाँ पे कुल आवेश हम लोग Q दे रहे होंगे, तो हम लोगों को यहाँ पर जो है तीनों संधारित्र समानांतर क्रम में जुड़े होने के कारण वहां पर क्या हो रहे हैं, आवेश अलग अलग हो जा रहे हैं, किंतु परंतु विभवांतर जो है वो क्या है, समान है। इसका मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा, Q बराबर Q1 plus Q2 plus Q3। अब हम लोगों को जो धारिता का सूत्र मैंने अभी अभी आप लोगों को बताया है ना, धारिता का सूत्र मैंने अभी अभी आप लोगों को क्या बताया था, Q बराबर CV, ठीक है, Q बराबर CV। तो यहां से हमारा क्या हो जाएगा, Q1 बराबर C1V, Q2 बराबर C2V और Q3 बराबर C3V, ये हो जाएगा। ठीक है, अब करना क्या है, ये वाले इक्वेशन में हम लोगों को यहाँ पे वैल्यू रख देना है, रख दो वैल्यू, क्या हो जाएगा, Q बराबर Q1 plus Q2 plus Q3। तो यहाँ पे सबसे पहले तो ये CV हो जाएगा, CV बराबर C1V plus C2V plus C3V, क्योंकि विभव समान है, समानांतर क्रम संयोजन में क्या बेटा, विभव समान है। ठीक है, तो विभव समान होने की वजह से यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये विभव जो है वो कॉमन निकल जाएगा, कॉमन निकल के कट जाएगा। जल्दी से फटाफट मेरे से पहले नोट कर लो कॉपी में, जितनी बार डेरिवेशन करोगे उतनी बार अच्छा है। ये v कट गया, C बराबर C1 plus C2 plus C3, ये हमारा क्या आ गया, समानांतर क्रम संयोजन में, समानांतर क्रम संयोजन में हम लोगों की तुल्य धारिता का सूत्र आ गया। मतलब कि यहाँ पर जो हम लोगों का C तुल्य है, ठीक है, C तुल्य है, जाहिर सी बात है, देखो तीन धारिता यहाँ पे सीधे सीधे जुड़ रही है, मतलब कि यहाँ पे क्या हो रही है, तुल्य धारिता जो है वो क्या हो रही है, बढ़ रही है समानांतर क्रम संयोजन में। और इसके पहले हम लोगों ने जो श्रेणी क्रम संयोजन था, ये हम लोग अब यहाँ पर अगर आप न्यूमेरिकल वैल्यू दो तीन चार रख के सॉल्व करोगे ना, तो यहाँ पर देखोगे कि जो तुल्य धारिता होती है वो क्या होती है, घटती है। श्रेणी क्रम संयोजन में जो संधारित्र की धारिता है वो क्या होती है, घटती है। तो अगर हम लोगों को आकृति में परिवर्तन किए बिना संधारित्र की धारिता को अगर हम लोगों को कम करना है तो उसको हम लोग क्या करेंगे, श्रेणी क्रम संयोजन में जोड़ देंगे। और अगर हम लोगों को तुल्य धारिता को बढ़ाना है तो उसको हम लोग क्या करेंगे, समानांतर क्रम संयोजन में जोड़ देंगे। क्या करेंगे, समानांतर क्रम संयोजन में जोड़ देंगे संधारित्र को। ठीक है, आगे पढ़ोगे प्रतिरोध वाला, जस्ट उल्टा होगा वहां पे, उसको भी मैं आप लोगों को सिखाऊंगी। फिलहाल अभी इतना ही ध्यान रखना। थ्योरी जल्दी से नोट कर लो, क्या लिखा है भाई, समानांतर क्रम संयोजन में प्रत्येक धारिता संधारित्र की प्लेटों के मध्य विभवांतर समान, मतलब कि क्या होता है, V होता है, और आवेश अलग अलग होता है, मतलब Q1, Q2, Q3 हम लोगों ने देखा। ठीक है, उनकी धारिताओं का अनुपात में क्या हो जाता है, धारिताओं के अंदर मतलब सारी धारिताओं में बट जाता है। ठीक है, उनकी धारिता का अनुपात कैसा है, जैसे C1, C2, C3 का जो भी मान है उसके अनुसार क्या हो जाएगा, बट जाएगा, वो उसके अनुसार बट जाएगा। समानांतर क्रम संयोजन में संधारित्रों की जो तुल्य धारिता होती है प्रत्येक संधारित्र की अलग अलग धारिताओं के योग के बराबर होती है। मतलब यहाँ पे जो C तुल्य धारिता है वो क्या है आप लोगों का, ए, C1 क्या है? C one plus C two plus C three, मतलब तीनों धारिताओं का योग है, ठीक है, ओके, योग के बराबर है। चलो, तो यहाँ पे आप लोगों का श्रेणी क्रम संयोजन और समानांतर क्रम संयोजन पूरा होता है, ठीक है। फटाफट से सभी को क्लियर है कि नहीं, जल्दी से मैसेज करके मुझे बता दो। रिलेटेड न्यूमेरिकल्स हम लोग करेंगे, कल करेंगे स्थिर विद्युत विभव तथा धारिता के जितने भी न्यूमेरिकल क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर टॉपिक से रिलेटेड एक एक दो दो क्वेश्चंस जो हैं वो हम लोग करेंगे। तो कल सभी को पढ़ के आना है, ठीक है, कल सभी को पढ़ के अच्छे से पढ़ के आना है और न्यूमेरिकल जो है फटाफट से करना है। आप लोग कोऑपरेट करोगे तो मैं कम टाइम में ज्यादा न्यूमेरिकल करवा पाऊंगी, एकदम क्लियर बोल रही हूँ, ठीक है। आप लोग कोऑपरेट करोगे तो कम टाइम में मैं ज्यादा न्यूमेरिकल करवा पाऊंगी। यहाँ पे जैसे ये जो तुल्य धारिता का हम लोगों का श्रेणी क्रम का निकला, एक बार फिर से यहाँ पे लिख देती हूँ, एक बटे सी वन प्लस एक बटे सी टू प्लस एक बटे सी थ्री, ये हम लोगों का श्रेणी क्रम में आया। कब आया? श्रेणी में। और समानांतर में क्या आया? समानांतर में, समानांतर में सी तुल्य धारिता बराबर क्या हो गया? C one plus C two plus C three. अब भाई हम लोग इस्तेमाल जो कर रहे हैं संधारित्र का, उसको क्या कर रहे हैं? ऊर्जा को संचित करने के लिए कर रहे हैं इस्तेमाल। क्या कर रहे हैं? संचित करने के लिए, ऊर्जा को संचित करने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। तो क्या होगा, जल्दी से फटाफट से कुछ अगर जानते हो तो कमेंट करके बताओ। हाँ भाई, संधारित्र में संचित ऊर्जा क्या होगी? संधारित्र का इस्तेमाल हम लोग करते हैं ऊर्जा को संचित करने के लिए, ये तो भाई हमको पता है। चलो ठीक है, अब देखो जाहिर सी बात है कि जो हम लोग संधारित्र का इस्तेमाल करते हैं वहां पे क्या होते हैं, दो चालक प्लेट होते हैं, ठीक है, दो चालक प्लेट होते हैं। और इन चालक प्लेट के संधारित्र मतलब इन चालक प्लेट की धारिता हम लोगों ने पढ़ा था Q बराबर CV, जहां से हम लोगों को मिला था। ये हमारा क्या है, यहाँ पर हमारा एक संधारित्र है। हम लोग क्या करते हैं, इस, इस संधारित्र को क्या करते हैं, आवेशित करने के लिए हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, Q आवेश देते हैं, ठीक है, विभवांतर लगाते हैं, जिसकी वजह से क्या करते हैं, यहाँ पर विभवांतर लगाते हैं, बैटरी लगाते हैं, बैटरी की सहायता से इसको चार्ज करते हैं, Q आवेश देते हैं, जिसकी वजह से क्या होती है, ऊर्जा जो है यहाँ पे संचित होती है। क्या होती है यहाँ पे, ऊर्जा जो है वो संचित होती है, ठीक है। अब यहाँ पे जो संचित ऊर्जा है वो कैसी ऊर्जा है, स्थितिज ऊर्जा। अभी अभी हम लोगों ने स्थिर विद्युत विभव पढ़ा था, स्थिर विद्युत विभव में हम लोगों ने विद्युत स्थितिज ऊर्जा के बारे में पढ़ा था। क्या पढ़ा था हम लोगों ने, विद्युत स्थितिज ऊर्जा के बारे में पढ़ा था यू, ठीक है। और ये भी हम लोगों ने पढ़ा था कि यहाँ पर एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लेकर के जाने के लिए क्या करना पड़ता है, कुछ कार्य करना पड़ता है। जो किया गया कार्य है वही हमारी क्या कहलाती है, विद्युत स्थितिज ऊर्जा कहलाती है। और ये किया गया कार्य या फिर जो स्थितिज ऊर्जा होती है वो क्या होती है, वो आवेश तथा इन दोनों संधारित्र के प्लेटों के बीच विभवांतर के बराबर होती है। किसके बराबर होती है, विभवांतर के बराबर होती है। तो यहाँ पे जो संधारित्र में संचित ऊर्जा है ये यू, यू बराबर ठीक है, ये हम लोग जो कार्य का हम लोगों ने निकाला था स्थिर विद्युत विभव में क्यू वी, ठीक है, और वहां से हम लोग यहाँ पर संधारित्र के लिए जो संचित ऊर्जा है इसका हम लोग कैलकुलेशन अभी देखते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोगों ने क्या किया, यहाँ पर क्यू आवेश दिया जिसकी वजह से यहाँ पर V1 और V2 विभवांतर, मान लो कि यहाँ पर क्या हो जाएगा V1 माइनस V2 क्या हो गया, दोनों संधारित्र के बीच का विभवांतर, और विभव क्या हो गया यहाँ पर V। ठीक है, विभव जो है आ, मतलब पहले प्लेट का V1 दूसरे प्लेट का V2, दोनों के प्लेट का विभवांतर क्या हो गया V1 minus V2, V1 minus V2 बराबर V, V1 minus V2 बराबर क्या हो गया V। ठीक है, अब इस तरीके से अगर हम लोग क्या करेंगे, बहुत सारे संधारित्रों को अगर हम लोग जोड़ेंगे तो जाहिर सी बात है, या फिर हम लोग बहुत सारे चालक प्लेट को जोड़ेंगे तो क्या होगा, यहाँ पर हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, माध्य विभव निकालना पड़ेगा सारे चालक प्लेटों का या फिर बहुत सारे संधारित्र का। तो जो माध्य विभव है, ठीक है, माध्य विभव वो क्या हो जाएगा आप लोगों का, जब भी हम लोगों को माध्य इस तरीके से निकालना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, प्रारंभिक प्लस अंतिम बटे दो। ठीक है, तो यहाँ पे प्रारंभिक विभव तो क्या हो जाएगा शून्य, क्योंकि जब हम लोग आवेश देना शुरू करते हैं उसके जस्ट पहले जो है विभव क्या रहेगा शून्य, अंतिम विभव क्या रहेगा वी रहेगा, और कुल विभव, अंतिम कुल विभव क्या रहेगा वी रहेगा, और यहाँ पर जो है ब, मतलब बटे में क्या हो जाएगा दो। अब अगर हम लोग माध्य विभव की बात करें, ठीक है, तो इस तरीके से बहुत सारे संधारित्र या बहुत सारे चालक प्लेट को अगर हम लोग इस तरीके से संधारित्र को जोड़ देते हैं तो वहां पर माध्य विभव हमारा क्या हो गया V one V one by two, क्या हो गया माध्य विभव V one V by sorry V by two, क्या लिखा है मैंने यहाँ पे माध्य विभव वी बाई टू। ठीक, अब ये तो हम लोगों ने कॉन्सेप्ट पहले ही पढ़ रखा है, ये वाला कॉन्सेप्ट हम लोगों ने क्या किया है पहले ही पढ़ रखा है। ठीक, अब यहाँ से मतलब कि जो संधारित्र में संचित ऊर्जा अगर हम लोगों को कैलकुलेट करनी है किसी एक संधारित्र के लिए, ठीक है, तो एक संधारित्र के लिए या फिर मतलब बहुत सारे चालक प्लेट को अगर हम लोगों ने लगा दिया, वहां पर अगर हम लोगों को कैलकुलेट करना है तो क्या हो जाएगा, ये हमारा ये आवेश, आवेश गुणा माध्य विभव, क्या हो जाएगा ये आवेश गुणा माध्य विभव। ठीक है, तो यहाँ पे आवेश मान लो क्या है कैपिटल क्यू, ठीक है, कैपिटल क्यू हम लोग संधारित्र में लेते हुए आ रहे हैं। माध्य विभव हमारा क्या है क्यू वी बाई टू, तो इसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं एक बटे दो क्यू वी। ठीक है, तो ये जो है हम लोगों की, जैसे हम लोगों ने चालक की धारिता कैलकुलेट किया था, यहाँ पर अगर हम लोग बहुत सारे चालक प्लेट लेते हैं तो उसके लिए हम लोगों ने माध्य विभव कैलकुलेट कर लिया। अब बहुत सारे चालक प्लेट ही तो क्या है संधारित्र है, एक प्लस एक माइनस, तो यहाँ पर हम लोगों को स्थितिज ऊर्जा, संधारित्र में जो संधित संचित ऊर्जा, बहुत सारे चालक प्लेट के कारण जो संचित ऊर्जा है वो इस तरीके से क्या निकल गई, एक बटे दो क्यू वी निकल गई। क्या निकल गई, यू बराबर एक बटे दो क्यू वी।
ठीक, अब यहाँ पर क्यू वी आवेश और विभव के रूप में है, ठीक है, आवेश और विभव के रूप में है, और वैसे भी हम लोगों को पता है क्या, क्यू बराबर सी वी, ठीक है, क्यू बराबर सी वी। अब इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, आ, जैसे कि क्यू वी वहां पे है, ठीक है, अब इसको हम लोग वी बराबर, वी बराबर क्या लिख सकते हैं, क्यू बटे सी लिख सकते हैं ना, वी बराबर क्या लिख सकते हैं, क्यू बटे सी। तो एक बार ना हम लोग क्यू के जगह में सी वी रख देंगे, एक बार क्या करेंगे, क्यू के जगह एक बार, पहली बार में हम लोग क्यू के जगह सी वी रख देंगे, दूसरी बार में हम लोग क्या करेंगे, इस वी के जगह में क्यू रख देंगे। तो देखते हैं क्या आएगा। तो जब मैं अगर यहाँ पे करती क्या हूँ, अगर मैं यहाँ पर देखो यहाँ पे ही बाजू में कर देती हूँ क्योंकि साथ में करूँगी तो आप लोगों को यहाँ पे ध्यान रहेगा। यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, ये क्यू के जगह सी वी रख रही हूँ, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, एक बटे दो सी वी का वर्ग। ये क्या हो गया, संचित ऊर्जा का दूसरा रूप हो गया, ठीक है। जब मैंने क्या किया, Q बराबर सी वी रख दिया। अब मैं करूंगी क्या, ये वाले में V के जगह में Q बाई सी रखूंगी, ठीक है। चलो तो यहाँ पे V के जगह में अगर क्या करूंगी, Q बाई सी, V के जगह में एक बटे दो Q का वर्ग बटे C, ठीक है। तो ये क्या हो गया, स्थितिज ऊर्जा, संधारित्र में संचित ऊर्जा का तीसरा रूप हो गया। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको लिख लो, एक साथ लिख लो। एक बटे दो क्यू का वर्ग बटे सी बराबर एक बटे दो सी वी का वर्ग बराबर क्या है, एक, एक बटे दो क्यू वी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप लोगों का जो है संचित ऊर्जा का सूत्र है, ये संचित ऊर्जा का सूत्र है, ठीक है। ये तो हम लोगों ने चालक प्लेट के आधार पर निकाला, ठीक है, संधारित्र की संचित ऊर्जा चालक के प्लेट्स के आधार पर निकाला, माध्य विभव निकाल करके निकाला। अगर मान लो कि इसी तरीके से मान लो कि संधारित्र जो है श्रेणी क्रम में जुड़े हैं और समानांतर क्रम में जुड़े हुए हैं, ठीक है, तो वहां पर आप लोगों का क्या हो जाएगा, अगर श्रेणी क्रम में जुड़े हैं, ठीक है, श्रेणी क्रम में जुड़े हैं तो वहां पे क्या हो जाएगा, U बराबर एक बटे दो क्यू का वर्ग बटे सी वन प्लस एक बटे दो क्यू का वर्ग बटे सी टू प्लस एक बटे दो क्यू का वर्ग बटे सी थ्री। कोई सा भी फॉर्मूला ले लो जहां पे संधारित्र उपस्थित है, ये सी वन और सी टू, अगर सी वन वी वन इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, या फिर क्या हो सकता है, एक बटे दो सी वन वी का वर्ग बराबर एक बट प्लस एक बटे दो सी टू वी का वर्ग प्लस एक बटे दो सी थ्री वी का वर्ग, ठीक है। इस तरीके से मैंने मान लो कि तीन संधारित्र को श्रेणी क्रम में जोड़ लिया है, तो संधारित्र की संचित ऊर्जा के लिए मान लो मेरे को सूत्र लिखना है तो मैं ऐसे लिख सकती हूँ, ठीक है, ऐसे लिख सकती हूँ। अब सेम समानांतर क्रम में अगर लिखना है, समानांतर क्रम में अगर हम लोगों को लिखना है तो वहां पे क्या हो जाएगा, ओके, ठीक है, तो यहाँ पे ना आ, ये जो है ये वाला आप लोगों का किसके लिए है, श्रेणी क्रम के लिए है, ये वाला आप लोगों का किसके लिए है, समानांतर क्रम के लिए। अब ये समानांतर क्रम के लिए क्यों है, क्योंकि हम लोगों को क्या ध्यान में रखना है कि यहाँ पर जो है आ, मतलब आ, हम लोग इस तरीके से जब मान रखेंगे तो वैसे दोनों का सेम ही आएगा लगभग, ठीक है, परंतु यहाँ पे इसको हम लोग समानांतर क्रम के लिए इसलिए ले रहे हैं क्योंकि समानांतर क्रम में क्या होता है, समानांतर क्रम में हमारा जो है विभव समान होता है, ठीक है, क्या समान होता है हमारा समानांतर क्रम के केस में, विभव समान होता है, इसलिए जो ये वाला फॉर्मूला है उसको हम लोग किसके लिए ले सकते हैं, समानांतर क्रम के लिए ले सकते हैं। ये कहाँ गया हमारा, ये ये वाला देख लो, क्योंकि क्या है यहाँ पर सभी के सापेक्ष जो विभव समान है तो हम लोगों ने क्या कर लिया, वी, वी का वर्ग वाला फॉर्मूला यहाँ पर ले लिया, ठीक है। ये अब, अब ये वाला जो Q का वर्ग वाला जो हम लोगों ने फॉर्मूला लिया है तो इसको हम लोगों ने श्रेणी के लिए क्यों लिया है, क्योंकि देखो हम लोगों ने जब श्रेणी क्रम में जोड़ा है तो यहाँ पर क्या था हमारा सभी के सापेक्ष Q समान था, सभी के सापेक्ष क्या था, Q समान था, इसलिए हम लोगों ने क्या करा यहाँ पर ये वाला सूत्र जो है इसको श्रेणी क्रम के लिए और ये वाला सूत्र समानांतर क्रम के लिए, तो ये संधारित्र में संचित ऊर्जा निकल गई, ठीक है, क्या निकल गई संधारित्र में, आ, मतलब चालक, अभी तो हम लोग चालक की धारिता के कारण बहुत सारे चालक प्लेट को कंसिडर करके Q बराबर CV से निकाले, कौन से फॉर्मूला का इस्तेमाल किए, Q बराबर CV और ये जो कार्य है, है ना, प्लेटों के बीच, है ना, चालक प्लेटों के मध्य अगर हम लोग क्या करते हैं एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक के किसी बिंदु आवेश को लेकर के जा रहे थे तो उसके लिए किया गया कार्य हमारा स्थिर विद्युत विभव में ये निकल रहा था, इसकी सहायता से हम लोगों ने ज्ञात किया, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, जो संधारित्र है हमारा, ठीक है, फिर से समझा रही हूँ, संधारित्र अभी तक हम लोगों ने चालक प्लेट लिया था, यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ संधारित्र ले रही हूँ, तो संधारित्र के बीच का जो विभवांतर है वो क्या हो गया, V A minus V B बराबर क्या हो गया, वी हो गया। यहाँ पर आवेश क्या हो गए, क्यू हो गए, प्लस क्यू, और यहाँ पे क्या हो गए, माइनस क्यू, ठीक है, क्या हो गए, माइनस क्यू हो गए। हम्म, हाँ भाई, तो यहाँ पर ये जो है वो V A minus V B, अब इनके बीच मान लो हम लोग क्या कर रहे हैं, किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक के किसी क्या कर रहे हैं, क्यू आवेश को ए बिंदु से बी बिंदु तक के लेकर के जा रहे हैं, ठीक है। इसके लिए जो किया गया कार्य होगा W बराबर वो क्या होगा, क्यू वी होगा, है ना, V A minus V B, मतलब विभवांतर दोनों के बीच का, ये हम लोगों ने पढ़ा था, ठीक है। और यहाँ पे क्या होगा, ये Q बाई सी होगा, क्योंकि हमारे पास रिलेशन क्या है, Q बराबर सी वी हमारे पास रिलेशन है, तो V बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास, Q बाई सी हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, एक टेस्ट चार्ज ले रहे हैं, छोटा सा परीक्षण आवेश, जिसको हम लोग क्या कर रहे हैं, एक संधारित्र के बीच में एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक के लेके जा रहे हैं, जिसके लिए किया गया कार्य हमारा क्या होगा, ये Q इंटू विभवांतर, Q इंटू विभवांतर, और यहाँ पे जो विभवांतर है वो स्मॉल q बटे C होगा, मतलब कि ये जो संधारित्र की धारिता है उसके बराबर। अब क्या करूंगी मैं, V A minus V B का ये जो मान है उसको मैं यहाँ पर रख दूंगी, ठीक है। यहाँ पर जब हम लोग इस तरीके से कार्य लेंगे, ठीक है, तो इसको हम लोगों को डी क्यू करना पड़ेगा। डी क्यू क्यों? क्योंकि हम लोग छोटे से चार्ज को लेकर के जाएंगे, स्मॉल चार्ज को, ठीक है। क्या करेंगे, छोटे से स्मॉल चार्ज को लेकर के जाएंगे, तो उसके लिए जो कार्य है वो भी हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, छोटा सा कार्य करना पड़ेगा। तो ये यहाँ पे क्या हो गया, डी क्यू, और यहाँ पे मैं विभवांतर का मान रखूंगी तो ये क्या हो जाएगा, क्यू सी। अब अगर मेरे को इस पूरे संधारित्र में जो किया गया कार्य, मतलब इस पूरे संधारित्र की अगर संचित ऊर्जा निकल जाएगी, किया गया कार्य, मतलब कि हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर, यहाँ पे हम करेंगे क्या, समाकलन, ठीक है, क्या करेंगे, समाकलन। तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, पूरे संधारित्र में आवेशों को एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाने के लिए किया गया कार्य, मतलब कि संधारित्र की संचित ऊर्जा निकल जाएगी। राइट साइड में हमारा क्या है, इसका हम लोग समाकलन करेंगे तो Q बाई सी हमारा मान है। समाकलन किसके सापेक्ष हो रहा है, यहाँ पर डी क्यू के सापेक्ष में हो रहा है समाकलन, ठीक है। क्या हो रहा है, डी क्यू के सापेक्ष। और यहाँ पर लिमिट भी रखनी होगी हम लोगों को, क्योंकि जो हमारा आवेश है स्टार्टिंग में शून्य रहता है, शून्य से बढ़ते हुए हम लोग का यहाँ पर परिमाण क्या है, कैपिटल क्यू, परिमाण क्या है, कैपिटल क्यू, इसलिए हम लोग क्या करेंगे, शून्य से लेकर के कैपिटल क्यू के सापेक्ष जो है यहाँ पे हम लोग समाकलन करेंगे। इसका समाकलन करने से क्या आएगा भाई, ये आएगा समाकलन करने से क्यू का वर्ग बटे दो, ठीक है, और यहाँ पे ये इसका क्या हो गया, लिमिट। अब यहाँ पर संधारित्र में जो संचित ऊर्जा U बराबर क्या हो जाएगी, लिमिट रख दो भाई, Q का वर्ग बटे दो, और C छूट गया है यहाँ पर, C लिख दो, C छूट गया है, ये C पहले से था, ठीक है। तो ये क्या आ गया हम लोगों के संधारित्र की संचित ऊर्जा निकल गई। क्या निकल गया यहाँ पे, संधारित्र की संचित ऊर्जा निकल गया। जैसे पहले मैंने किया था, यहाँ पर क्या किया था, Q बराबर सी वी और V बराबर Q बटे C, वैसे ही सेम अगर हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे मान रख देंगे तो यहाँ पे हम लोगों की संधारित्र की संचित ऊर्जा क्या हो जाएगी, Q का वर्ग बटे दो C बराबर एक बटे दो सी वी का वर्ग, और क्या हो जाएगा एक बटे दो सी वी का वर्ग और क्यू वी, एक बटे दो क्यू वी। यही है कि नहीं? बिल्कुल यही है ना। ओके ग्रेट, कंफर्म कर लिया मैंने, बिल्कुल यही है। चलो, तो ये आप लोगों की संधारित्र की जो संचित ऊर्जा है यहाँ पर कंप्लीट होता है, ठीक है। आज आप लोगों का पूरा थ्योरी कंप्लीट हो जाएगा। सभी को समझ में आ रहा है कि नहीं? बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या है ये? बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एकदम स्टार मार्क बना करके रख लो। संधारित्र की संचित ऊर्जा बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट। हम्म, चलो जल्दी से अच्छे से बॉक्स वॉक्स बना लो बराबर, है ना। हाँ अब ठीक है। चलो आगे बढ़ जाएं, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। संधारित्र की संचित ऊर्जा देख लो, हम लोगों ने पहले चालक के लिए पढ़ लिया था, चालक प्लेट्स के लिए, फिर हम लोगों ने क्या किया, संधारित्र आया, वही सूत्र वही आया। श्रेणी क्रम में हम लोग ये वाला फॉर्मूला क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पे क्यू कॉमन है, है ना, और यहाँ पे समानांतर क्रम में हम लोग ये वाला फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे क्योंकि हमारा क्या होगा, V कॉमन होगा। संचित ऊर्जा हम कैलकुलेट कर सकते हैं, जो भी C1, C2, C3 का मान दिया रहेगा उसके आधार पर। अब ये संचित ऊर्जा तो हो गई, ठीक है, संचित ऊर्जा तो हो गई। अब इस संचित ऊर्जा का जो है क्या होगा, इस संधारित्र में संचित ऊर्जा जो है इसका हम लोगों को ऊर्जा घनत्व भी निकालना है। क्या करना है, यहाँ पे मैं लिख रही हूँ ऊर्जा घनत्व, हेडिंग डालो, संधारित्र में संचित ऊर्जा का ऊर्जा घनत्व। ऊर्जा घनत्व को जो है हम लोग बहुत ही, मतलब कि बहुत ही नहीं भाई, स्मॉल you से प्रदर्शित करते हैं। क्या करते हैं, स्मॉल you से, क्योंकि हम लोग संचित ऊर्जा को क्या कर रहे हैं, कैपिटल यू से प्रदर्शित कर रहे हैं। और जो ऊर्जा घनत्व होता है वो क्या होता है, ऊर्जा बटे आयतन। ये ऊर्जा कौन सी है, संधारित्र में संचित ऊर्जा बटे आयतन, ठीक है। संधारित्र में संचित ऊर्जा हमारी क्या है, कैपिटल यू बटे वी है कि नहीं। तो ये क्या हो गया हमारा ऊर्जा घनत्व। इसका आगे हम लोग डेरिवेशन अभी फटाफट से कर लेते हैं, देख लेते हैं, और वहां से आप लोगों को क्या हो जाएगी, क्लैरिटी मिल जाएगी। अभी अभी हम लोगों ने क्या किया है, अभी अभी हम लोगों ने संचित ऊर्जा U बराबर क्या निकाला है, एक बटे दो सी वी का वर्ग, ठीक है, ये वाला फॉर्मूला हम इस्तेमाल करेंगे। आयतन क्या है हमारे पास, देखो भाई यहाँ पे ये जो है वो क्या है, ये वाला जो V है वो विभव है, ठीक है। आयतन जो है, आयतन वाला जो ये भी, इसको भी हम लोग क्या करते हैं, V से प्रदर्शित करते हैं। बिल्कुल इसको एकदम कैपिटल V इस तरीके से लिख देती हूँ। और V बराबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, क्षेत्रफल इंटू दूरी, मतलब कि जो हमारा संधारित्र है, ठीक है, इसका जो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है सत, सतह का वो A है, इनके बीच की दूरी क्या है, D है। तो यहाँ पर हम लोगों को अगर इस संधारित्र के लिए आयतन निकालना हुआ तो क्या हो जाएगा, A इंटू डी, ठीक है, क्या हो जाएगा यहाँ पे आयतन A इंटू डी। चलो अब यहाँ पे करेंगे क्या, यहाँ पे मान रख देंगे एक बटे दो सी वी का वर्ग, और यहाँ पे क्या रखेंगे, आयतन के जगह में ए इंटू डी, क्या रखेंगे, ए इंटू डी। अब हम लोगों को और क्या क्या पता है भाई, और क्या क्या पता है हम लोगों को पता है सी बराबर epsilon naught A by D, ठीक है। और क्या पता है, सी बराबर एप्सिलॉन नॉट ए बराबर डी। और हम लोगों को पता है क्या, विभव और विद्युत क्षेत्र में क्या रिलेशन होता है भाई, विभव और विद्युत क्षेत्र में, विद्युत क्षेत्र बराबर विभव बटे डी, इसका मतलब हम लोग इसको लिख सकते हैं V बराबर ई डी, ठीक है। अब ये और ये दोनों मान रख दो, रख दो वहां पर, जल्दी से फटाफट से पुट कर दो, क्या हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ लिख देती हूँ u बराबर, u बराबर क्या होगा यहाँ पे, एक बटे दो एक बटे दो सी के जगह रख देंगे epsilon naught A by D, epsilon naught A by D, और ये हो जाएगा क्या वी, अच्छा इसके जगह में भी तो रखना है ना भाई मान, ई इंटू डी का वर्ग, ठीक है, बटे में क्या हो जाएगा, बटे में ए इंटू डी। अब अब क्या होगा, ये जो है यहाँ पर अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल जो है वो कट जाएगा, ये वाला डी नीचे आएगा तो वर्ग हो जाएगा और यहाँ पर इस वाले वर्ग से कट जाएगा और यहाँ पर क्या बचेगा, ई का वर्ग बचेगा। तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ एक बटे दो एप्सिलॉन नॉट ई का वर्ग। अब कैसे हुआ ये मत पूछना भाई, है ना, एकदम ईजी है, कैसे हुआ ये मत पूछना। चलो अलग से करके बता देती हूँ, तब भी से पता नहीं तुम लोगों को अगर समझ में नहीं आया तो मुश्किल हो जाएगा। एक बटे दो एप्सिलॉन नॉट, ए कैंसिल हो गया, ठीक है, बटे में क्या हो गया, ये डी स्क्वायर बच गया, यहाँ पे क्या बच गया, ई का वर्ग, यहाँ पे डी का वर्ग। अब क्या करेंगे हम लोग, डी को काट देंगे, इसको और इसको काट देंगे, तो क्या बच जाएगा ये एक बटे दो एप्सिलॉन नॉट ई का वर्ग, ठीक है। और अगर यहाँ पर इस संधारित्र के बीच में परावैद्युत पदार्थ अगर उपस्थित रहा तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, तो लिख लो यहाँ पे, सबसे पहले हम लोगों को ऊर्जा घनत्व का सूत्र मिला है एक बटे दो एप्सिलॉन नॉट ई का वर्ग, और अगर मान लो कि परावैद्युत पदार्थ उपस्थित रहा तो ये हो जाएगा एप्सिलॉन नॉट के ई का वर्ग, ठीक है। ये क्या है, ऊर्जा घनत्व का सूत्र है, ऊर्जा घनत्व, और यहाँ पर कैपिटल के क्या है, परावैद्युत तांक, परावैद्युतांक, ठीक है। नोट कर लिया, ओके ग्रेट, फटाफट से नोट कर लो भाई, हो गया, बस इतना ही, ठीक है, इतना ही पढ़ना है आप लोगों को। बिल्कुल ऊर्जा घनत्व बता दिया, क्या क्या पढ़ लिया भाई एक बार देख लेते हैं। आम, देखो हम लोगों ने सबसे पहले संधारित्र का संयोजन पढ़ लिया, श्रेणी क्रम समानांतर क्रम संयोजन क्या होता है ये संयोजन पहले पहले बता दिया। इसके बाद मैंने आप लोगों का संधारित्रों का संयोजन बता दिया, श्रेणी क्रम संयोजन समानांतर क्रम संयोजन बिल्कुल कंपैरिजन करके बता दिया। अगर स्क्रीनशॉट नहीं लिया हो तो फटाफट से ले लो। दोनों के लिए हम लोगों ने फॉर्मूला भी डेराइव कर लिया। श्रेणी क्रम के लिए जब हम लोगों ने पहले फॉर्मूला डेराइव किया तो वहाँ पर हम लोगों ने देखा कि जो है सभी के सापेक्ष आवेश समान है परंतु विभवांतर अलग अलग है, विभवांतर अलग अलग है तो हम लोगों ने यहाँ पे क्या किया, सारे विभवांतर को जो है जोड़ लिया, कुल विभव हमारा क्या है वी है, तुल्य धारिता हमारी निकल गई श्रेणी क्रम संयोजन के केस में, और यहाँ पे हम लोगों ने कंक्लूजन भी देख लिया। और उसके बाद समानांतर क्रम संयोजन में भी यहाँ पर क्या है, विभव समान है परंतु क्या है सभी के सापेक्ष जो है आवेश जो है उनके धारिता के मान के अनुसार बट जाएंगे यहाँ पर Q बराबर CV से, ठीक है। और यहाँ पर फिर हम लोगों ने जो आवेश अलग अलग है, टोटल कुल आवेश क्या होगा, Q बराबर Q1 Q2 Q3, वहां से हम लोगों ने यहाँ पर तुल्य धारिता समानांतर क्रम संयोजन के लिए निकाल लिया। जो हम लोगों का यहाँ पर आ, मतलब कंक्लूजन निकल रहा था वो भी हम लोगों ने नोट कर लिया। श्रेणी क्रम संयोजन में तुल्य धारिता जो है वो हमारी घट रही है, समानांतर क्रम में हमारी बढ़ रही है। तो बिना धारिता की आकृति में चेंज किए बगैर अगर हम लोगों को क्या करना है, धारिता को यहाँ पे बढ़ाना और घटाना है तो इस तरीके से हम लोग क्या कर सकते हैं, बढ़ा और घटा सकते हैं। इसके बाद हम लोगों ने संधारित्र में संचित ऊर्जा पढ़ी। तो संधारित्र में संचित ऊर्जा पढ़ने के पहले हम लोगों ने चालक की धारिता के बारे में और चालक की संचित ऊर्जा के बारे में पढ़ा, क्योंकि हमारा जो संधारित्र है वो दो समानांतर प्लेट चालकों से मिलकर के बना है, वही सेम आया हमारा यू बराबर ये हमारा आ गया, ठीक है। और मतलब स्थिर विद्युत विभव का जो बेसिक कॉन्सेप्ट है ये हम लोगों ने इस्तेमाल किया, ठीक है। इसके बाद हम लोगों ने यहाँ पर देखा कि श्रेणी क्रम संयोजन में हमारे क्यू जो है एक समान थे, इसलिए हम लोग श्रेणी क्रम संयोजन में ये इस तरीके से इस रूप में हम लोग संधारित्र की संचित ऊर्जा कैलकुलेट करेंगे। समानांतर क्रम संयोजन में अगर हम लोगों को संधारित्र की कुल संचित ऊर्जा अगर आपको कैलकुलेट करना आया तो क्योंकि उसमें विभव समान होते हैं किसमें, समानांतर क्रम में, इसलिए हम इस रूप में मतलब एक बटे दो सी वी का वर्ग वाले फॉर्म में हम लोग क्या लेंगे, इस फॉर्म में समानांतर क्रम संयोजन में लेंगे, इस फॉर्म में हम लोग श्रेणी क्रम संयोजन में लेंगे, ठीक। अब हम लोगों ने संधारित्र में संचित ऊर्जा भी पढ़ ली, तो संधारित्र में संचित ऊर्जा दो समानांतर प्लेट मतलब यहाँ पर चालक हैं, उसको हम लोग क्या करते हैं, क्यू आवेश देते हैं, जिसके कारण यहाँ पर विभवांतर हम लोगों का V A minus V B यहाँ पे उत्पन्न हुआ, ठीक है। और यहाँ से एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक एक छोटे से स्मॉल आवेश को ले जाने के लिए जो किया गया कार्य डी क्यू बराबर ये हम लोगों का निकला, ठीक है। यहाँ पर हम लोगों ने आ, मतलब कि कुल आ, कार्य, अगर कुल संधारित्र में किया गया कार्य जो निकालना है वही हमारी संधारित्र की संचित ऊर्जा होगी, जिसको इस तरीके से हम लोगों ने निकाला और हमारा जो है फाइनल आ गया, संधारित्र में संचित ऊर्जा का सूत्र आ गया, ठीक है। अब संधारित्र में संचित ऊर्जा निकालने के बाद ऊर्जा घनत्व भी न्यूमेरिकल्स भी आते हैं, थ्योरी पूछ सकता है, न्यूमेरिकल्स तो आएंगे, थ्योरी पूछेगा तो एक दो नंबर में पूछेगा, न्यूमेरिकल्स आएंगे तो आएंगे ही आएंगे, पक्का आएंगे। नीट के एग्जाम में आप लोगों को बिल्कुल प्रिपेयर रहना है, ठीक है। तो बिल्कुल यहाँ से ऊर्जा घनत्व का हम लोगों ने सूत्र निकाल लिया, ये हम लोगों का बिना परावैद्युतांक के केस में, ये परावैद्युतांक के केस में आते ही आते हैं क्वेश्चन। अगली क्लास में हम न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, पर उससे पहले दो चार मिनट हम लोग यहाँ पे फटाफट से देख लेते हैं। दो चार मिनट फटाफट से कैसे देख लेते हैं, अगर आप लोगों को संधारित्र का मतलब पूछा तो जनरली आप लोगों को यहाँ पे तुल्य तुल्य धारिता मतलब कि सी इक्विवेलेंट पूछता है, ठीक है। तो इस तरीके से भी पूछ सकता है या तो फिर इस तरीके से कनेक्शंस करके भी पूछ सकता है, तो बिल्कुल रेडी रहना है आप लोगों को, ठीक है। इस तरीके से कुछ भी कनेक्शन दे सकता है आप लोगों को, तो ये तो आप लोगों को तुल्य धारिता निकालने के लिए पूछेगा, तब आप लोगों को करना है, ठीक है, तब आप लोगों को पढ़ना है। कुछ भी कनेक्शन दे सकता है, तुल्य धारिता आप लोगों को वहां पे कैलकुलेट करना होगा। और ऊर्जा घनत्व, ऊर्जा संचित ऊर्जा और ऊर्जा घनत्व का सूत्र तो मैंने बता दिया है, वो पूरा जो है फॉर्मूला बेस्ड होगा। तो बिल्कुल तैयारी के साथ पांचों लेक्चर्स को ध्यान से दोबारा एक बार फिर से देख लेना है, काम करना दोबारा एक बार फास्ट फॉरवर्ड करके वन एक्स या टू एक्स की स्पीड में करके फिर से देख लेना। धारिता से रिलेटेड क्वेश्चन है, इसको एक बार क्वेश्चन को हम लोग समझ लेते हैं। देखो न्यूमेरिकल क्वेश्चंस नहीं बनते हैं मैम, तो ये बहुत सारे बच्चों की कॉमन प्रॉब्लम है। तो भाई मैं पार्ट पार्ट में डिवाइड करके मैं जो है आप लोगों को क्वेश्चन को समझाऊंगी। तो सबसे पहला स्टेप है हमारा क्वेश्चन को समझना कि क्वेश्चन में दिया क्या है और पूछ क्या रहा है, ठीक है। उसके बाद हम जो है नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे कि हमें किस चीज की जरूरत पड़ेगी जो पूछा है उसको फाइंड आउट करने के लिए, और जो दिया गया जो मान है, है ना, उसको हम कैसे इस्तेमाल करेंगे। तो इन स्टेप्स को ध्यान में रखना। हर बार की तरह इस बार भी मैं आप लोगों को समझा रही हूँ, बिल्कुल हार नहीं मानना है, हिम्मत से आप लोगों को क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, क्योंकि मेरे को बहुत अच्छे से पता है कि आप सब बच्चों की परेशानी, खास करके Physics में आप लोगों की कॉमन प्रॉब्लम होती है कि मैम न्यूमेरिकल क्वेश्चंस नहीं बनते। तो बिल्कुल रेडी हो जाओ, तैयार हो जाओ, थोड़ा ना जोश के साथ, ठीक है, जोश होना चाहिए बिल्कुल। न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए भी एक्साइटमेंट अंदर से होना चाहिए। थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स अगर क्लियर हैं, अगर आप पढ़े हो अच्छे से, डीप कॉन्सेप्ट्स क्लियर किए हो, तो न्यूमेरिकल 200% बनेंगे, ये मेरी गारंटी है। और अगर ये न्यूमेरिकल्स तुम बना लिए ना, अगर न्यूमेरिकल्स बना लिए तो एग्जाम में इस टॉपिक से, इस चैप्टर से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस आएंगे वो सॉलिड पक्का करेक्ट होने वाला है आप लोगों का, ठीक है। चलो पहला क्वेश्चन है ये आप लोगों का। फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछ रहा है यहाँ पे आप लोगों को, फर्स्ट क्वेश्चन में देख लेते हैं भाई। एक वायु एक वायु समानांतर प्लेट संधारित्र की धारिता 9 पिकोफैरेड है, दोनों प्लेटों का पृथक्करण डी है, मतलब कि एक संधारित्र है, ठीक है, जिसमें माध्यम जो है वो वायु है, 9 पिकोफैरेड का संधारित्र, और संधारित्र के प्लेटों के बीच की दूरी जो है वो क्या दी हुई है, डी दी हुई है। ये लो, ये क्या है आपका 9 पिकोफैरेड का संधारित्र और इसके बीच की दूरी कितनी है, डी है। अब दोनों प्लेटों के बीच, दोनों प्लेटों के बीच क्या कर ले, दो परावैद्युत माध्यम भर दिए जाते हैं, ठीक है। अगर मान लो कि हम क्या करें, अगर इनके बीच में हम दो परावैद्युत माध्यम भर दे, जैसे कि एक माध्यम ये वाला हो गया हमारा और दूसरा माध्यम कौन सा हो गया, ये दूसरा माध्यम हो गया, ठीक है, ये दो माध्यम है, ठीक है। सो क्या बोल रहा है कि एक माध्यम का परावैद्युतांक के बराबर तीन दिया हुआ है, दूसरे का आ, जो है के बराबर छह दिया हुआ है, और दोनों ही परावैद्युत पदार्थ की जो मोटाई अलग अलग दी हुई है। तो पहले की कितनी दी हुई है, इसके लिए दी हुई है आप लोगों को क्या दी हुई है, के बराबर तीन दिया हुआ है, ठीक, और इसका मोटाई कितना दिया हुआ है, डी बाई थ्री। चलो ठीक है, इसका मतलब ये समझ में आ रहा है जो पहला वाला परावैद्युतांक है हमारा उसकी मोटाई हमारी कम है और उसका जो परावैद्युतांक तीन, दूसरे वाले का इसका कितना दिया है भाई, जल्दी से कितना दिया है, छह दिया है, और इसकी मोटाई हमको दे रखी है यहाँ पर टू डी बाई थ्री, ठीक है, मतलब कि दोनों ही परावैद्युतांक की अलग अलग मोटाई है, दूसरा वाला ज्यादा मोटा है। तो संधारित्र की नई धारिता, मतलब पहले तो वायु भरी हुई थी, जब जब वायु भरी हुई थी तो इसका धारिता हम लोगों को दिया हुआ था कितना, नौ पिकोफैरेड, पर जब हम लोग क्या कर दिए, इनके बीच में दो परा दो अलग अलग प्रकार के परावैद्युत माध्यम भर दिए, तब संधारित्र की धारिता पूछा है। तो इस प्रकार से जब आप लोगों को क्वेश्चन आएगा तो सबसे पहले तो आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले क्या करना है भाई, चलो पहले नए क्वेश्चंस अभी मैं सॉल्व करके बता देती हूँ, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन से आप लोग ट्राई करना, ठीक है, ओके। चलो तो भाई हम लोगों ने धारिता का सूत्र देखा है K epsilon naught A by D, ठीक है, कब, जब परावैद्युतांक हो, और ये जो जब परावैद्युतांक ना हो तो K epsilon naught A by D, तो इसका मान हम लोगों को नौ पिकोफैरेड दिया हुआ है। जब मैं पढ़ा रही थी तब भी मैंने आप लोगों को बताया था कि पीको का मतलब होता है दस की घात माइनस बारह, ठीक है, माइक्रो का मतलब दस की घात माइनस छह और नैनो का मतलब दस की घात माइनस नौ होता है, ठीक है। तो यहाँ पे पिकोफैरेड हम लोगों को ऑलरेडी दिया हुआ है। फिर परावैद्युतांक में क्या हो गया, दो अलग अलग प्रकार के परावैद्युतांक, तो मतलब कि हम लोग क्या करते हैं, एक बार हम लोग सी वन लिख लेते हैं, ठीक है, एक बार हम लोग क्या कर देते हैं, सी टू लिख लेते हैं यहाँ पे। तो सी वन क्या हो जाएगा, जब हमारा पहला वाला, इसको के वन मान लेती हूँ, इसको क्या मान लेती हूँ, के टू। तो जब हम लोगों का पहला वाला परावैद्युतांक यहाँ पे रखा हुआ है K epsilon naught A by D, ठीक है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा K two epsilon naught A by D, ठीक है। तो ये जो डी है वो कुल दूरी है, पर हम लोगों को दोनों परावैद्युतांक केस में अलग अलग दूरी दी हुई है। इस केस में हम लोगों को डी बाई थ्री और इस केस में हम लोगों को क्या दिया हुआ है, टू डी बाई थ्री। तो दूरी को भी ध्यान से ना, दूरी ध्यान से, आ, मतलब पहले तो मैंने सूत्र लिख दिया था परावैद्युतांक के केस में धारिता का सूत्र क्या होगा, सभी ध्यान से समझ रहे हो कि नहीं भाई? ओए बच्चों समझ रहे हो ना ध्यान से? ध्यान से देखो इधर, किधर, इधर, इधर, हाँ बातें बातें नहीं, न्यूमेरिकल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एकदम ध्यान से देखना है कि के वन परावैद्युतांक कितना है तीन, और दूरी के वन परावैद्युतांक के लिए डी बाई तीन और के टू परावैद्युतांक के लिए टू डी बाई तीन। अब के वन और के टू लिख देते हैं तो यहाँ पे क्या हो जाएगा तीन एप्सिलॉन नॉट ए बटे क्या हो जाएगा ये डी बाई थ्री, तो ये थ्री ऊपर चला जाएगा तो ये हो जाएगा आप लोगों का नौ epsilon naught A by D, ठीक है। और यहाँ पे ठीक इसी तरह के टू का मान रखेंगे कितना, छह epsilon naught A by two D by three, और यहाँ पे भी क्या हो जाएगा दो और छह कैंसिल हो जाएगा तीन, और यहाँ पर भी नौ epsilon naught A by D आ जाएगा। और यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि epsilon naught A by D जो है एक्चुअल में हम लोग इसको जो है सी ले लेते हैं, क्या ले लेते हैं, सी ले लेते हैं, क्योंकि धारिता जो हमारी सी होती है उसका सूत्र क्या होता है, normally epsilon naught A by D होता है। तो इसको मैं क्या लिख दूंगी, इसको मैं यहाँ पे लिख दूंगी नौ सी, ठीक है, इसको भी लिख दूंगी क्या, नौ सी। तो ये हमारा क्या आ गया, दो धारिताएं आ गई, पहला परावैद्युतांक सी वन के केस में और दूसरा के केस में सी टू के केस में, ठीक है। अब दो परावैद्युतांक जब इस तरीके से भर दिए जाते हैं, पहले क्या था, बीच में माध्यम वायु था, ठीक है, उस वायु वाले माध्यम में दो अलग अलग परावैद्युतांक भर दिए गए। अब इस चीज को आप लोगों को एकदम ध्यान से समझना है क्योंकि हर संधारित्र में ये चीज आपको काम आएगी, तो यहाँ पे ध्यान से देखना, ठीक है। इधर देखो भाई ध्यान से, ये हो गया आप लोगों का संधारित्र, ये ये। अब इसके बीच में पहला क्या भरा गया, इस तरीके से भरा गया के वन, ठीक है, दूसरा आप लोगों का भरा गया इस तरीके से के टू। एक्चुअली में मैं इसको फिर से इसलिए बना देती हूँ क्योंकि इनकी जो मोटाई दी हुई है, मोटाई के आधार पर हम लोग इसको बना लेते हैं, ठीक है, मोटाई के आधार पर, क्योंकि इसका मोटाई डी बाटे तीन और जो दूसरा वाला है उसका जो है मोटाई थोड़ा ज़्यादा है, तो इसलिए इसको टू डी बाई थ्री थोड़ा मोटा करके लिख दी इस तरीके से ये।
अब यहाँ पे आप लोगों को समझना ये है कि इसमें एक तरफ प्लेट प्लस है, एक तरफ प्लेट माइनस है, प्लस और माइनस के बीच में इस तरीके से भरा गया है, ठीक है। तो जब ये वाला परावैद्युतांक भरेगा तो मतलब पहला वाला परावैद्युतांक K1 जब यहाँ पर होगा तो इस केस में हमको धारिता मिलेगी क्या, इसकी C1 मिलेगी। और इसके केस में जब K2 परावैद्युतांक होगा तब धारिता हम लोगों को क्या मिल रही है, C2 मिल रही है। मतलब दो अलग-अलग परावैद्युतांक ऐसे यहाँ पर जो है रिप्रेजेंट हो रहे हैं, मतलब ऐसे काम करेंगे कि जैसे कि दो संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ दिया गया हो। कैसे? दो संधारित्रों को श्रेणी क्रम में जोड़ दिया गया हो। श्रेणी क्रम में संधारित्र को जब जोड़ते हैं तो कैसे जोड़ते हैं, ये देखो इस तरीके से प्लस माइनस प्लस माइनस, ठीक है। तो एक तरफ का प्लेट ये देखो पूरा माइनस है, एक तरफ का प्लेट ये देखो क्या है, पूरा प्लस है। इन दोनों के बीच में जो है इस तरीके से जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो इस वजह से जब इस तरीके से जुड़े हुए हम लोगों को आ, मतलब संधारित्र में परावैद्युतांक इस तरीके से डले हुए मिलेंगे तो हम लोग इनको क्या मानेंगे कि यहाँ पर ये जो परावैद्युतांक के कारण जो C1 और C2 हैं ये कैसे हैं, श्रेणी क्रम में। कैसे हैं, C1 और C2 एक दूसरे के साथ कैसे हैं, श्रेणी क्रम में हैं, ठीक है। तो जब ये श्रेणी क्रम में है तो अब हमको करना क्या पड़ेगा, दोनों का मान तो हम लोगों ने निकाल लिया है, हमको अगर तुल्य धारिता निकालनी है, तुल्य धारिता मतलब C इक्विवेलेंट, तो उसके लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, एक बटे सी वन प्लस एक बटे सी टू, ठीक है। श्रेणी क्रम में यही होता है कि नहीं भाई, इसके पहले वाले क्लास में ही मैंने आप लोगों को पढ़ाया था संधारित्र का संयोजन यही होता है ना। अब क्या करना पड़ेगा, अब हम लोग C1 और C2 का मान रख लेंगे, तो C1 का मान हम लोगों को 9C और C2 का मान भी क्या मिला है हम लोगों को, 9C ही मिला है, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको अगर सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, दो बटे नौ सी। एलसीएम निकालना है, सिंपल है, कैलकुलेशन है। अगर अब यहाँ से हम लोगों को सी इक्विवेलेंट मतलब कि तुल्य धारिता चाहिए तो ये क्या हो जाएगी, नौ बटे दो सी, ठीक है। सभी को क्लियर है, नौ बटे दो सी। और ये सी जो है नौ पिको फैरेड ऑलरेडी हम लोगों को सवाल में दिया गया है, तो सवाल में जो दिया गया है उसका मान हम लोग लिख लेंगे कि यहाँ पे क्या हो जाएगा, नौ बटे दो, नौ बटे दो गुणा नौ की घात, सॉरी नौ गुणा दस की घात माइनस बारह फैरेड, ठीक है। नौ गुणा दस की घात माइनस बारह फैरेड हमारा हो जाएगा। अब जब अब हम लोग यहाँ पर अगर इस न्यूमेरिकल वैल्यू को सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा भाई आंसर, जल्दी से फटाफट कॉपी पेन निकालो, कैलकुलेशन कैलकुलेशन करके जल्दी से मेरे को आंसर बताओ कमेंट करके, कितना आ जाएगा भाई, तुल्य धारिता कितनी आ जाएगी, कितनी आ जाएगी तुल्य धारिता? आया किसी का आंसर? क्यों भाई आया बेटा आंसर? हाँ, तो भाई इसका जो आंसर होगा तुल्य धारिता बराबर हो जाएगा हमारा चालीस दशमलव पांच पिकोफैरेड। क्या हो जाएगा, चालीस दशमलव पांच, क्योंकि ये कटेगा चार दशमलव पांच, ठीक है, और चार दशमलव पांच से जब हम लोग नौ का गुणा करेंगे तो चालीस दशमलव पांच आएगा हमारा। दस की घात माइनस बारह जो पिकोफैरेड था वो एज इट इज पिकोफैरेड में है, तो ये हमारा हो गया क्या, पहले क्वेश्चन का आंसर। सभी को क्लियर है कि नहीं?
बेटा सभी को क्लियर है? यस या नो? जल्दी से बताओ। पहला न्यूमेरिकल है आप लोगों का, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल है। इस तरीके के अभी हम लोगों ने श्रेणी क्रम का जैसे सॉल्व किया, ऐसे ही आप लोगों को समानांतर क्रम में आएगा। कब होगा समानांतर क्रम, ये देखेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन में। और याद करो, मैंने आप लोगों को आंशिक माध्यम में अगर, आंशिक माध्यम में अगर परावैद्युत पदार्थ भरा हो तो उसके लिए भी मैंने आप लोगों को संधारित्र का सूत्र डिराइव करके सिखाया था, डिराइव करना सिखाया था, तो वो चीज भी हमारी काम आने वाली है। ठीक है, इस क्वेश्चन को आप लोग एक बार फिर से फटाफट से देख लो, पूरा एकदम क्लियर है, बहुत ईजी है। ठीक इसी तरीके से अगला क्वेश्चन नेक्स्ट आपको ट्राई करना होगा। जल्दी से क्वेश्चन पढ़ो, फटाफट मेरे साथ पढ़ो और ट्राई करो। एक समानांतर प्लेट संधारित्र की प्रत्येक प्लेट का क्षेत्रफल ए, ठीक है, प्रत्येक प्लेट का क्षेत्रफल ए, मतलब कि यहाँ पर जो है ये आप लोगों को क्या दिया हुआ है, समानांतर प्लेट संधारित्र दिया हुआ है, इस तरफ प्लस है और इस तरफ माइनस है, ठीक है। और यहाँ पे बोल रहा है कि ये जो रेड कलर की लाइन मैंने खींची है, प्रत्येक प्लेट का जो यहाँ पे क्षेत्रफल है वो क्या है, ए है, और इनके जो बीच की दूरी हम लोगों को दी हुई है वो क्या दी हुई है, डी दी हुई है, ठीक है। और चित्र के अनुसार प्लेटों के बीच में के वन तथा के टू परावैद्युतांक के गुटके रखे हुए हैं, मतलब कि हम लोगों ने इस बार परावैद्युतांक तो भरा है, पर इस बार कैसे भरा है, इस बार हम लोगों ने आ, मतलब इस तरीके से, मतलब जैसे कि पहले अगर मैं डायग्राम में आप लोगों को बना के बताऊं तो पिछली बार हम लोगों ने इस तरीके से भरा हुआ था, धनात्मक प्लेट इधर, ऋणात्मक प्लेट इधर था। इस बार कैसा भरा है हम लोगों ने, ऐसे इस तरीके से भरा हुआ है, इधर के वन और इधर क्या है आप लोगों का के टू, ठीक है, और इधर धनात्मक प्लेट और इधर ऋणात्मक प्लेट। अगर मैं इसको ऐसे बना दूं तो बिल्कुल यही बनेगा, ठीक है। तो जब इस तरीके से भरा हुआ है तो हम लोगों को संधारित्र की धारिता ज्ञात करनी है। तो भाई आप लोगों को यहाँ पे सीधी सी बात है, सी वन और सी टू, इस के वन और के टू के लिए आप लोगों को क्या ज्ञात करना है, सी वन और सी टू ज्ञात करना है। अब जो मेन कॉन्सेप्ट आप लोगों को यहाँ पे ध्यान देना है वो ये है कि यहाँ पे जो संधारित्र इस तरीके से परावैद्युत पदार्थ से भरे हुए हैं तो वो श्रेणी क्रम में आएंगे कि समानांतर क्रम में आएंगे, ये आप लोगों को समझना जरूरी है। बात समझ में आ रही है सभी को कि यहाँ पर श्रेणी क्रम है कि समानांतर? जल्दी से कौन कमेंट करके बताएगा। देखो डिफरेंस मैंने अभी आप लोगों को बता दिया है। इस तरीके से जब परावैद्युत पदार्थ भरा हुआ था तो ये हमारा किस में आ रहा था, इस तरीके से ये श्रेणी क्रम में आ रहा था, ठीक है। अब यहाँ पर जो पदार्थ भरा हुआ है इस तरीके से, वो हमारा कौन से क्रम में आएगा भाई? लो मैंने डायग्राम भी बना दिया, कम से कम देखकर बता दो कमेंट्स में। समानांतर क्रम में किसमें आएगा, समानांतर क्रम में। तो यहाँ पर ये वाला हमारा दो सी वन और सी टू है, ये किसमें होंगे, समानांतर क्रम में। अगर ये समझ में आ गया बेटा तो आगे सॉल्व करना तो मतलब बिल्कुल एकदम चुटकियों का खेल है, है कि नहीं? क्यों भाई, मैंने तो कहा ही था बिल्कुल एकदम इजी करके आप लोगों को न्यूमेरिकल में बता दूंगी, ध्यान से देख लो, एकदम इजी है। चलो फटाफट से सॉल्व करके बताओ आप।
जल्दी जल्दी क्विकली सॉल्व करके बताओ क्या हो जाएगा आप लोगों का। सबसे पहले तो यहाँ पे C1 बराबर, पहले तो धारिता का सूत्र लिख लेते हैं, के एप्सिलॉन नॉट ए बटे डी, अगर परावैद्युत उपस्थित हो C1 हो जाएगा K one epsilon naught A और यहाँ पे डी, ठीक है। तो ए यहाँ पे क्या है, हाँ यहाँ पे कितना दिया हुआ है, ये दिया हुआ है आप लोगों का ए बाई थ्री, ध्यान से देखना यहाँ पे कितना दिया हुआ है, ये ए बाई थ्री दिया हुआ है और यहाँ पे दिया हुआ है क्या, टू ए बाई थ्री, जबकि दूरी जो है दोनों के लिए क्या है, डी है, है ना। पिछले बार क्या था, दोनों की जो मतलब कि मतलब मोटाई थी वो अलग अलग थी और अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल वही था, क्योंकि अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के आधार पर इस तरीके से हम लोगों ने लंबा लंबा रखा हुआ था, यहाँ पे आड़ा आड़ा रखा हुआ है हम लोगों ने, तो यहाँ पर अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल अलग अलग हो गया, पर जो उनके बीच की जो दूरी है वो क्या हो गई, ये इस तरीके से हो गया, है ना, और ये वाला किधर हो गया, इस तरीके से हो गया, दोनों के लिए क्या हो गया, डी हो गया। चलो तो फटाफट से मान रख लो, यहाँ पे क्या है, ए बाई ए बाई थ्री है और यहाँ पे क्या है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल टू ए बाई थ्री, यही है कि नहीं, हाँ यही है। अब फटाफट से सॉल्व कर लो, के वन का मान कितना दिया हुआ है, अच्छा तो यहाँ पे के वन और के टू का मान नहीं दिया हुआ है, हम लोगों को जो धारिता निकालनी है के वन और के टू के फॉर्म में निकालनी है, ठीक है, मतलब न्यूमेरिकल वैल्यू, कोई आंकिक मान नहीं दिया हुआ है, हम लोगों को के वन और के टू के फॉर्म में निकालना है। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ क्या, दूसरे वाले संधारित्र का, अरे हाँ ये तो मैंने पहले क्या लिखा था, फॉर्मूला लिखा था, कोई बात नहीं, चलो इसको मैं फिर से लिख देती हूँ, K epsilon naught A by D जो है परावैद्युतांक के केस में हमारा मेन फॉर्मूला होता है। सी वन के केस मतलब के वन के केस में जब के वन परावैद्युतांक है तो वहां पर हमारी धारिता क्या हो जाएगी, K one epsilon naught A by A by three बटे कितना हो जाएगा, डी। और के टू परावैद्युतांक के केस में धारिता क्या हो जाएगी, K two epsilon naught two A by three बटे में क्या हो जाएगा, डी, ठीक है। तो ये हो गया। अब पहले ही मैंने आप लोगों को समझा दिया है कि ये जो डायग्राम है यहाँ पर दोनों संधारित्र समानांतर क्रम में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो जब समानांतर क्रम में जुड़े होते हैं तो क्या होता है, समानांतर क्रम में अगर हम लोगों को तुल्य धारिता निकालनी होती है तो होता है भाई दोनों का योग हो जाता है, दोनों संधारित्रों का। तो बिल्कुल सेम यही चीज हम लोगों को यहाँ पर करनी है। तो कर लो भाई जल्दी से तुल्य धारिता निकाल लो, बहुत इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट है और जरूर आएगा एग्जाम में, आप लोगों को ध्यान रखना है। ये हो जाएगा क्या, C one plus C two बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ पे नीचे लिख देती हूँ K one epsilon naught A by three, ठीक है, ये ए बाई थ्री नीचे ले आती हूँ, थ्री डी लिख देती हूँ, ठीक है, एक ही मतलब है, इसको नीचे ले आया मैंने, ठीक है। अब यहाँ पे क्या लिख दिया, यहाँ पे लिख देती हूँ K two epsilon naught और two K two epsilon naught A बटे में क्या हो जाएगा, ये यहाँ पे भी हो जाएगा क्या, थ्री डी हो जाएगा। दोनों को सिंपली हम लोगों को जोड़ना है, जोड़ने के लिए, जोड़ने के बाद क्या आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे क्या क्या कॉमन निकल रहा है देख लो, क्या क्या कॉमन निकल रहा है, एप्सिलॉन नॉट ए कॉमन निकल रहा है और थ्री डी कॉमन निकल रहा है, तो निकाल दो भाई एप्सिलॉन नॉट ए बटे क्या हो जाएगा थ्री डी, ब्रैकेट में क्या आ जाएगा के वन प्लस के टू। ठीक है, आ गया सभी का, सभी का आया, सभी ने लिख लिया कॉपी में, यस या नो जल्दी से कमेंट्स करके बताओ, लिख लिया सभी ने। तुल्य धारिता क्या आ गई, तुल्य धारिता epsilon naught A by three D और ब्रैकेट में के वन प्लस के टू। ये, ये देखो इस तरीके के जब आप लोगों को क्वेश्चंस आएंगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ यही ध्यान में रखना है कि परावैद्युत पदार्थ जो भरे हुए हैं वो श्रेणी क्रम में, आ, जुड़ेंगे कि समानांतर क्रम में आएंगे, तो इस तरीके से इस बात का बस ध्यान रखोगे तो एकदम इजीली सॉल्व हो जाएगा और कैलकुलेशन में तो बहुत ज़्यादा आप लोगों को दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, अब तीसरा क्वेश्चन आ जाए भाई, थर्ड क्वेश्चन में क्यों बन रहा है ना क्वेश्चन, बनना ही चाहिए। तीसरा क्वेश्चन अब आपको बनाना है और मैं बिल्कुल हिंट कर दूंगी, पढ़ो भाई मेरे साथ साथ। यदि समानांतर प्लेट संधारित्र की प्लेटों के बीच T बराबर डी बाई टू मोटाई की परावैद्युत पट्टी रख दी जाए। चलो एक काम करते हैं, जल्दी से फटाफट से एक समानांतर प्लेट संधारित्र बना लिए। समानांतर प्लेट संधारित्र के बीच में क्या बोल रहा है, एक आंशिक माध्यम रख रहे हैं, आंशिक माध्यम रख रहे हैं। ये आंशिक माध्यम की जो मोटाई हम लोगों को दी है, क्या दिया हुआ है, T बराबर डी बाई टू, मतलब कि इनके बीच की जो कुल दूरी होगी वो डी होगी, डी होगी। और आंशिक माध्यम जो परावैद्युत पदार्थ भर रहे हैं आंशिक माध्यम में, उसकी मोटाई T बराबर डी बाई टू। चलो क्लियर है, इतना तो एक लाइन तो हमको क्लियर है। संधारित्र की धारिता का पूर्वमान चार बटे तीन गुना हो जाता है। ठीक है, अब चार संधारित्र की धारिता का जो पूर्वमान है, अब इसका मतलब क्या है बेटा, कोई बता सकता है इसका मतलब क्या है? संधारित्र की धारिता का पूर्वमान, पूर्वमान का मतलब यह है जब कोई भी माध्यम ना हो। पूर्वमान का मतलब क्या हो गया, जब कोई भी माध्यम ना हो, मतलब कि C बराबर एप्सिलॉन नॉट ए बटे डी था। ठीक है, और जब हम लोग जो है इसमें माध्यम भर देते हैं तो यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ C माध्यम, माध्यम जब हम लोगों ने भर दिया तो यहाँ पे क्या हो गया, एयर था तब ये था, जब माध्यम भर दिया तो यहाँ पे क्या हो गया, चार बटे तीन गुना हो गया किसका, जब एयर भरा हुआ था बीच में, वायु भरी हुई थी दोनों संधा मतलब दोनों प्लेटों के बीच में, संधारित्र की दोनों प्लेटों के बीच में क्या भरी हुई थी, जब वायु भरी हुई थी तो इस केस में आप लोगों का सी था। और अब माध्यम वाले के केस में क्या हो गया, चार बटे तीन गुना हो गया इस पहले वाली धारिता का। यही हमको क्या बोला है, प्रश्न में बोला है। तो अब हमको निकालना क्या है, परावैद्युत पट्टी का परावैद्युतांक ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है, परावैद्युतांक ज्ञात करना है। तो कैसे ज्ञात करोगे, जब माध्यम है तो माध्यम के केस में आप लोगों का क्या हो जाएगा, माध्यम के केस में हो जाएगा आ, ये हो जाएगा क्या, K epsilon naught A by D. जल्दी से भाई मैंने हिंट कर दिया, नहीं सॉरी, ये माध्यम के केस में जो है आप लोगों का क्या हो जाएगा, आंशिक माध्यम है। तो आंशिक माध्यम के केस में मैंने क्या सूत्र बताया था आप लोगों को, किसको याद है आंशिक माध्यम के लिए धारिता का सूत्र, किसको याद है भाई, किसको याद है? हम लोगों ने एक डेरिवेशन किया था, वहां पे हम लोगों ने सूत्र निकाला था एप्सिलॉन नॉट ए, और यहाँ पे जो मोटाई थी D minus T plus T बटे के, यही निकाला था हम लोगों ने माध्यम के केस में जब आंशिक माध्यम उपस्थित हो तो, है ना। तो ये हो गया क्या आप लोगों का, ये हो गया इक्वेशन वन, ये हो गया क्या इक्वेशन दो। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, दोनों ही इक्वेशन को इक्वेट कर सकते हैं, ठीक है, दोनों ही इक्वेशन को इक्वेट कर सकते हैं, यहाँ पर इसका मान रख के कर लेते हैं, कर लेते हैं, ठीक है। चलो तो क्या क्या होगा, ये एप्सिलॉन नॉट, पहले फिर से लिख देती हूं मैं यहाँ पर, सी माध्यम बराबर चार बटे तीन क्या है, वायु जब उपस्थित था संधारित्र में तब, ठीक है। तो यहाँ पे माध्यम वाले केस में क्या हो गया हमारा, एप्सिलॉन नॉट ए बटे क्या, D minus T plus T by K बराबर चार बटे तीन, और वायु के केस में कितना है भाई संधारित्र की धारिता, एप्सिलॉन नॉट ए बाई तीन, ठीक है। अब हम लोगों को टी बराबर कितना दिया हुआ है, डी बाई टू दिया हुआ है, तो हम लोग यहाँ पर वैल्यू रख सकते हैं, ठीक है, वैल्यू रख देंगे। पर सबसे पहली बात तो आप लोगों का ये और ये कॉमन निकल रहा है, तो इसको हटा दो, हटा दोगे तो इजी हो जाएगा, कैलकुलेशन हमारा इजी हो जाएगा, सिंपल है। हम लोगों को यहाँ पे निकालना क्या है, के निकालना है, इस के को हम लोगों को फाइंड आउट करना है, तो कर लेंगे हम लोग फाइंड आउट। टी बराबर क्या रखना है हम लोगों को, टी बराबर डी बाई टू रखना है, तो रख लो भाई मान, यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक बटे D minus T D by two plus D by two K होगा यही। चलो, और यहाँ पे हो जाएगा क्या, चार बटे तीन, और ये हो जाएगा आ, ये हो जाएगा क्या, डी बटे में ही होगा क्या, डी, ठीक है, थ्री डी, सही है, क्लियर है। अब आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हो, ये डी को कॉमन निकाल सकते हो, डी कॉमन निकाल लोगे तो क्या हो जाएगा, एक बटे डी कॉमन निकल गया, एक माइनस एक बटे दो प्लस एक बटे दो के बराबर चार बटे तीन डी। अब हो गया क्या, इधर दोनों तरफ डी और डी हमारा कॉमन हो गया। देखो भाई एकदम सरल है, बस ध्यान देना है आप लोगों को। क्या हो गया, डी और डी कॉमन निकल के कट गया, बाकी तो न्यूमेरिकल वैल्यू है। कर लो भाई सॉल्व, कर लो सॉल्व फटाफट से। क्या हो जाएगा यहाँ पे, क्या होगा यहाँ पे, आ, ये हो गया आपका, ये हम इसका तिर्यक गुणा कर देंगे, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, तो क्या हो जाएगा ये आ, इधर हो गया आप लोगों का मान लो कि एक तरफ तीन और एक तरफ हो गया क्या चार, चार हो गया एक माइनस एक बटे दो प्लस एक बटे दो के। जल्दी से न्यूमेरिकल क्वेश्चन, मतलब कि इसका जो आंकिक मान न्यूमेरिकल फेज है वो जल्दी से फटाफट से सॉल्व करो एकदम क्विकली। कितना आएगा भाई के का मान? किसी ने किया सॉल्व? आया किसी का आंसर? जल्दी सॉल्व करोगे तो यहाँ पर आएगा आप लोगों का के का मान आएगा क्या दो, क्या आएगा के का मान दो, ठीक है। सॉल्व कर लेना आप लोग। यहाँ पर परावैद्युतांक हम लोगों को क्वेश्चन में पूछा था कि जब हम लोग आंशिक रूप से माध्यम भर देते हैं, परावैद्युत पदार्थ भर देते हैं, तो बिल्कुल हम लोगों को क्या करना है, ये वाले सूत्र का इस्तेमाल करना है। और ये रिलेशन हम लोगों को प्रश्न में दिया हुआ है तो यहाँ पे ये रिलेशन पुट कर दिया। सिंपल है, एकदम सिंपल है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाओ। अब हम एक अलग तरह के संधारित्र से ही रिलेटेड क्वेश्चंस में आ गए हैं। तो स्थिर विद्युत विभव तथा संधा, धार, स्थिर विद्युत विभव तथा धारिता वाले अध्याय में आप लोगों का संधारित्र सबसे इंपॉर्टेंट है। जो क्वेश्चन जिस तरीके को क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो क्वेश्चंस मैं पहले लेकर के आई हूँ आप लोगों के लिए, और हर तरह के क्वेश्चन आप लोगों को धारिता और विभव से रिलेटेड दिखेंगे, तो सभी को आप लोगों को अच्छे से यहाँ पर सॉल्व करना है, ठीक है। आ, ये क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, ये क्वेश्चन में बोल रहा है कि दो माइक्रोफैरेड एवं चार माइक्रोफैरेड के दो संधारित्र को समानांतर क्रम में, ठीक है, मतलब कि यहाँ पे आप लोगों को श्रेणी और समानांतर का दिया हुआ है क्वेश्चन। यहाँ पे क्या है, एक दो माइक्रोफैरेड है और एक क्या है चार माइक्रोफैरेड, और ये दोनों क्या है आपस में समानांतर क्रम में है, तो जोड़ लिया भाई हम लोगों ने आपस में क्या समानांतर क्रम में जोड़ लिया, ठीक। उसके बाद प्रश्न में क्या बोल रहा है कि जो तीसरा वाला है हमारा, क्या तीसरा वाला छह माइक्रोफैरेड, क्या छह माइक्रोफैरेड का जो यहाँ पे है, एक तीसरे संधारित्र को हम लोग क्या करते हैं श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये श्रेणी क्रम में हो जाएगा छह माइक्रोफैरेड का संधारित्र। अब इस संयोजन को बारह वोल्ट की बैटरी से जोड़ा जाता है और हम लोगों को क्या चाहिए, दो माइक्रोफैरेड संधारित्र में वोल्टता। तो सबसे पहले तो जो नेक्स्ट लाइन हम लोगों को दी हुई है उसको हम लोग लिख लेते हैं। क्या बोल रहा है कि संधारित्र को इस तरीके से बारह वोल्ट की बैटरी से जोड़ने बोल रहा है ताकि हम लोग इसको सप्लाई दे सके। ये हो गया, जोड़ दिया मैंने बारह वोल्ट की बैटरी से। अब प्रश्न में हमको पूछा क्या है, दो माइक्रोफैरेड संधारित्र में वोल्टता क्या होगी, मतलब कि यहाँ पर ये वाला जो आप लोगों का संधारित्र है इसके अक्रॉस आप लोगों को क्या पूछा है, वोल्टेज पूछ रहा है। किसके अक्रॉस, दो माइक्रोफैरेड के अक्रॉस, मतलब कि इसके सापेक्ष हम लोगों को वोल्टता निकालनी है, ठीक है। क्या निकालनी है, वोल्टता निकालनी है।
तो होगा क्या, मैंने आप लोगों को पहले ही बता रखा है कि जब भी समानांतर क्रम में हमारे संधारित्र कनेक्टेड होते हैं तो यहाँ पर इनके सापेक्ष जो वोल्टेता है वो क्या होती है, समान होती है। मतलब कि दो माइक्रोफैरेड और चार माइक्रोफैरेड के जो सापेक्ष वोल्टता है वो क्या होगी, एक जैसी होगी। ठीक है, क्या होगी, एक जैसी होगी। इसको लिख लेते हैं हम लोग क्या, वी वन, वी वन, क्योंकि ये हमारा क्या है, कुल कुल वोल्टता 12 वोल्ट का हम लोग सप्लाई दे रहे हैं, तो इन दोनों के सापेक्ष में समान रहेगा वी वन और वी वन, इसके सापेक्ष में क्या रहेगा, वी टू रहेगा। ठीक है, तो अब हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर सबसे पहले तो हम लोग तुल्य धारिता निकालेंगे और उसके बाद हम कोशिश करते हैं, देखते हैं कि कैसे निकाल पाएंगे। आप सभी को ट्राई करना है, मैं तो सॉल्यूशन आपको बताऊंगी, जल्दी से फटाफट से ट्राई करो। पहले सबसे पहले हमको क्या करना होगा, यहाँ पे ध्यान से देखो। सबसे पहले हम लोगों को क्या पता है, Q equals to C V पता है। ठीक है, क्या पता है हम लोगों को, Q equals to C V पता है। और ये भी समझ में आ रहा है कि समानांतर और श्रेणी में अगर आप लोगों को यहाँ पर दिया हुआ है, मान दिए हुए हैं, तो उसके लिए सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पे C इक्विवेलेंट की भी जरूरत पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पर जो कुल विभव है इसके सापेक्ष जो कुल वोल्टता हम लोग दे रहे हैं वो V बराबर क्या हो जाएगा, Q बटे C। और यहाँ पर ये वाला जो C होगा, इस कुल विभव जो 12 वोल्ट का विभव है उसके लिए, ठीक है, इस 12 वोल्ट के लिए यहाँ पे Q बटे ये होगा क्या, C इक्विवेलेंट। क्या होगा, C इक्विवेलेंट। और हम लोग यहाँ पर C इक्विवेलेंट आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, आसानी से क्या कर सकते हैं, C इक्विवेलेंट निकाल सकते हैं। ठीक, अब यहाँ पर आपको ध्यान ये देना है कि यहाँ पर जो Q जाएगा आवेश, ठीक है, तो यहाँ पर Q आवेश जाएगा, यहाँ पर बटेगा ये Q1 और ये Q2, पर दोनों वापस से यहाँ पर Q आएंगे, दोनों मिलकर के आएंगे। ठीक है, दोनों मिलकर के आएंगे। इसको बहुत अच्छे से ध्यान देना। अगर हम 6 माइक्रोफैरेड, अगर हमें Q पता चल गया, यहाँ से हम लोग C इक्विवेलेंट तो आसानी से निकाल ही सकते हैं। ध्यान से समझना भाई, बहुत मतलब कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, समझना है आपको, समझोगे तो सॉल्यूशन बनेगा। तो सी इक्विवेलेंट तो आसानी से निकाल सकते हैं, बट इसके बाद हम लोगों को जब आवेश मिल जाएगा तो आवेश की सहायता से हम लोग क्या कर सकते हैं, इस Q बराबर सी वी का इस्तेमाल करके 6 माइक्रोफैरेड के सापेक्ष विभव निकाल सकते हैं, वोल्टता निकाल सकते हैं। और अगर हम लोग क्या करेंगे, इस कुल विभव से इसको हम लोग घटा देंगे तो हम लोगों को ये जो V1 है वो हमको प्राप्त हो जाएगा। अभी तो मैंने समझाया है, अगर समझ में आया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं समझ में आया तब भी से कोई बात नहीं, बस मेरे साथ साथ करते जाओ। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोगों को क्या चाहिए यहाँ पे, सबसे पहले हम लोगों को सी इक्विवेलेंट की आवश्यकता है, ताकि हम लोगों को 12 वोल्ट का विभव जब इस परिपथ को हम लोग दे रहे हैं तो कुल आवेश कितना बहेगा इस परिपथ में वो हमको पता चल पाए। तो सी इक्विवेलेंट कैसे निकालोगे, तो सी इक्विवेलेंट निकालने के लिए सबसे पहले तो आपको ये समानांतर क्रम को सॉल्व करना होगा। समानांतर क्रम को जब सॉल्व करोगे तो ये वाला जो हिस्सा है, मान लो कि ये क्या है आप लोगों का सीपी, ठीक है, ये हिस्सा मान लो कि सीपी, सीपी मतलब कि सी पैरेलल, मतलब कि समानांतर क्रम में जो है, ठीक है, समानांतर क्रम में जो संधारित्र लगे रखे हैं, तो समानांतर क्रम में क्या होता है, दोनों संधारित्र जुड़ जाते हैं, दोनों संधारित्र के मान जुड़ जाते हैं, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, दो प्लस चार छः माइक्रोफैरेड हो जाएगा, ठीक है, कितना हो जाएगा, छः माइक्रोफैरेड। फिर इसके बाद ये जो सीपी हमारा छः माइक्रोफैरेड आया, वो इस छः माइक्रोफैरेड वाले संधारित्र के साथ श्रेणी क्रम में आया है, श्रेणी क्रम में आया है। तो अब हम लोगों को करना क्या होगा, यहाँ पे समानांतर क्रम सॉल्व करने के बाद इसका जो तुल्य धारिता हम लोगों को मिला छह माइक्रोफैरेड के साथ श्रेणी क्रम में होगा, श्रेणी क्रम में होगा तो सॉल्व करेंगे हम लोग, यहाँ पर श्रेणी क्रम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे जो, जो हम लोगों का सी इक्विवेलेंट मतलब जो तुल्य धारिता है, ये फाइंड आउट करने के लिए हम लोगों को जो है श्रेणी क्रम में तुल्य धारिता निकालने की जरूरत पड़ेगी। तो श्रेणी क्रम में दोनों को लिख लो, छह माइक्रोफैरेड प्लस, देखो माइक्रोफैरेड को अभी छोड़ दो क्योंकि सारे सारे जो है माइक्रोफैरेड में ही हैं, तो एक बटे छः प्लस एक बटे छः, ठीक है। जब हम लोग यहाँ पर सॉल्व करेंगे इसको तो क्या होगा, यहाँ पे सॉल्व करने से ये हो जाएगा आप लोगों का सी इक्विवेलेंट बराबर छः गुणा छः बटे छः प्लस छः, तो ये छः छः छत्तीस हो गया, ठीक है, छत्तीस बटे बारह, छत्तीस बटे बारह, ठीक है, तो बारह तिया छत्तीस, इसका मतलब जो आप लोगों की यहाँ पे जो तुल्य धारिता है, है ना, तुल्य धारिता वो कितनी आ जाएगी, तीन माइक्रोफैरेड तुल्य धारिता आ जाएगी सी इक्विवेलेंट। यहाँ पे लिख लो आप लोग, क्या आ गया हमारा सी इक्विवेलेंट, तीन माइक्रोफैरेड, ठीक है, सी इक्विवेलेंट हमारा क्या आ गया, तीन माइक्रोफैरेड, ठीक आ गया। क्लियर है सभी को, कैसे आया? बिल्कुल अगर नहीं आया तो दोबारा से आपको खुद से ट्राई करना है। आ, क्लास खत्म होने के बाद आप वीडियो को पॉज करके फिर से करो, जितनी बार न्यूमेरिकल प्रैक्टिस करोगे उतनी ज़्यादा क्लैरिटी आएगी। क्लैरिटी बहुत ज़रूरी है ताकि आप रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व कर पाओ, तो बिल्कुल आप लोगों को क्लास में बहुत ध्यान देना है। अब सी इक्विवेलेंट निकल गया तो यहाँ से हम लोग क्या कर सकते हैं, क्यू निकाल सकते हैं। क्यू कैसे निकालेंगे, क्यू बराबर क्यू बराबर सी वी, और हम लोगों का सी इक्विवेलेंट कितना आया है, तीन माइक्रोफैरेड आया है, और हम लोगों को विभव कितना, वोल्टता कितना दिया हुआ है, बारह, बारह दिया हुआ है, तो हमारा आवेश, कुल आवेश कितना हो जाएगा जो परिपथ में जा रहा है, इस विद्युत परिपथ में जाने वाला ये कुल आवेश जो है वो हो जाएगा हमारा बारह तिया छत्तीस माइक्रोफैरेड, सॉरी माइक्रोकुलाम हो जाएगा, क्योंकि हमारा आवेश निकाल रहे हैं हम लोग यहाँ पे, ठीक है, और क्योंकि यहाँ पे माइक्रो में है तो इसलिए माइक्रो हो गया, माइक्रोकुलाम हो गया, हो गया, हो गया सभी का। अब मैंने आप लोगों को जैसे कि पहले भी समझाया था कि यहाँ पर इस विद्युत परिपथ में कुल आवेश जो है बारह वोल्टता लगाने से कुल आवेश जो है वो क्यू जा रहा है, क्यू आवेश जा रहा है, जो हम लोगों ने छत्तीस माइक्रोफैरेड निकाला। इसका मतलब क्या होगा कि इसके सापेक्ष जो हमारा आवेश होगा वो कितना होगा, यहाँ पे छत्तीस माइक्रो कुलाम, ठीक। तो अब हम लोगों को यहाँ पे आवेश पता है और क्या पता है, आवेश पता है और हम लोगों को यहाँ पे धारिता पता है, तो हम लोग 6 माइक्रोफैरेड के सापेक्ष विभव V2 निकाल सकते हैं। क्या निकाल सकते हैं, 6 माइक्रोफैरेड के सापेक्ष विभव V2। लिख लो यहाँ पे 6 माइक्रोफैरेड के सापेक्ष विभव, विभव V2 बराबर क्या होगा, विभव V2 बराबर यहाँ पे क्योंकि Q इक्वल्स टू सी वी, तो यहाँ से अगर हम लोगों को विभव निकालना है तो V बराबर Q बाई C, तो हम लोगों को निकालना क्या है, V2 निकालना है। और हम लोगों को कुल आवेश पता है कितना, 36 माइक्रोकुलाम। और यहाँ पर जो हम लोगों को, अ, किसके सापेक्ष निकालना था, 6 माइक्रो फैरेड के सापेक्ष निकालना था, तो यहाँ पे हमारी धारिता क्या हो जाएगी, 6 माइक्रो फैरेड, ठीक है। ये यहाँ पर कुलाम लिख लो, आवेश कुलाम में है और आप लोगों की धारिता जो है वो फैरेड में है। सॉल्व करो, छः छः छत्तीस, तो यहाँ पे आप लोगों की, आप लोगों के लिए जो विभव V2 का मान आ जाएगा वो कितना आ जाएगा, 6 वोल्ट। विभव V2 का मान कितना आ जाएगा यहाँ पर, 6 वोल्ट। ये लो लिख लेते हैं 6 वोल्ट। अब तो बहुत आसान है। हम लोगों ने क्या पढ़ा था, जब हम लोगों ने श्रेणी क्रम और समानांतर क्रम पढ़ा था तब याद करो कि यहाँ पर समानांतर क्रम में क्या होते हैं, विभव जो है वो समान होते हैं, परंतु जब इस तरीके से श्रेणी क्रम में जुड़ा होता है तो कुल विभव क्या होता है, दोनों में बराबर बराबर बट जाता है। तो दोनों में बराबर बराबर बट जाता है, मतलब क्या हो गया, V1, कुल, कुल वोल्टता बराबर V1 प्लस V2। अब हमारे पास कुल वोल्टता है और V2 हमें पता है, V1 हमें चाहिए, तो हम क्या कर सकते हैं, V1 बराबर V माइनस we to कर सकते हैं। तो हमारे पास, अ, V1 मतलब कि 2 माइक्रोफैरेड के सापेक्ष, अ, हम लोगों को यहाँ पे संधारित्र की वोल्टता प्रश्न में पूछी गई है, तो ये क्या हो जाएगा आप लोगों का, 12 माइनस छः बराबर यहाँ पे, अ, आ जाएगा विभव, विभव कितना आ जाएगा आप लोगों का, अ, 6 वोल्ट। कितना आ जाएगा, 6 वोल्ट आ जाएगा। मतलब कि क्या हो गया, यहाँ पर, यहाँ पर इस 2 माइक्रोफैरेड के जो सापेक्ष हम लोगों का विभव आया वो कितना आया, 6 वोल्ट। यही हमारे प्रश्न का क्या होगा, आंसर होगा। क्या होगा, 2 माइक्रोफैरेड के सापेक्ष जो वोल्टता है हमारी वो कितनी होगी, 6 वोल्ट की वोल्टता होगी। क्लियर है सभी को? अच्छा क्वेश्चन, मजा आ रहा है? किसको किसको मजा आ रहा है जल्दी से बताओ भाई। भाई आप लोगों को मजा जरूर आना चाहिए क्योंकि है क्वेश्चंस मजेदार मजेदार, सोचने पे आपको जो है मजबूर होना पड़ रहा है और होना भी चाहिए, क्योंकि अगर अभी प्रैक्टिस कर लोगे अच्छे क्वेश्चंस तो आप लोगों को सेल्फ स्टडी करने में भी आसानी होगी, एग्जाम में भी आप लोगों को सॉल्यूशन बनाने में बहुत मजा आएगा और अच्छे रैंक्स लेकर के आओगे, अच्छे नंबर्स लेकर के आओगे तो ऑफकोर्स हमको खुशी होगी। होगी कि नहीं भाई? होगी ना? तो बिल्कुल। और हाँ, आ, मैं आप लोगों को हर क्लास के एंड में Telegram चैनल के लिंक आप लोगों को शेयर करती हूँ, अपना कॉन्टैक्ट डिटेल शेयर करती हूँ। तो प्लीज़ आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग मेरे को कॉन्टैक्ट करके Telegram चैनल ज्वाइन कर लो, ताकि मैं क्लास की पीडीएफ आप लोगों को शेयर कर पाऊँ और आप लोगों से कनेक्ट रह पाऊँ। आप लोगों के डाउट्स अगर सॉल्व, आप लोगों के अगर डाउट्स आप लोगों को पूछने हैं तो आप लोग पूछ सकते हो, डाउट सॉल्व हो जाएंगे। एंड uh, भाई आप लोग uh, किसी तरीके से मैं आप लोगों को ट्रैक कर पाऊंगी कि हाँ आप लोग पढ़ाई कर रहे हो कि नहीं, आप लोग न्यूमेरिकल क्वेश्चन प्रॉपर कर रहे हो कि नहीं, कोई दिक्कत कोई समस्या, एग्जाम में रैंक लेकर के आओगे तभी तो मजा आएगा ना भाई। तो इसके लिए बिल्कुल कनेक्ट रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आप लोगों को। और इसी के साथ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं। यहाँ पे हम लोगों को ये नेटवर्क मतलब ये परिपथ दिया हुआ है और हम लोगों को तुल्य धारिता निकालनी है, ठीक है। तो ये काफी इजी क्वेश्चन है, आ, काफी इजी तो नहीं बट हाँ कैलकुलेशन है। यहाँ पे अगर आप लोगों को क्लियर नहीं दिख रहा होगा तो मैं यहाँ पे लिख देती हूँ। यहाँ पे आप लोगों को सी वन, सी टू और सी थ्री और ये सी फोर दिया हुआ है। सी वन का मान दिया हुआ है कितना, सौ सौ पिकोफैरेड। पिकोफैरेड का मतलब, पिको का मतलब दस की घात माइनस बारह, ठीक है। और यहाँ पे सी टू का मान 400 पिकोफैरेड और सी थ्री का मान भी 400 पिकोफैरेड दिया हुआ है। और यहाँ पे आप लोगों को दिया हुआ है सी फोर का मान जो है 100 पिकोफैरेड। और यहाँ पर आप लोगों को कितना दिया हुआ है, विभव जो है ये ऊपर में प्लस है नीचे में माइनस है, 400 वोल्ट। अब अगर हम लोगों को तुल्य धारिता निकालनी है, क्या निकालनी है, पूरे परिपथ की हम लोगों को तुल्य धारिता निकालनी है, तो कैसे निकालेंगे? चलो ये क्वेश्चन तो आप लोग को ट्राई करना पड़ेगा, करोगे ना भाई ट्राई? चलो चलो बनाओ बनाओ क्वेश्चन, ट्राई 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 करो भाई ट्राई। एकदम आसान सा सवाल है, बिल्कुल आप लोगों को ट्राई करना है। क्या कर सकते हैं पहले, कोई कर रहा है, बना रहा है, कॉपी में लिख के नोट कर रहा है, जल्दी से बताओ मेरे को क्या कर सकते हैं, क्या इजी दिख रहा है पहले। तो भाई पूरा परिपथ है, हम लोगों को तुल्य धारिता निकालनी है। तो सबसे पहले काम करते हैं, जो C2 और C3 हमारा जहाँ पे दिख रहा है इसको हम लोग पहले सॉल्व कर सकते हैं। देखो श्रेणी को पहले सॉल्व करना है कि समानांतर को, ये हम लोगों को परिपथ देख के समझना पड़ेगा। जैसे कि इसके पहले वाले क्वेश्चन में हम लोगों ने यहाँ पे समानांतर को पहले सॉल्व किया था। क्यों सॉल्व किया था समानांतर को पहले? क्योंकि मतलब कि ये जो है यहाँ पर यही पहले स्टेप में आ सकता है, ये दोनों तो मतलब हो नहीं सकते सॉल्व, इन दोनों को सॉल्व करेंगे तब इसका जो तुल्य था वो इस छह माइक्रोफैरेड के साथ श्रेणी में आया, ठीक है। फिर हम लोग तुल्य धारिता निकाल लिए। अब इस क्वेश्चन में हमारा C2 और C3 सॉल्व हो सकता है, आ, इसका हम लोग जो है निकाल लेंगे। तो सबसे पहले मैं जो ये वाला हिस्सा है, एक काम करती हूँ, ये जो C2 और C3 वाला हिस्सा है इसको मैं लिख लेती हूँ CS, मतलब कि श्रेणी क्रम, सीरीज में, सीरीज वाला है ना। क्या कर लेती हूँ इसको सीरीज वाला जो है आपका वो लिख लेती हूँ। तो जो सीरीज वाला है CS, इसको निकालने के लिए आपको करना क्या पड़ेगा, श्रेणी क्रम में धारिता क्या होती है, इस तरीके से तुल्य धारिता, तुल्य धारिता निकलती है एक बटे सी एस, बटे क्या हो गया, आ, एक बटे सी टू प्लस एक बटे सी थ्री। बेटा यहाँ पे सी एस कैसे ले लिया मैम, बिल्कुल मत सोचना, ठीक है, कुछ नहीं है, एस फॉर सीरीज, सीरीज मतलब कि श्रेणी क्रम में है वो वाला हिस्सा, इसलिए मैंने उसको सी एस लिख लिया। आप कुछ भी लिख सकते हो, अगर नीट में कर रहे हो तो फटाफट से राय राय आपको क्या करना है, वही पेपर में आपको क्वेश्चन पेपर में ही फटाफट से कर देना है, टाइम नहीं लगाना है। बट हाँ, अगर बोर्ड एग्जाम में कर रहे हो तो स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज को क्लैरिटी से आपको लिखना पड़ेगा, ठीक। तो यहाँ पे ये हो गया। अब वन बाई सी टू कितना है आप लोगों का, एक बटे चार सौ प्लस एक बटे चार सौ। देखो यहाँ पे पिको फैरेड जो दिया हुआ है ना, उसको मैं अभी कंसिडर नहीं कर रही हूँ, क्योंकि सारे ही हम लोगों की धारिताएं पिको फैरेड में दी हुई है, तो कैलकुलेशन को कॉम्प्लेक्स बनाने की जरूरत नहीं है, इजी कर लेते हैं, ठीक है। क्योंकि वहां पे अगर कुछ कुछ और अलग अलग दिया होता, कोई पिको में दिया होता, कोई नैनो में दिया होता, कोई माइक्रो में, तो हम लोगों को जरूरत पड़ती। यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, डायरेक्ट लिख सकते हैं। अगर हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा, ये हो जाएगा चार सौ और यहाँ पे हो जाएगा दो, और ये किस में है, पिको फैरेड में ही है, जाहिर सी बात है। और यहाँ पे हमको निकालना क्या है, जो हमारा सी टू और सी थ्री का जो तुल्य है श्रेणी क्रम में, वो हम लोगों को निकालना है। तो ये श्रेणी क्रम का जो तुल्य है ये हमारा कितना निकल जाएगा, सी एस बराबर हो जाएगा क्या, दो सौ पिकोफैरेड। जाहिर सी बात है यहाँ पे इसको पलट दूंगी, चार सौ बटे दो करूंगी तो क्या हो जाएगा, वो दो सौ हो जाएगा कैंसिल होके, ठीक है। चलो यहीं कर देती हूँ, ये और ये कैंसिल हो गया, ये दो सौ हो गया, हमारा क्या हो गया, दो सौ आ गया। अब ये इसको लिख लो स्टेप नंबर वन, ये इक्वेशन नंबर वन लिख लो आप लोग। हम लोगों का यहाँ पे जो श्रेणी में है वो निकल गया। देखो यहाँ पे हम लोगों को विभव लगा हुआ दिया है, ठीक है। तो हम लोग इसके बाद जाहिर सी बात है कि सी वन और सी फोर, जो सी वन है वो हम लोगों को क्या दिख रहा है, इस, आ, इन दोनों के, इन दोनों श्रेणी के समानांतर हम लोगों को दिख रहा है क्या, सी वन, और ये अलग है, ठीक है, ये अलग है। क्यों अलग है, क्योंकि यहाँ पर हम लोगों का विभव लगा हुआ, विभवांतर लगा हुआ है, ठीक है। तो इसको हम लोग बाद में कंसिडर करेंगे, पहले हम लोग सी वन वाले को लेंगे, ठीक है। क्यों ले रहे हैं तो इसलिए मैं आप लोगों को बता देती हूँ। यहाँ पे हम लोगों ने तुल्य निकाल लिया सी एस। देखो मैं फिर से बना रही हूँ ये डायग्राम, ध्यान से देखना। यहाँ पे हमारा क्या है, सी वन है, और यहाँ पे हमारा क्या है, सी फोर है, और यहाँ पे हमारा लगा हुआ है विभवांतर कितना लगा हुआ है भाई, प्लस माइनस चार सौ वोल्ट का, ठीक। तो अब जब ये आप लोग देख रहे हो तो इसमें आप लोगों को इजी क्या दिख रहा होगा सॉल्व करना, नेक्स्ट स्टेप, इसको और इसको हम लोग क्या करेंगे, इन दोनों को हम लोग समानांतर मतलब कि पैरेलल में सॉल्व करेंगे। समानांतर मतलब कि पैरेलल, इसलिए मैंने इसको क्या लिख लिया, सी पी लिख लिया, ठीक है। क्या लिख लिया, सी पी लिख लिया। अब इन दोनों को अगर मेरे को समानांतर क्रम में सॉल्व करना है तो सिंपल है, यहाँ पे समानांतर क्रम में सिंपल है कि दोनों आपस में जुड़ जाएंगे, सिंपली जुड़ जाएंगे तो क्या हो जाएगा, C S plus C one बराबर क्या हो जाएगा, दो सौ पिकोफैरेड प्लस सी वन कितना दिया है, सौ, तो ये कुल कितना हो जाएगा, तीन सौ पिकोफैरेड।
ये क्या आ गया आप लोगों का, अब यहाँ पर ये वाला हिस्सा आ गया, ठीक है, ये वाला हिस्सा आप लोगों का क्या आ गया, सीपी, ठीक है। अब इस हिस्से के बाद एक नया डायग्राम आप लोगों के लिए बनाऊंगी। ये सीपी है हमारा, ठीक है, और ये यहाँ पे हमारा क्या है, सी फोर है, और यहाँ पे हम लोगों को टर्मिनल वोल्टेज विभवांतर दिया हुआ है कितना, 400 वोल्ट दिया हुआ है, इस तरीके से है। तो आप लोग देख पा रहे हो कि ये जो है श्रेणी क्रम में होंगे। यही समझना है आपको, कब श्रेणी में होंगे कब समानांतर में होंगे। यहाँ पे बीच में कोई भी मतलब कि नोड नहीं है, कुछ मतलब यहाँ पे कुछ और तार जुड़ी नहीं हुई है, ये सिंगल एक तार में मतलब एक लाइन से जुड़ी हुई है, तो ये जो है श्रेणी में कहलाएगी, ठीक है। ये किस में कहलाएगी, श्रेणी में कहलाएगी। देखो ये वाला हिस्सा ये, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे विभवांतर लगा हुआ है इसलिए तो श्रेणी में है। तो होगा क्या, यहाँ पे श्रेणी में है तो यहाँ पे जो हम लोगों को तुल्य धारिता निकालनी है सी इक्विवेलेंट, वो क्या हो जाएगा, एक बटे सी इक्विवेलेंट बराबर हो जाएगा। इन दोनों को श्रेणी में अगर हम लोगों को निकालना हो तो क्या लिखेंगे, एक बटे सी पी प्लस एक बटे सी वन। अब सी पी हम लोगों ने कितना निकाला था, एक बटे तीन सौ निकाला था, और सी वन कितना दिया हुआ है हम लोगों को, सौ पिकोफैरेड दिया हुआ है, एक बटे सौ। अब इसको सॉल्व कर लो, इसको सॉल्व कर लो, सी इक्विवेलेंट निकाल के बताओ भाई मेरे को। कैलकुलेशन करना होगा यहाँ पे आप लोगों को, एलसीएम निकालना होगा, ठीक है। एलसीएम निकालोगे, सिंपल है, एलसीएम निकालोगे तो कितना हो जाएगा ये सीपी बराबर, सॉरी सी इक्विवेलेंट बराबर, सी इक्विवेलेंट बराबर हो जाएगा क्या, तीन सौ गुणा सौ बटे तीन सौ प्लस सौ। देखो बेटा मैंने यहाँ पे डायरेक्ट लिख दिया है क्योंकि यहाँ पे आप तीन सौ गुणा सौ, यहाँ पे सौ धन तीन सौ करके आप लोग इस तरीके से इसका एलसीएम निकालोगे, फिर इसको पलटोगे, तो पलटने के बाद का स्टेप मैंने डायरेक्ट लिख दिया है। तो ये चीज आप लोगों को थोड़ा बहुत दिमाग लगा के समझना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे आप लोगों की जो तुल्य धारिता है इसको अगर आप लोग सॉल्व करोगे तो ये आंसर आप लोगों का कितना आ जाएगा, ये आएगा आप लोगों का कितना, बारह सौ। कितना आएगा, सबसे पहले सॉल्व करो, आप लोग करो पहले सॉल्व, सॉल्व करो फटाफट। आया किसी का आंसर? देखो हम लोगों ने करेक्ट वैल्यू रखा है कि नहीं, एक बार फिर से हम चेक कर लेते हैं। हाँ, हम लोगों ने एक बटे तीन सौ प्लस एक बटे सौ ही रखा, ठीक है, बिल्कुल सही रखा है ना। तो यहाँ पे क्या हो गया, ये नीचे वाला हिस्सा चार सौ हो गया, चार सौ, और ये क्या हो गया तीन शून्य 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 शून्य, ठीक है, ये कट गया और ये वाला हिस्सा कट गया। क्या भाई कुछ मिस कर दिया क्या हमने? देखते हैं एक बार, देख लेते हैं। ठीक, प्रश्न में हम लोगों को तुल्य धारिता निकालने के लिए बोला था, ठीक है। तुल्य धारिता यहाँ पे हम लोगों ने निकाल लिया है, है ना। 300 हमारा यहाँ पर आया था, 300 पिकोफैरेड, ठीक है, यहाँ पर भी ठीक आया था, एक बार चेक कर लेते हैं। बिल्कुल ये तो 200 ही आएगा, श्योर है। यहाँ पे हम लोगों को क्या करना है, दोनों को हम लोगों को जो है इस तरीके से जोड़ना है, C S plus C one, ठीक है। तो ये हो जाएगा कितना, 200 प्लस 100, 300 पिकोफैरेड हो जाएगा। एक बटे तीन सौ प्लस एक बटे सौ को हम लोगों को अगर सॉल्व करेंगे तो चलो इसको एक बार क्या कर लेते हैं, मैनुअली सॉल्व करके देख लेते हैं, क्योंकि आंसर गलत नहीं होना चाहिए, तो आंसर गलत ना हो इसके लिए मैं ही आप लोगों के लिए यहाँ पे सॉल्व करके बता देती हूँ। ये हो जाएगा क्या, तीन सौ गुणा सौ बटे तीन सौ प्लस सौ, ठीक है। तो ये अगर मैं तीन सौ प्लस सौ को जोड़ूंगी तो ये हो जाएगा मेरा कितना, चार सौ हो जाएगा। और यहाँ पे मैं अगर इसका गुणा करूंगी तो ये तीन डबल जीरो और ये डबल जीरो हो जाएगा, यहाँ पे जीरो और जीरो कट जाएगा। और ये मैं ट्राई करती हूँ क्रॉस करने के लिए, कैंसिल करने के लिए, तो ये दो से क्रॉस करती हूँ पहले तो मैं दो से, तो ये क्या हो गया, दो पंद्रह शून्य एक, एक सौ पचास बटे दो, क्या हो गया सी इक्वलेंट बराबर एक सौ पचास बटे दो, ठीक है, कर लिया हम लोगों ने। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये पचहत्तर आ जाएगा, ठीक है, पचहत्तर, और ये हमारा क्या था, पीको फैरेड में था, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारी तुल्य धारिता निकल जाएगी, तुल्य धारिता वो क्या निकल जाएगी यहाँ पे, पचहत्तर पिकोफैरेड, ठीक है, पचहत्तर पिकोफैरेड यहाँ पे हमारी क्या निकल जाएगी, तुल्य धारिता निकल जाएगी, ठीक है बेटा, ओके, क्लियर है सभी को। नेक्स्ट क्वेश्चन में आगे बढ़े, हम्म तो बढ़ जाते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में आगे, ठीक। अब हम लोगों ने धारिता से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस तो कर लिए हैं, यहाँ पे हम लोगों को आवश्यक कार्य निकालना है, मतलब कि जो हम लोगों ने स्थितिज ऊर्जा के बारे में पढ़ा था उस स्थितिज ऊर्जा की बात हो रही है यहाँ पर। और यहाँ पे दो आवेशों के लिए हम लोगों को जो है स्थितिज ऊर्जा निकालनी है। तो हम लोगों ने एक बिंदु आवेश, दो बिंदु आवेश और अनेक बिंदु आवेशों के लिए हम लोगों ने स्थितिज ऊर्जा का सूत्र जो है वो ज्ञात कर लिया था जब हम लोगों ने स्थिर विद्युत विभव वाला हिस्सा पढ़ा था। तो कश प्रश्न को एक बार फिर से पढ़ लो यहाँ पर, ठीक है। एक निकाय में क्रमशः माइनस पांच सेंटीमीटर जीरो जीरो एवं पांच सेंटीमीटर जीरो जीरो पर कोई बाहरी क्षेत्र उपस्थित है, ठीक है, बाहरी क्षेत्र उपस्थित है, मतलब कि ये आप लोगों को एक्स वाला हिस्सा दिया हुआ है, एक्स अक्ष का एक दिया हुआ है क्या, माइनस पांच सेंटीमीटर, और यहाँ पे दूसरा दिया हुआ है आप लोगों को क्या, बीच में ओरिजिन होगा ये पांच सेंटीमीटर, ठीक है। इस हिस्से में क्या है, आ, कोई बाहरी विद्युत क्षेत्र उपस्थित है, क्या उपस्थित है, कोई बाहरी विद्युत क्षेत्र, ठीक है। अब विद्युत क्षेत्र उपस्थित है यहाँ पर, ठीक है, और इसमें आवेश हम लोगों को दिया हुआ है क्या, यहाँ पर माइनस पांच पर एक आवेश रखा हुआ होगा, ये माइनस पांच पर जब एक आवेश रखा हुआ होगा, इसका मान दिया हुआ है चार माइक्रोकुलाम, और यहाँ पर जो आवेश रखा हुआ है इसका दिया हुआ है माइनस तीन माइक्रोकुलाम। अब जो है दो आवेशों को एक दूसरे से अनंत रूप से पृथक करने हेतु आवश्यक कार्य, तो यहाँ पे ये पूछ रहा है कि अगर हम लोगों को यहाँ पर इन आवेशों को पृथक करना है तो उसके लिए अनंत रूप से पृथक करना है तो उसके लिए कार्य की क्या जरूरत होगी, कार्य क्या होगा, ठीक है। तो जब भी दो बिंदु आवेश है वहां पर अगर हम लोगों को उसका कार्य मतलब वहां पर कार्य या स्थितिज ऊर्जा कैलकुलेट करना है तो उसके लिए हम लोगों ने सूत्र ऑलरेडी देखा हुआ है, एक बटे चार pi epsilon naught Q one Q two बटे आर। सिंपली आप लोगों को कुछ नहीं करना है, फॉर्मूला में वैल्यू पुट करना है, वैल्यू पुट करने से आप लोगों का आंसर इजीली फाइंड आउट हो जाएगा। एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट की जगह में हम लोग रखेंगे नौ गुणा दस की घात नौ, क्यू वन और क्यू टू का मान कितना दिया हुआ है यहाँ पे हम लोगों को, यहाँ पे नीचे लिख लेते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं हम नौ गुणा दस की घात नौ गुणा क्या हो जाएगा ये चार माइक्रोकुलाम, एक चार गुणा दस की घात माइनस छः, और यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस तीन दिया हुआ है, माइनस तीन गुणा दस की घात माइनस छः, माइक्रो का मतलब माइनस छः, और बटे में क्या आ जाएगा आर, ठीक है। आर जो दूरी है ये कैसे फाइंड आउट होगी, तो भाई ये वाली दूरी आप लोगों की होगी कितनी, दस सेंटीमीटर। ये तो समझ में आ रहा है, माइनस पाँच और पाँच के बीच की दूरी कितनी होगी, आर बराबर दस सेंटीमीटर। अगर हम लोग इसको मीटर में लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, शून्य दशमलव एक मीटर हो जाएगा। तो हम लोगों को यहाँ पे जो दूरी का मान है उसको क्या करना पड़ेगा, शून्य दशमलव एक मीटर में रखना होगा। अब कैलकुलेट कर लो फटाफट से, स्थितिज ऊर्जा मतलब कि कार्य का मान आ जाएगा कि कार्य कितना करना पड़ेगा। एकदम इजी कैलकुलेशन, मैं आंसर लिख रही हूँ डायरेक्टली आप लोगों का एक दशमलव एक और जूल, ठीक है। तो कार्य ज्ञात करने के लिए बोला था, तो जो स्थितिज ऊर्जा का सूत्र था उसी के द्वारा ही हम लोगों को क्या मिल सकता है, यहाँ पर दो बिंदु आवेशों के लिए कार्य मिल सकता है। यही आपका क्या है, फाइनल आंसर है इस क्वेश्चन के लिए, ठीक है। कार्य, ये W बराबर यहाँ पे क्या है, कार्य है, जो हम लोगों को प्रश्न में निकालने बोला था। देखो भाई सभी को क्लियर है, जल्दी से फटाफट आंसर करेंगे, क्लियर है कि नहीं, यस या नो? हाँ भाई, वेरी गुड। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। आठ सेंटीमीटर भुजा के षट फलक। अब षट फलक का मतलब क्या होता है, तो सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बढ़िया षट फलक बना के बता देती हूँ यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है, जिसके छह फलक होते हैं इस तरीके से। ये हो गया ए, ये बी और ये सी, और ये क्या हो गया डी, ये हो गया क्या ई, और ये हो गया क्या एफ, और ये इस तरीके से मिला दिए, इसको बोलते हैं षट फलक। और जब ये षट फलक इस तरीके से बनता है, ठीक है, तो इसके बीच का जो केंद्र होता है वो ओरिजिन यहाँ पर इस तरीके से बनता है। आप लोगों ने बिल्कुल गणित में इस तरीके का जो है वो देखा ही होगा, इस तरीके की, मतलब चित्र आप लोगों ने देखा ही होगा, आरेख देखा ही होगा। आरेख तो मैंने बना दिया और प्रश्न में इसकी भुजा दी हुई है हम लोगों को, प्रत्येक भुजा आठ सेंटीमीटर की दी हुई है और शीर्ष पर चार माइक्रोफैरेड का आवेश रखा हुआ है। मतलब कि यहाँ पर प्रत्येक षटफलक के शीर्ष पर यहाँ पर क्या रखा हुआ है, बिंदु आवेश रखा हुआ है। मतलब कि कुल आवेश कितने रखे हुए हैं, यहाँ पे छह बिंदु आवेश रखे हुए हैं। कितने, चार माइक्रो कुलाम के। कितने, चार माइक्रो कुलाम के। हाँ ठीक है, चार माइक्रो कुलाम का रख दिया हमने, रख दिया भाई, ये लो रख दिया। अब क्या बोल रहा है कि षटफलक के केंद्र पर विभव, मतलब कि यहाँ पर केंद्र पर विभव, तो विभव केंद्र पर अगर हम लोगों को पूछ रहा है तो यहाँ पे मैं इसको वी नॉट लिख दे रही हूँ। वी नॉट, वी ओ का मतलब क्या है, केंद्र पर विभव। ठीक है, केंद्र पर विभव समझना, समझने के लिए मैंने लिख दिया है। अगर मेरे को यहाँ पे केंद्र पर विभव निकालना है तो मेरे को करना क्या पड़ेगा, तो बिल्कुल आप लोगों का अनेक आवेशों के निकाय के कारण, क्या है, आवेशों के निकाय के कारण विद्युत विभव का जो टॉपिक हम लोगों ने पढ़ा था कि अगर किसी एक भी बिंदु पर हम लोगों को बहुत सारे आवेशों के कारण क्या निकालना होता था, विभव निकालना होता था, तो हम क्या करते थे, सारे बिंदु आवेशों के, मतलब कि जैसे कि ये ए बिंदु और ये ओ बिंदु, इन दोनों के बीच में क्या आवेश का जो सूत्र है उसके लिए हम लोग निकाल के सारे को क्या करेंगे, जोड़ देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे जो कुल विभव है वो हमारा क्या हो जाएगा, V A plus V B plus V, नहीं वी ए नहीं लिख सकते इसको हम लोग, बेटर है इसको क्या लिख लेते हैं, वी ओ ए। ठीक है, मतलब यहाँ पर इस केंद्र बिंदु ओ और इस ए बिंदु पर रखे इस आवेश के कारण इस केंद्र बिंदु ओ पर विभव निकालेंगे। फिर क्या, इस बी बिंदु पर रखे आवेश के कारण इस ओ बिंदु पर विभव, इस सी बिंदु पर रखे आवेश के कारण इस ओ बिंदु पर विभव, डी बिंदु पर रखे आवेश के कारण ओ बिंदु पर विभव, इसी प्रकार ई बिंदु पर रखे आवेश के कारण केंद्र पर विभव और इस एफ पर रखे आवेश के कारण केंद्र पर विभव। इस तरीके से हम लोग स्टेप बाय स्टेप निकाल लेंगे। तो यहाँ पर सारे विभव को जब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे अदिश योग कर देंगे, क्योंकि विभव हमारी अदिश राशि है। ठीक है, तो इस तरीके से अदिश योग करेंगे तो हम लोगों को केंद्र पर कुल विभव निकल जाएगा। लिख लो भाई फटाफट से, ये लिख लिया हम लोगों ने। मतलब कि हम लोगों को ये क्या चाहिए, O A, O B, O C, O D चाहिए। और क्योंकि हम लोगों की सारी भुजाएं समान है, मतलब कि ओ ए बराबर ओ बी बराबर ओ सी बराबर ओ डी बराबर ओ ई बराबर ओ एफ बराबर क्या है हमारा, आठ सेंटीमीटर है। मतलब कि सारी की सारी भुजाएं बराबर है, मतलब कि आठ सेंटीमीटर तो नहीं, ये बराबर है। ठीक है, ये वाला हिस्सा आठ सेंटीमीटर को हटा लो, मैं इसको पहले क्लियर कर देती हूँ। ये वाली हिस्सा, ये सारा हिस्सा क्या है, आपस में बराबर है, बराबर है। ठीक है, यहाँ पे तो हम लोगों को क्या दी हुई है, जो हम लोगों को आ, फलक की भुजा दी हुई है वो आठ सेंटीमीटर दी हुई है, पर हम लोग यहाँ पे डायग्राम में देख पा रहे हैं क्योंकि सट फलक है, सट फलक का मतलब ये दूरियां सारी समान होंगी, ये सारी दूरियां अगर समान होंगी, ठीक है, इसका मतलब वी ओ ए बराबर जैसे कि हमारा क्या हो जाएगा क्यू बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट और दूरी क्या है ओ ए, ठीक है, तो ये सारे बराबर हैं, मतलब कि इन सारे बिंदुओं पर, मतलब अगर सेपरेट सेपरेट हम लोग V O A, V O B, O O C, D O D ये सब निकालेंगे तो वो सब समान आ जाएगा। तो हम क्या कर सकते हैं, सबको जोड़ करके लिख सकते हैं। सबको जोड़ करके लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर ये हो जाएगा हमारा विभव, केंद्र पर विभव बराबर क्या हो जाएगा छह वी ओ ए, ठीक है, क्या हो जाएगा छह वी ओ ए। तो डायरेक्टली यहाँ पे हम लोग क्या कर सकते हैं, मान रख सकते हैं, ठीक है। चलो भाई रख लो मान, फटाफट से रख लो। क्या हो जाएगा, आवेश हमको दिया हुआ है चार माइक्रोकुलाम का, है ना, चार माइक्रोकुलाम का आवेश दिया हुआ है, और ये लिख लो यहाँ पे दिया हुआ है क्या, ये हो जाएगा छह गुणा केंद्र पर विभव, यहाँ पे लिख देती हूँ केंद्र पर विभव वी ओ बराबर छह गुणा चार माइक्रोकुलाम का आवेश, मतलब चार गुणा दस की घात माइनस छह बटे में क्या हो जाएगा ओ ए, सॉरी बटे में चार पाई एप्सिलॉन नॉट, एक बटे चार पाई एप्सिलॉन नॉट, तो इसकी जगह हम लोग क्या लिख सकते हैं, नौ गुणा दस की घात नौ लिख सकते हैं, ठीक है। अब बटे में जो ओ ए है, ये जो ओ ए दूरी है, अब ये क्या होगी ये हम लोगों को देखना है। तो बेटा ये वाली जो दूरी होगी ये आप लोगों की आठ सेंटीमीटर ही होगी, यहाँ पर की भी दूरी, ठीक है। तो बिल्कुल मैंने मैंने पहले करेक्ट लिखा था, बट हाँ वहाँ पे हम लोग इस चीज़ को जो है क्लियर नहीं थे, तो इसलिए मैं अभी आप लोगों को बता दे रही हूँ। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ओ ए हो जाएगा, ओ ए हो जाएगा आप लोगों का क्या आठ सेंटीमीटर। अब आठ सेंटीमीटर को आप लोग मीटर में चेंज करके लिख सकते हो। ये आंकिक वैल्यू अगर आप लोग सॉल्व करोगे तो फटाफट से बताओ कितना आएगा आंसर, भाई बता दो फटाफट से आंसर कितना आएगा। तो ये आ जाएगा आप लोगों का दो दशमलव सात गुणा कितना आया भाई, किसी का आया आंसर? जल्दी से कमेंट्स में लिख के आंसर आप लोगों को बताना है, क्या होगा आंसर। दो दशमलव सात गुणा यहाँ पे आएगा दस की घात छह वोल्ट। तो ये आप लोगों का फाइनल आंसर होगा क्या, केंद्र पर विभव कितना होगा इस षट फलक के केंद्र पर विभव हमारा आ गया दो दशमलव सात गुणा दस की घात छह वोल्ट, ठीक है, ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। तो भाई आज हम लोगों ने बहुत सारे न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व किए हैं।
बहुत सारे न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व किए। अब और कुछ क्वेश्चंस मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ। तो भाई अभी तक के जितने भी क्वेश्चंस हम लोगों ने सॉल्व किए हैं लगभग मिलता जुलता है। आप लोगों ने जो भी थ्योरी कॉन्सेप्ट पढ़ा हुआ है ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों को होमवर्क में ट्राई करने हैं, ठीक है। सभी को बिल्कुल ट्राई करना है। यहाँ पर आप लोगों को क्या निकालना है, दो बिंदु आवेशों के कारण यहाँ पे विभव आप लोगों को निकालना है। तो बिल्कुल जैसे कि हम लोगों ने आवेशों के निकाय पर विभव सीखा था, ठीक उसी तरीके से आप लोगों को यहाँ पर जो है निकालना है। जैसे कि अभी हम लोगों ने छह षट फलक के लिए निकाला, तो मिलता जुलता क्वेश्चन आप लोगों को खुद से ट्राई करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आप लोगों को यहाँ पर द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा का सूत्र दिया हुआ है। तो ये मैं जरा हिंट कर देती हूँ आप लोगों को। मैंने ये टॉपिक पढ़ाया था आप लोगों को बल आघूर्ण वाला, टाउ बराबर पीई, यहाँ पे क्या था, टाउ बराबर पीई आप लोगों का था साइन थीटा, और हम लोगों ने स्थितिज ऊर्जा का सूत्र निकाला था माइनस पीई कॉस थीटा, ठीक है। तो हम लोगों को यहाँ पर स्थितिज ऊर्जा अगर निकालनी है तो इन दोनों सूत्रों का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। आ, हम लोगों को प्रश्न में जो है सारे मान दिए हुए हैं, हिंट मैं कर रही हूं आप लोगों को। सबसे पहले आप लोग जो है इसके इस्तेमाल से जो है यहाँ पे विद्युत क्षेत्र का मान निकाल सकते हो। इस विद्युत क्षेत्र का मान जब निकाल लोगे तो आप लोग यहाँ पर इस ई के जगह में जो है वैल्यू पुट कर सकते हो। थीटा का मान ऑलरेडी आपको दिया हुआ है, तो ये क्वेश्चन आपका हो जाएगा। ये बिल्कुल पहले हमने जो किया है उसी तरीके का क्वेश्चन है, होमवर्क में कर सकते हो इसको आप लोग, बिल्कुल ट्राई करना है। और नेक्स्ट क्लास में मेरे को रिस्पॉन्स बताना है होमवर्क में किया है कि नहीं, ये भी होमवर्क के लिए नोट कर लो, ठीक है। तो चलो भाई आज की क्लास बस यहीं तक की थी और मैंने बहुत सारे न्यूमेरिकल क्वेश्चन आप लोगों को सॉल्व कराए। आई होप कि आप लोगों ने बहुत अच्छे से सारे क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लिए होंगे। और जहां पर भी कोई डाउट हो, दिक्कत हो, प्लीज दोबारा जरूर करना। कोई दिक्कत है तो कमेंट्स में आपको लिख के जरूर बताना है। और जैसे कि मैंने आप लोगों को क्लास के बीच में ही बताया था, Telegram में कनेक्ट होने के लिए आप लोग मेरे को यहाँ कॉन्टेक्ट कर सकते हो, ठीक है। ओके, तो भाई आज की क्लास हम यहीं पर खत्म करते हैं। मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में नए अध्याय के साथ, विद्युत धारा का चैप्टर हम शुरू करेंगे। तो तब तक के लिए बाय बच्चों।